में उन चीज़ों को नोट कर लेना और अपनी पूरी तैयारी के दौरान उसको फॉलो करना, मानकर चलना कि बस यही छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो आपको सक्सेस दिला। सफलता हासिल करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है, सबसे महत्वपूर्ण क्या है, मैं जो चीजें बता रहा हूँ उसका एक अगर कॉम्बिनेशन बन जाएगा, वो डेडली कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन जब होगा कि सारी चीजें जैसे मैंने प्रॉपर बताई वैसे होगी ना, तो सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है। आज से ही आपको ठान कर जाना है कि मुझे सरकारी नौकरी हासिल करनी है। हम बड़े स्तर पर अजमेर में यहाँ पर टेस्ट सीरीज शुरू करने वाले हैं, कोचिंग ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए भी और जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए भी स्पेशल हम टेस्ट सीरीज शुरू करने वाले हैं। बड़े स्तर पर हम टेस्ट सीरीज यहाँ पर प्लान कर रहे हैं। हर बार टेस्ट में अपनी कमियों को आंकना है कि कहाँ मैं पीछे रह रहा हूँ, उस सब्जेक्ट को वापस मजबूत करना है, वापस से टेस्ट देना है। हर टेस्ट आप में से ऐसे कितने कैंडिडेट्स हैं जो अजमेर से बाहर से आए? एक बार हाथ खड़े करना जो अजमेर से बाहर के हैं। क्या बात है, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट बाहर से ही लग रहे हैं। जो सुदूर क्षेत्र से आए हैं, मतलब जैसलमेर, बाड़मेर, गंगानगर, चूरू, एक बार वैसे हाथ खड़ा करना जो बहुत दूर से आए, लगभग दो सौ किलोमीटर से ज़्यादा से दूर से आए हैं। ऐसे कैंडिडेट्स की भी संख्या काफ़ी है। अच्छा, एक बार वो भी हाथ खड़े कर दो जो मुझे पहले से जानते हैं कि सर आपको पहले से जानते हैं। अच्छा, कुछ लोग नहीं हैं जो नहीं जानते हैं, पहली बार ही आए हैं। बहुत बढ़िया, चलो पहली बार भी काफ़ी कैंडिडेट्स हैं और मुझे जानने वाले भी काफ़ी कैंडिडेट्स हैं। जो नहीं जानते हैं इसका मतलब उन्होंने शायद यूट्यूब पे नहीं देखा है, तो आज ही सब्सक्राइब कर लेना आप। Quality Education जो चैनल है उसको आज ही सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि एक दो दिन में आप सबकी फ़ोटो भी वहाँ पर दिखेगी। तो कैमरा घूमा है आपकी तरफ, ठीक है, तो आप सबकी भी फ़ोटो वहाँ पर दिख जाएगी, है ना। Quality Education वहाँ पर मैं पढ़ाता भी हूँ और फिलहाल मैं RAS में सेलेक्टेड भी हूँ, ठीक है। जो नहीं जानते हैं मुझे, RAS 2018 बैच से मैं सेलेक्टेड हूँ और उसके पहले जैसा कि अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे तो मैं पटवार भी टॉप कर चुका हूँ। आज अगस्त का पहला संडे है, अगस्त का पहला संडे है और वैसे आज अगस्त का पहले संडे के हिसाब से लोग फ्रेंडशिप डे भी मना रहे हैं। ऐसा है क्या इंडिया में? वैसे तो यूएन ने तो 30 जुलाई को ऑफिशियली तौर पर friendship day, international friendship day घोषित किया है, लेकिन आज इंडिया में ज़्यादातर लोग वही अगस्त का जो पहला सप्ताह हमेशा रहता है वैसा फ्रेंडशिप डे मना रहे हैं, ठीक है। तो आज फ्रेंडशिप डे पर ही हमारे साथ तीन दोस्त भी आए हैं, है ना। उन तीन दोस्तों की कहानी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। इस साइड जो तीन दोस्त बैठे हैं, फ्रेंडशिप डे पे मैं इन तीन दोस्तों को आपसे मुलाकात करवा रहा हूँ। ये तीनों दोस्त कॉलेज में भी साथ में पढ़े हैं, बाद में एग्जाम की भी साथ में तैयारी कर रहे थे, साथ में ही तीनों Quality Education से ही जुड़े थे और साथ में ही तीनों ने पटवार एग्जाम में बहुत अच्छी रैंक के साथ सेलेक्ट भी हुए हैं।
है ना। तो आज फ्रेंडशिप डे में मैंने इन तीनों को इनवाइट भी किया है। तीनों बूंदी से आए हैं। कहाँ से हैं? तो ये भी बड़ी दूर से आए हैं, है ना, आप सबसे मिलने, आप सबको मैंने मिलाने यहाँ पर। तो आज फ्रेंडशिप डे थोड़ा सा स्पेशल भी है कि तीन दोस्तों की कहानी मैं आपको यहाँ बताऊंगा जो बहुत फ़र्क पड़ता है। आज फ्रेंडशिप डे है ना, तो बहुत फ़र्क पड़ता है कि आपके दोस्त कैसे हैं। जैसे आपके दोस्त होंगे वैसी आपकी लाइफ होगी, वैसे आपकी सक्सेस होगी। तो ज़िंदगी में दोस्त भले ही कम होना चाहिए पर अच्छे होना चाहिए, है ना। दोस्त आपकी ज़िंदगी बदल सकता है, ज़िंदगी में बहुत सक्सेस भी बना सकता है और आपकी ज़िंदगी ख़राब भी कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप दोस्त कैसे चुनते हैं ना। तो फ्रेंडशिप डे पे एक छोटा सा मंत्र है, आप दोस्त कैसे चुनते हैं उस पर ये सारी डिपेंड करते हैं। ये तीनों दोस्तों का ग्रुप था। देखो ऐसा नहीं हुआ कि एक दोस्त पीछे रह गया, तीनों दोस्त साथ में, क्योंकि तीनों की एक, एक सिस्टम एक जैसा था, तीनों का प्रोसीजर एक जैसा था, तीनों की स्ट्रेटेजी एक, एक जैसी थी और तीनों एक साथ सफल हो गए, है ना। तीनों ने एक दूसरे को ऊपर खींचा, अच्छे दोस्त थे, अच्छा ग्रुप बना और उस अच्छे ग्रुप का फायदा ये मिला कि तीनों के तीनों एक साथ सक्सेस हो गए। ठीक है, हो सकता है कभी एक जना निराश हो तो दूसरे ने उसको मोटिवेट किया। ये एक अच्छे दोस्त का फर्क पड़ता है साथ में होने का। तो, तो सबसे पहले तो क्योंकि तीनों दोस्त, अ, यहाँ पर सेलेक्ट हुए, तो सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ से भी, Quality Education की पूरी टीम की तरफ से भी इनका स्वागत कर देता हूँ। ठीक है, और यह इतने दूर से आए और मैंने इनको बोला भी है कि कुछ मैंने आपको लिखा था कुछ स-, अ, सफल अभ्यर्थी, आज जो हमने टॉपिक रखा उसमें से एक बात ये भी रखा कि सफल अभ्यर्थी क्या अलग करते हैं, तो उनमें से ये अपनी थोड़ी सी अपनी बात भी रखेंगे, अपनी कहानी भी रखेंगे और आप भी चाहे तो उनसे कुछ सवाल पूछ सकते हैं। फिर हम सभी टीचर्स, यहाँ जो अनुभवी टीचर्स हैं, जो भी अनुभवी टीचर्स हैं, आज का दिन आपका स्पेशल रहने वाला है थोड़ा सा। आज का दिन भी जैसे रोज का दिन निकलता है, आज का दिन भी निकल जाता है अगर आप यहाँ पर नहीं आते। आप यहाँ पर आएँ, दो घंटे तीन घंटे आप यहाँ पर बैठेंगे, दो तीन घंटे में आप बहुत कुछ विशेष सीख कर जाने वाले हैं, है ना। दो तीन घंटे में यहाँ के जो टीचर्स हैं जिनका पूरा अनुभव है, वो अनुभव आपको यहाँ पर बताने वाले हैं, तो आप वो चीज़ सीख कर जा सकते हैं। इन दो तीन घंटों को थोड़ा सा आपको सीरियस लेना है। इन दो तीन घंटों में वो चीज़ सीख कर जा सकते हैं जो शायद आपके लिए लाइफ चेंजिंग भी हो जाए। कई बार सिर्फ एक विचार काफ़ी होता है, एक विचार हमारी लाइफ को चेंज कर सकता है। डिपेंड करता है कि आप कौन सी चीज़ यहाँ से लेकर जाते हैं। ठीक है, हम अपनी बात कंटिन्यू करेंगे। पहले एक बार, अ, थोड़ा सा स्वागत कर देते हैं सभी का। अ, आ जाइए आप। हमारे साथ ये अरविंद मालव जी हैं और इस बार ये ग्यारहवीं रैंक से सेलेक्ट हुए हैं, है ना। ऑल राजस्थान, ऑल राजस्थान इनकी ग्यारहवीं रैंक है और बहुत अच्छे नंबरों के साथ ये सेलेक्ट हुए हैं। ठीक है, और हमारी तरफ से क्योंकि अब आगे की तैयारी, इनके आगे की पूरी स्ट्रेटेजी है कि वो आरएस की बहुत अच्छी तैयारी के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं, तो एक हमारे पास ये जो पुस्तक आई है, बहुत बेहतरीन पुस्तक है, मैं अपनी तरफ से भेंट कर रहा हूँ। आरएस मेंस के लिए मेरे ख्याल से मार्केट में अभी तक इससे बुक, इससे बेस्ट बुक नहीं आई है। आप तो शायद हो सकता है कि आरएस की अभी टारगेट नहीं हो, लेकिन जिनका भी आरएस आपके साथ ही आरएस टारगेट हो, उनको भी इस बुक के बारे में आप जरूर बताएं।
इनकी ऑल राजस्थान 48 रैंक है, है ना। 5000 लोगों में से 48वें स्थान पर आना अपना में बहुत बड़ी बात है। ये सेमिनार से ज़्यादा मुझसे मिलने के लिए आया कि बहुत इच्छा थी कि आपसे मिले, है ना। इतने टाइम से साथ से जुड़े थे, साथ में तैयारी कर रहे थे कि बहुत सारी इच्छा है, बहुत सी इच्छा थी कि आपसे मिले, तो मिलने के लिए कल रवाना हुए, रात को पहुंचे थे और फिर मैंने कहा सेमिनार भी है तो सेमिनार में आपको अपनी बात भी रखनी है। तो आज के सेमिनार में मैंने बहुत सारे अलग-अलग विषय रखे थे, है ना। मैं एक बार वापस देख लेता हूँ कि मैंने क्या-क्या विषय बताए थे। आप में से अगर कोई टेलीग्राम पे जुड़ा है, मैंने अपने 3 टेलीग्राम चैनल है, Quality Education आर एस, एक एग्जाम नाम से और एक, अ, शिक्षक भर्ती के लिए है, उसमें मैंने कुछ विषय रखे थे। मैं एक बार विषय पर वापस चर्चा कर लेता हूँ। इन विषयों पर आज हम बात करेंगे। ये जो सेमिनार है स्पेशली, स्पेशली पिछली बार, पिछले हफ्ते हमने एक आर एस का सेमिनार रखा था। इस बार ये सेमिनार विशेष फोकस है ldc पे, एक CET का एग्जाम भी होने वाला है, ठीक है। अगर आप में से कोई भी पहले सरकारी नौकरी में नहीं है तो सबकी पहले इच्छा ये होगी कि आप एक सरकारी नौकरी हासिल करें। सबसे पहले तो यही इच्छा है कि एक सरकारी नौकरी हासिल करें, ठीक है। तो LDC, CET जो अब आगे एग्जाम आने वाला है, एक वनपाल वनरक्षक जिनके फॉर्म भरे जा चुके हैं और उनका एग्जाम डेट आ चुकी है, तो ये आगे आने वाले टाइम में सबसे इंपॉर्टेंट वैकेंसी आपके लिए। इस वैकेंसी में इसी बार आप फाइनल सेलेक्ट, सिलेक्शन कैसे हो जाए, इस पर हमारी सारी सारी आज चर्चा रहने वाली है। 2 घंटे 3 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। रोज के 2-3 घंटे आपके ऐसे ही निकलते हैं, इस 2-3 घंटे को आपको खास बनाना है। बहुत सारी बातें, बहुत सारी बातें होगी, उनमें से बहुत सारी बातें ऐसे होगी जो आपके लिए बहुत काम की हो सकती है। अगर आप उन बातों से कुछ सीख के गए तो समझ लो कि इस बार आप जरूर अपने लिए एक सीट पक्की कर सकते हैं। मैंने जो विषय दिए थे कि भाई सफलता हासिल करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या होती हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। मैं लास्ट में इन सबसे बारे में बातें करूंगा। सभी टीचर्स भी अपना अनुभव, अपना अनुभव शेयर करेंगे, अपनी बातें, अपनी जो भी चीज़ें सीखी है। हमने यहाँ पर Quality Education का नाम, टैगलाइन भी यही रखी है, एजुकेशन विथ मोटिवेशन। हर एक टीचर्स का अपना अपना एक खास, अ, अलग विशेषता होती है। हमारे यहाँ पर विशेषता क्या है, मैं एजुकेशन के साथ मोटिवेशन को बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूँ। अगर मोटिवेशन है तो एजुकेशन का लेवल कई गुना बढ़ सकता है, इसलिए हमने एजुकेशन के साथ ही क्या जोड़ा है, मोटिवेशन भी जोड़ा, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। वैसे देखा जाए तो बाकी सभी कामों से एजुकेशन बहुत आसान होती है, लेकिन कई लोगों के लिए बहुत मुश्किल भी होता है, इसलिए मोटिवेशन भी ज़रूरी है। तो ये आज सभी टीचर से आपको इसी तरह का एक मोटिवेशन मिलने वाला है। एक मैंने यहाँ पर बात लिखी थी कि अधिकांश अभ्यर्थी बार-बार क्या गलतियाँ करते हैं। ऐसी बहुत सारी छोटी-छोटी मिस्टेक्स होती है जो हमें पता भी नहीं होती है, वैसी मिस्टेक्स हम करते हैं और कुछ नंबरों से रह जाते हैं, है ना। अगला मैंने यही लिखा है, हर बार, कई बार होता है हर बार कुछ नंबरों से रह रहे हैं, ऐसे कई कैंडिडेट्स होते हैं हर बार थोड़े थोड़े नंबरों से रह जाता है। ऐसी क्या कमियां रह जाती है उस पर हम आज डिस्कस करने वाले हैं कि ऐसी क्या कमियां रह जाती है हर बार थोड़े थोड़े नंबरों से हम रह जाते हैं। ठीक है, सफल होने वाले अभ्यर्थी क्या अलग करते हैं, है ना। हमने भी पढ़े कि दूसरों ने भी पढ़े कि एक सफल हो गया एक रह गया, ऐसा क्या अलग करते हैं, हम जो हमारे साथी आए इनसे जानेंगे एक बार, और सफलता के कुछ और भी मूल मंत्र जो हैं वो हम अलग से जानेंगे। ठीक है, मैं इन सब पर बात रखूंगा अपनी लास्ट में। पहले हमारे जो और भी साथी टीचर्स आए हैं उनके बारे में आ, उनको मैं आमंत्रित करूंगा कि वो अपनी बात रखें। थोड़ा सा पेशेंस रखकर आपको बैठना पड़ेगा, दो घंटे ढाई घंटे बैठने के लिए तैयार हैं सभी? ये दो ढाई घंटे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले। ये बाकी अगर आप नहीं आते तो शायद वो दो ढाई घंटे रोज की तरह ये भी निकल जाते हैं, लेकिन आज के दो ढाई घंटे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ ना कुछ लेकर जाना है आपको यहाँ से, ठीक है। और मैंने बताया कि वो आपके लिए लाइफ चेंजिंग भी हो सकता है। तो पहले किसको सुनना पसंद करेंगे, हमारे टीचर्स को या जो सिलेक्टेड हैं उनको? टीचर्स को सुनना पसंद करेंगे। तो मैं हमेशा की तरह सबसे पहले इनवाइट करूंगा हमारे बहुत ही विद्वान साथी हैं गणित के, पदम सर, जो बहुत ही अजमेर में तो यहाँ पर बहुत पॉपुलर है और यूट्यूब पे भी आप देखेंगे कई लाखों व्यूज़ उनके आए आए हुए हैं। मैथ्स को बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक पढ़ाते हैं। इनके ऐसे कैंडिडेट भी है जिनकी मैथ्स जीरो थी और जीरो से एडवांस लेवल तक पूरे में से पूरे नंबर लाने वाले टीचर स्टूडेंट भी थे जो लेकर आए यहाँ पर। तो आपको जिनकी मैथ्स से जिनको डर लगता है, है ना, उनके लिए यहाँ पर एक हमारे टीचर जो है वो रामबाण सिद्ध होने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं पदम सर को आमंत्रित करता हूँ कि सर आप अपनी कुछ बात रखें। आज सर की थोड़ी सी तबीयत भी खराब थी लेकिन फिर भी सर ने टाइम दिया है, तो उनके लिए एक बार तालियां बजाकर उनका स्वागत करें। सर
धन्यवाद सर का, और मंच पर विराजमान सारे गुरुजन और आप सभी साथी, आप सबका अजमेर में हार्दिक स्वागत। और बहुत दूर से आ रहे हैं आप, तो बहुत सारी जिज्ञासाएं और अपेक्षाएं लेकर के आ रहे हैं। और मैं एक ऐसी जिम्मेदारी के साथ आपके सामने हूं जो स्टूडेंट्स के लिए वाकई एक दुखदाई विषय है। हालांकि कुछ कारणों से ये दुखदाई है, कुछ कमियां रह गई अपने में और जिस वजह से ये विषय दुखदाई है। बाकी दुनिया का सबसे रुचिकर विषय है मैथ्स, वो लेकर के मैं जो है आपके सामने हूँ, आ, उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो ऑलरेडी Quality Education का कोई न कोई ऑनलाइन कोर्स ले रखे हैं या ले चुके हैं पहले? ओके। कितने लोग हैं जो टेस्ट सीरीज से जुड़े हुए हैं? ओके। और कितने लोग हैं जो Narendra Sir का गाइडेंस की जो पावर है उसके बल पे जुड़े हुए हैं? एक बार हाथ खड़ा करें। शाबाश। तो Quality Education यानी कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, ये आज के समय की सबसे बड़ी दुविधा है, क्योंकि शिक्षा जो है वो का कमर्शलाइजेशन हो चुका है, क्या व्यापारीकरण हो चुका है। इसलिए सर ने बड़ा सोच समझ के नाम रखा है Quality Education, यानी वाकई गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। आप में से काफी लोग Narendra Sir को इस बात से तो जानते हैं कि सर की एनालिटिकल अप्रोच बहुत अच्छी है, यानी कि विश्लेषण करने की ताकत बहुत अच्छी है। सर किसी भी वैकेंसी के बारे में विश्लेषण इतना अच्छा करते हैं कि शायद राजस्थान में अब तक यूट्यूब पे कोई दूसरा टीचर नहीं है जो इतना बेहतर विश्लेषण कर पाता हो, वो भले आरएस एग्जाम को लेकर के हो या अदर सारे एग्जाम को लेकर के हो। और सर ने पटवारी टॉप भी किया है, तो आप में से वे लोग जो सोच रहे हैं कि सर का आरएस का तो अनुभव बहुत अच्छा है, लेकिन छोटी वैकेंसी, जैसे आप में से काफी लोग अभी टारगेट करने वाले हैं ldc, टारगेट करने वाले हैं पटवारी, और सीईटी तो कंपलसरी है ही सबके लिए, खैर, तो उनके लिए भी सर का जो गाइडेंस है वो रामबाण साबित इसलिए होने वाला है क्योंकि सर ने ये सफर भी तय किया है, पटवारी सर ने टॉप किया है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे गाइडेंस के तौर पे आप सब लोग सर को बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन अब सर ने जो टीम इकट्ठी की है, हम सब लोग जो है आपको लर्निंग देने वाले हैं हर विषय के संदर्भ में, वो वाकई क्वालिटी वाली होने वाली है। आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो सेमिनार के लिए तो आए हैं, साथ में अगर उनको बेटर लगता है तो वो बैच भी ज्वाइन करना चाहेंगे। मैं दोनों पक्ष से बात करूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो अगर विषय की बात करें तो मैं मैथ्स लूंगा, और मैथ एक ऐसा विषय है जो स्टूडेंट्स के बीच गलत धारणा है। आप कहोगे सर हमने 10 साल पढ़ा है, गलत धारणा कैसे हो सकती है, मैथ तो टफ है इसलिए हम उसको टफ बोलते हैं। आप गलत धारणा बोल रहे हो, इसका मतलब यह है कि हमने मैथ को पढ़ा नहीं, ऐसा नहीं है। आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो मैथ्स को लेकर के वाकई फियरफुल है, मैथ्स उनका बहुत मतलब एक प्रकार से घृणास्पद टाइप का विषय रहा है अब तक, ईमानदार से हाथ खड़ा करें आप, ठीक है। आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो मैथ में ठीक ठाक परफॉर्म कर लेते हैं, ओके, और कितने लोग हैं जो मैथ्स में बहुत अच्छे हैं होंगे, शाबाश, ठीक है। तो मैं आज ज़्यादा तो बात नहीं करूंगा क्योंकि थोड़ा स्वास्थ्य भी ठीक नहीं है, मैं मैथ्स पे बात कर लेता हूं और उसके बाद में जो है एक विषय और, और उसके बाद में अपन आगे सर को सुनेंगे। देखिए, दुनिया का सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे सरल सब्जेक्ट मैथ इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि न केवल साइकोलॉजी बल्कि साइंस भी ये मानने लगा है कि आपके माइंड की खासियत होती है, आपके मना मस्तिष्क की खासियत है कि वो सबसे पहले लॉजिक को पकड़ता है। मैं ये बातें बोल रहा हूं, ये आपके माइंड में जा रही है नहीं जा रही, बट मैं अब कोई लॉजिकल बात कर दूं तो खड़ाक से आपके माइंड में बैठेगी। इसका मतलब आपके माइंड की प्रवृत्ति है कि वो लॉजिक को सबसे पहले पकड़ता है। तो जब मैथ्स लॉजिकल होने के होने के बावजूद मैथ अपना कमजोर कड़ी कैसे रह गई, ये तो विचारणीय विषय है कि नहीं है। मैं जब मैथ्स लॉजिकल है प्रॉपरली और अपनी प्रवृत्ति है कि लॉजिक को पहले पकड़ेंगे अपना माइंड, तो मैथ्स आपकी कमजोर कड़ी क्यों रह गई? उसका कारण है कि मैथ्स के जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उनको समझते हुए एडवांस की ओर नहीं बढ़ा गया।
अगर मैथ्स के बेसिक कॉन्सेप्ट को अगर नहीं पकड़ोगे तो मैथ्स कभी आपकी नहीं होने वाली, ये तय बात है। तो अपना जो मैथ्स पढ़ने का तरीका रहेगा वो बिल्कुल बेसिक टू एडवांस रहेगा, यानी वहां पे मैं हर बात को जीरो से स्टार्ट करूंगा। भले आप मैथ से हैं, साइंस मैथ से बिलोंग करते हैं या फिर आप कॉमर्स से बिलोंग करते हैं या फिर आर्ट से बिलोंग करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, सबको एक समान मैथ समझ में आएगी। तो इतना मैं वादा दिलवा सकता हूं कि वे लोग जो एडमिशन के मूड में यहाँ आए हैं, अगर मैथ्स आपकी सबसे कमजोर कड़ी है तो मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैथ्स आपकी सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कड़ी बन जाए, और ऐसा निश्चित तौर पे होगा। आपसे पहले आरएस का सेमिनार हुआ था, आरएस का बैच चल रहा है, और वहां पे ऐसे लोग जो मैथ को लेकर के बहुत डर रहे थे, लेकिन आज वो मैथ्स के अंदर बहुत अच्छा फील कर रहे हैं। अभी तो उनकी केवल पांच क्लासें हुई है, क्योंकि ये लॉजिकल बात है, सबसे पहले दिमाग में बैठेगी, ये तय बात है, बस उसको सीक्वेंस में पढ़ा जाए तो। तो मैथ के बारे में ज़्यादा चर्चा अपन क्लास के अंदर भी करेंगे, और उसके बाद में मैं मैथ्स के अलावा थोड़ी सी कंसंट्रेशन पावर और योग पर भी बात करता हूं, क्योंकि उसमें मेरी गहरी रुचि है। न केवल रुचि है बल्कि वहां पे मैंने प्रमाण भी देखे हैं। आपको कि सर आप तो अभी सर बोल रहे तबीयत खराब है फिर योग की बात कर रहे हो, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है कि आप योग करेंगे तो सब चीज़ों से बच के रह जाएंगे, बट काफ़ी हद तक आप जो है बच के रह सकते हैं। सबसे बड़ी पावर है, है आपका कंसंट्रेशन पावर, आपका भीतरी लुब्रिकेशन, आपके अंदर चिकनाहट कितनी है। जितने आप भीतर से कॉन्शियस रहेंगे, जितना आपके भीतर लुब्रिकेशन होगा, उतना ही कम घर्षण के साथ आप आगे बढ़ेंगे। आपने काफी लोगों को देखा होगा, कई लोगों ने चार चार पांच पांच अटेम्प्ट दे दिए, एक भी सरकारी नौकरी नहीं पा रहे, और इन्होंने जो है पटवारी के अंदर आठवीं रैंक, दसवीं रैंक या जो भी ग्यारहवीं रैंक, अड़तालीसवीं रैंक इन्होंने हासिल की है, किसी ने टॉप भी किया है। तो क्या टॉप किया है वो पिछले दसवीं बार में टॉप हुआ है, फर्स्ट बार में भी टॉप हुआ होगा, तो क्या फर्क है उसमें और बाकी में? आप में से काफी लोग बोलेंगे कि सर वो पढ़ता बहुत है, कितना पढ़ता है? ऐसे लोग जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनसे आप कंपेयर करेंगे तो कहीं बार पाएंगे कि वो तो उनके मुकाबले 40% या 50% ही पढ़ता था, तो भी वो सिलेक्ट हो गया। रीजन क्या है? रीजन ये है कि आपका भीतरी आयाम कितना शांत और कितना एकाग्र है, इस बात पर निर्भर करेगा कि आप कितने ऊपर उठेंगे, आप कितनी सफलता आप हासिल करेंगे। ये तय बात है। काफी लोग उसी जगह पे खूब मेहनत करते हैं, खूब संघर्ष करते हैं, लेकिन उसी जगह पे वो जो है चलते रहते हैं, आगे ही नहीं बढ़ पाते हैं। ऐसे काफी सारे हमारे स्टूडेंट, मैं लगभग 10 साल से मैथ पढ़ा रहा हूं, 10 या 11 साल हो गए। ऐसे लोग हैं जो आज से 8 साल पहले भी प्रिपरेशन करते थे, आज भी वो प्रिपरेशन कर रहे हैं। और ऐसे लोग हैं जो पिछले साल ज्वाइन किए थे और सेलेक्ट हो गए। तो इतना 10 साल से व्यक्ति तैयारी कर रहा है, सेलेक्ट नहीं हो पा रहा है, रीजन क्या है?
तो वो कारण है कि उसका भीतरी आयाम है वो असंतुलित है। तो अपन इस मुद्दे पे बहुत गहराई से बात करेंगे। हालांकि आज थोड़ा सा मैं खुद समर्थ नहीं हूँ बहुत ज़्यादा डिटेल में बात करने को लेकर के। बाकी आप में से वे लोग जो बहुत बड़ी उम्मीद और अपेक्षाएं लेकर आए हैं, निश्चित तौर पे आपको उन, उस अपेक्षा से बेटर मिलेगा, ये हमारी गारंटी है। और मैथ की गारंटी मैं ले सकता हूं। हालांकि सारे जो हमारे गुरुजन हैं वो अपने अपने सब्जेक्ट के महारथी हैं, बट मैथ्स को लेकर मैथ्स सबसे दुखदाई और सबसे डरावना विषय है, और इसकी गारंटी मैं लेता हूं कि मैथ्स आपकी सबसे सॉलिड नहीं हो जाए तो आप कहना। और आने वाला सीईटी ले लो या फिर ldc, ldc के लिए तो मैथ्स बैकबोन है, उसके बिना पार नहीं पड़ सकती है, और 100% स्कोरिंग सब्जेक्ट है। सर रीजनिंग के बारे में बताएंगे, हालांकि मैथ्स और रीजनिंग में विशेष अंतर नहीं होता है, अंतर तो होता है बट दोनों ही लॉजिकल है। तो अगर इन दोनों विषय पर आप बहुत अच्छी महारत हासिल कर लेते हैं तो बाकी जगह अगर थोड़ी कमजोरी भी रह जाती है, क्योंकि मैथ्स और रीजनिंग में एक्यूरेसी ज्यादा होने की संभावना होती है, तो सिलेक्शन की संभावना बढ़ जाती है। तो मैथ्स को लेकर के मैं पूर्ण आश्वस्त कर सकता हूं। आप में से वे लोग जो मैथ्स को लेकर के बिल्कुल डल है, वो ये मानते हैं कि सर आप क्या अगर ईश्वर आ जाए तो भी मेरी मेरी मैथ ठीक नहीं कर सकता, तो भी हम आपकी मैथ को स्ट्रांग बनाएंगे, ये तय बात है। बस आपको जो है तसल्ली से जो गाइडेंस मिलता है उसके अकॉर्डिंग चलने की आवश्यकता है। और इसका सेकंड आयाम जो मैंने आपको बताया कि भीतरी आयाम को कैसे ठीक किया जाए, वो सारी बातें अपन क्लास के अंदर भी करेंगे। और अब मैं नेक्स्ट जो है सर को माइक देना चाहूँगा, क्योंकि आज मैं इतना ही बोलूँगा, थोड़ा सा सामर्थ्य भी नहीं है। Thank you.
आ, सर की तबीयत खराब होते हुए भी सर आए और अपनी बात रखी। नेक्स्ट आपने यूट्यूब पर भी देखा होगा, हमारे एक सर और है विजेंद्र जी सर, काफ़ी पॉपुलर है यूट्यूब पे भी। वो अपनी जब करंट अफेयर्स की क्लास लेकर आते हैं, आर्थिक समीक्षा की क्लास लेकर आते हैं। मैं हर बार देख रहा हूँ कि पिछले दो साल से कि वो आर्थिक समीक्षा की क्लास लेकर आते हैं और उनकी क्लास से एक भी सवाल उनकी क्लास से बाहर नहीं जाता, लगभग आर्थिक समीक्षा से हर सवाल हो जाता है। LDC, सीईटी इनमें तो आर्थिक समीक्षा का इतना बड़ा पार्ट नहीं रहेगा, लेकिन राजस्थान ज्योग्राफी का एक बहुत बड़ा पार्ट है जो वो पढ़ाएंगे। मैं अब विजेंद्र सर को आमंत्रित कर रहा हूं जो बहुत संक्षिप्त में अपनी बात रखेंगे, क्योंकि वो बिल्कुल संक्षिप्त में पढ़ाते भी बहुत संक्षिप्त में और टू द पॉइंट, और वहीं से सवाल आ जाते हैं। ये संक्षिप्त में टू द पॉइंट बात रखेंगे और वही आपकी बात काम की होगी। तो मैं एक बार विजेंद्र सर को आमंत्रित करता हूँ। सर।
धन्यवाद सर। सभी को गुड मॉर्निंग। कैसे हो सब लोग? कितने लोग हैं जो जानते हैं? अच्छा, काफ़ी संख्या है, मतलब काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं धीरे धीरे। <laughs> देखिए, ज़्यादा तो वैसे तो सर बताएंगे और ज़्यादा आपको डिटेल में, मेरी तरफ से जो मैं हमेशा टू द पॉइंट बात करता हूँ वही मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि आप में से कौन ऐसे हैं जो पहली बार ही तैयारी करने के लिए उतरे हैं मैदान में, या तो ट्वेल्थ पास करके आए हैं या ग्रेजुएशन करके आए हैं?
वो आपके लिए बिल्कुल ये एकदम नया जो है वो है, यहाँ से जीवन एकदम अलग ही शुरू होगा, क्योंकि यहाँ से आपको सही गाइडेंस जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है, जो मैं मानता हूँ। क्योंकि यहाँ से अगर आपको गाइडेंस अगर सही नहीं मिलती है तो फिर यहाँ से आप रास्ता भटक सकते हैं। जो पिछले सेमिनार में भी चर्चाएं चल रही थी, अजमेर से आपको जयपुर जाना है और अगर आप जोधपुर के रास्ते पे पहुँच जाएंगे तो फिर गलत हो जाएगा। तो इसलिए आपके लिए मार्गदर्शन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और जैसा कि Narendra Sir जैसे काफ़ी अनुभवी व्यक्तित्व अपने बीच में रहेंगे, जो आपकी क्लास भी निरंतर रूप से लेते रहेंगे सेमिनार के माध्यम से, तो आप सभी को एक अच्छा मार्गदर्शन मिलेगा, इसमें कोई जो है वो संदेह नहीं होगा। दूसरी चीज़ देखिए, ये जो एग्ज़ाम है, एक आरएस का एग्ज़ाम होता है, काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है। इन एग्ज़ाम के अंदर मुख्य रूप से जो समस्या क्या आती है कि ये एग्ज़ाम इस प्रकार के होते हैं जिनके अंदर आपको मैक्सिमम टाइम तक सिलेबस करना होता है। जो ओल्ड एग्ज़ाम हो रहे हैं, जो पुराने एग्ज़ाम हो रहे हैं, उनके आपको क्वेश्चनों का जो है वह एनालिसिस करना होता है, किस प्रकार से वर्तमान में जो है वह बोर्ड का पैटर्न चल रहा है, क्वेश्चन कहाँ से कैसे पूछे जा रहे हैं। तो उसमें भी आपको किसी प्रकार की कोई समस्या तो आने वाली नहीं है, क्योंकि जो सारे के सारे शिक्षक यहाँ पे आपको पढ़ाएंगे वो सारे के सारे अपने आप में अनुभवी है। लेकिन फिर भी आप सभी को अपने स्तर पर भी जो तैयारी है वो काफ़ी अच्छी करनी होगी। देखिए, आप सभी को पता है कि राजस्थान के अंदर भर्तियों का क्या अभी माहौल चल रहा है, बहुत कम भर्तियाँ आती है, आती भी है तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। जैसे पटवारी जैसी भर्ती के अंदर पिचहत्तर प्रतिशत अगर कट ऑफ जा रही है तो अपने आप में ये बहुत ज़्यादा सोचने का बिंदु है कि बच्चा जो भी स्टूडेंट है वो किस लेवल की तैयारी करे, क्योंकि ये स्कूल तो है नहीं, यहाँ पर एक कंपटीशन एग्ज़ाम है जिसका सिलेबस ही इतना वाइड होता है कि कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है। और कईयों की ऐसी भी गलती हो जाती है कि ओएमआर में भर के आते हैं तब भी दो तीन गोले ऊपर नीचे भरते ही तो फिर वो काम खराब हो जाता है और सिलेक्शन से रह जाते हैं। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी होती है। वैसे अपन क्लास में जो है विस्तार से चर्चा करते रहेंगे, साथ साथ में राजस्थान ज्योग्राफी अपन लेंगे क्लास के अंदर, लेकिन फिर भी मैं कुछ बिंदुओं के माध्यम से अपनी बात रखूंगा। जैसे कि आप सभी को इस तैयारी के अंदर जैसे आप कंपटीशन के अंदर उतरते हैं, वैसे कुछ अनुभवी भी होंगे इनमें से जिन्होंने कई एग्जाम दिए भी होंगे, लेकिन फिर भी आपको मोटिवेशन की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता होती है। और मोटिवेशन के लिए Narendra Sir से बेहतर राजस्थान में वर्तमान में कोई है नहीं, जहाँ तक मैं मानता हूँ। लेकिन फिर भी इनके अलावा भी आपको सेल्फ मोटिवेटेड रहना होगा, आपको खुद को जो है वो मोटिवेटेड रहना होगा। अपने जो माता-पिता हैं उनको निरंतर रूप से अगर आप रोज़ अगर 10 मिनट भी अगर उनसे बात करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक मोटिवेशन मिलेगा। जो जिस प्रकार से वो इतनी मेहनत करते हैं, आपको पढ़ाते हैं, और जब आप यहाँ पर आते हैं किसी भी संस्था में तो अपना जो शत प्रतिशत है अगर वह आप देते हैं तो आपका सिलेक्शन निश्चित रूप से होगा, फिर उसको आपसे जो है दूर कोई नहीं कर सकता।
तो मोटिवेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी इस तैयारी के दौरान। ये जर्नी जो है वो ज़्यादा लंबी भी नहीं है, क्योंकि लगभग एक से डेढ़ साल में सारी की सारी भर्तियाँ जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। जैसे मान लीजिए वनपाल वनरक्षक है उसकी डेट आ रखी है, या फिर आगे सीईटी की एग्ज़ाम डेट आ रखी है, ldc की जो है वो बहुत जल्द भर्ती आके उसकी भी डेट आ जाएगी। तो यह अगले एक डेढ़ साल के अंदर बहुत जो है वो भर्तियाँ आने वाली है और उनमें आपको अगर सिलेक्शन सुनिश्चित करना है तो मोटिवेशन के साथ साथ में आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा। दूसरी चीज़ की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, वह आती है सिलेबस की। इन भर्तियों के अंदर विशेष रूप से आपको, मेरा जो मानना है, आपको चार से पाँच बार सिलेबस करना होता है और उसमें भी जैसे कि मान लो टीचर एक बार करवा देगा, दूसरी बार आपको रिवीजन क्लासें भी करवा देंगे। इसके अलावा भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि Quality Education की टेस्ट सीरीज है, आप सभी को उसकी विशेषता पता है कि किस प्रकार से शेड्यूल के माध्यम से तैयारी करवाते हैं। अगर एक बिल्कुल फ्रेशर, अगर बिल्कुल नया बंदा भी अगर मैदान में उतरता है और अगर वह Quality Education की टेस्ट सीरीज से अगर जुड़ता है तो उसको शेड्यूल के साथ में सर सारी की सारी किताबें बता देते हैं, आपको इसमें से ये पढ़ना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक पढ़ना है, और उसके बाद में आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी हो जाती है। लेकिन यहाँ पर भी जो हमारा मेन लक्ष्य रहेगा वो ये रहेगा कि संडे टू संडे आपके टेस्ट कंडक्ट करवाएं, जिसके माध्यम से आपकी जो एक्यूरेसी है वो सुधरे, आपकी जो तैयारी का लेवल है वह आपको पता चलता रहे निरंतर रूप से। तो इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो आपकी तैयारी है उसके अंदर टेस्ट जो है उसका बहुत बड़ा योगदान रहने वाला है। और इन एग्जाम के अंदर जो वन डे एग्जाम होते हैं उनके अंदर दो तीन चीज़ें ही सबसे इंपॉर्टेंट होती है, जिसमें एक तो होती है कि आपके सिलेबस का रिवीजन मैक्सिमम टाइम हो जाना चाहिए, और दूसरी जो चीज़ है वह होती है टेस्ट, कि आप जो है वह अधिकतम टेस्ट दे लें। और तीसरी चीज़ होती है कि जो ओल्ड अभी जो हाल ही में एग्जाम हुए हैं उनके माध्यम से, जैसे अधीनस्थ बोर्ड है जो वनपाल वनरक्षक करवा रहा है या फिर सीईटी करवा रहा है, ldc करवाएगा, या जो high court ldc के लिए हाई कोर्ट करवा रहा है, उनका क्या पैटर्न है एग्जाम का, वो अगर आप निरंतर रूप से देखते रहते हैं तो फिर आपके जो है वो रडार से कुछ भी बाहर नहीं जाएगा, फिर आप अपनी जो तैयारी है उस तैयारी में आपका सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। अंतिम पॉइंट मेरा ये रहेगा कि कोचिंग का क्या योगदान होता है एक जो तैयारी करने वाले हैं उनके में। देखिए कोचिंग जो है, वैसे तो मार्गदर्शन की मैं बात कर रहा था, मार्गदर्शन एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कंपटीशन के अंदर जो आपको वाकई बहुत अच्छी मिलेगी, जिसका मैं भी विश्वास दिलाता हूँ। लेकिन कोचिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी आप किसी भी एग्जाम का सिलेबस देखते हैं तो वो सिलेबस इतना वाइड होता है कि आप सभी लोग अपने आप को ज्ञानी बनने की कोशिश करते हैं और जो भी मिलता है, जो भी किताब मिलती है, सब कुछ पढ़ने की कोशिश करते हैं। कोचिंग का सबसे बड़ा जो योगदान होता है एक स्टूडेंट की लाइफ में या फिर कंपटीशन के अंदर, वह यही होता है कि आपको कौन सी चीज़ छोड़नी है, पढ़नी है वो तो आप सभी को ही पता है, पढ़ने वाली तो सारे स्टूडेंट पढ़ेंगे जो सिलेबस में लिखा हुआ है, लेकिन क्या चीज़ छोड़ना है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो मैं मेरे व्यक्तित्व मतलब कि व्यक्तिगत रूप से मैं उस चीज़ को मानता हूँ। क्योंकि अपने को कई सारी ऐसी चीज़ें मिलेगी सामने जिनको अपनी इच्छा होगी कि उसको पढ़ ले, लेकिन वो आपको जब पता चलेगा जब आप पुराने जो पेपर आए हैं हाल ही में उनका अगर आप एनालिसिस करेंगे कि क्या ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो कोचिंग का सबसे बड़ा योगदान होता है क्या चीज़ें आपने को छोड़नी है मेन, तो उस चीज़ के ऊपर भी अपन विशेष रूप से वर्क करते चलेंगे, जो आपको टेस्ट के माध्यम से भी पता चल जाएगा कि हाँ किस टॉपिक से किस लेवल तक के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर, वो चीज़ आपके उसमें कवर हो जाएगी। तो ऑफलाइन अजमेर के अंदर आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं और राजस्थान ज्योग्राफी जो है वो अपन पढ़ेंगे क्लास के अंदर, वहां पर और विस्तार से अपन बात करेंगे। अभी अपनी मैं वाणी को यही विराम देना चाहूँगा और जो प्रोग्राम है उसको आगे बढ़ाते हैं। आप सभी का एक बार फिर से अजमेर के अंदर हार्दिक स्वागत है। आप सभी लोग जुड़िए और मैं विश्वास दिलाता हूं कि आप सभी का जो सिलेक्शन है वो इन भर्तियों में से किसी ना किसी एक के अंदर जो भी आप लक्ष्य रखेंगे उसके अंदर आपका सुनिश्चित होगा। धन्यवाद।
नेक्स्ट में आप में लगभग जो भी यूट्यूब से जुड़े हैं उनमें से मैक्सिमम जानते हैं, है ना। जब सर आते हैं तो एकदम से जोश से भर देते हैं। मदन सर को जानते हैं क्या सभी, है ना? कितनी बार तो वो, उनका नमस्कार करने का तरीका आपने देखा होगा, है ना। जब शुरुआत में ग्रीटिंग्स करते हैं उनका तरीका ही अलग होता है। तो सबसे पहले तो मैं रिक्वेस्ट ये करूँगा कि आप सब अलग-अलग जगह से आए तो एक बार तो वो उसी तरह से ग्रीटिंग करें तो अच्छा लगेगा यहाँ पर, है ना। तो मैं मदन सर को आमंत्रित करता हूँ और मैं चाहता हूँ भी जो उनके अंदर जोश है वो थोड़ा सा जोश आपके अंदर भी दिखे, है ना। वो अब थोड़ी देर में अपना जोश आपके अंदर ट्रांसफ़र करने वाले हैं। तो मदन सर एक बार।
थैंक यू सर. नमस्कार, खमागणी केम छो, राम राम, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, आदाब, केम छो, मजे में छो? मजे में ही रहना चाहिए ना, आदमी को कभी टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए। तैयारी करते हैं ना, आप क्या हो, यंग एज में हो, सबसे ज़्यादा अगर वर्ल्ड में बात करें तो ताकत और जोश के मामले में आपकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती, है ना। फिर इतना मायूस चेहरा क्यों है? फिर जब भी कोई वैकेंसी आती है तो ये क्यों सोचते हो कि मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा? आप बिना कुछ सोचें बस मैदान में कूद पड़ें, ठीक है। जैसा कि विजेंद्र सर ने बताया था, भाई सिलेबस होता है अपने पास में, कोई भी एग्जाम क्रैक करने के लिए सिलेबस सबसे पास में होना चाहिए आपके। सिलेबस और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और एक पतली सी छोटी सी कोई भी किताब है ना, जो डरा है वो वाली किताब मतलब मार्केट से गाइड वगैरह, तो प्रीवियस ईयर की उसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन होते हैं जिसमें एक एक टॉपिक से उसके कलेक्शन होता है उसमें ना। तो वो प्रश्न आप मान लो हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, इतने सारे प्रश्न पढ़ करके आप आराम से अपने आप को मजबूत बना सकते हो। और कुछ कुछ तो ऐसे विद्यार्थी होते हैं कि इस बेस पे भी जाते हैं और कई बार उनका सिलेक्शन भी होता है। आईएएस एग्जाम में कहते हैं कि दस हज़ार से ज़्यादा लगभग प्रश्न पढ़ लिए एमसीक्यू टाइप के व्याख्या सहित, उसमें भी हो जाता है, ठीक है। तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, सिलेबस और सिलेक्टेड बुक्स अपने पास में रखिए, ठीक है। और बिना किसी टेंशन के, जैसे कि अभी पदमजी सर ने बताया था, घर्षण कम होना चाहिए, है ना। वो अंदर जो टेंशन होती है ना, उससे क्या होता है, आपकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी। आप आ, मतलब जितना याद करेंगे ना उतना हो नहीं पाएगा। तो क्यों चिंता करें आगे की, ठीक है। अभी से बस पढ़ते जाए आराम से, और डेली पढ़ना है। हर एक चीज़ होती है ना, डेली कोई नहीं पढ़ता है। आईएएस जैसे एग्जाम में भी जो सीरियस कैंडिडेट होते हैं ना, मान लो हज़ार दो हज़ार इनकी बात कर रहा हूँ, वो मान लो पाँच सात घंटे डेली पढ़ते हैं, बाकी स्किप करते रहते हैं। आज फ्रेंडशिप डे है, केक वगैरह काटेंगे, दोस्तों के साथ घूमेंगे, पार्टी शार्टी करेंगे, ये वो, है ना। आप में से कितने हैं जो पार्टी वगैरह करते हैं? नहीं करते हो? ठीक है, हाँ बताएंगे नहीं, शर्म आती है थोड़ी सी, ऐसा हेजिटेशन रहता है। तो डेली पढ़ना है, बस आराम से अपना टाइम फिक्स कर लो। मैं कहता हूँ आपके पास 24 घंटे हैं, 8-8 घंटे में डिवाइड करें। नींद कितनी लेते हो? 8 घंटे, 8 घंटे दबा के, दबा के नींद लो, दबा के खाना खाओ, ठीक है। दबा के नींद लेनी है, दबा के खाना खाना है। और देखो 8 घंटे नींद ले ली और 8 घंटे आपने, जैसे मैं 8 घंटे में से 4-5 घंटे में पढ़ाई का कह रहा हूँ मिनिमम, इतना तो देना ही है। और बाकी वाले जो 8 घंटे हैं उसको आपने अदर एक्टिविटीज़ के अंदर यूज़ कर लिया है, ठीक है। नींद के अलावा अदर एक्टिविटीज़ भी तो होती है ना, लेकिन कहते हैं टाइम को नहीं गुरुजी मार करना, तो वो वाली बात हो जाती है, तो वो वाली नहीं होनी चाहिए। बस ईमानदारी से, ईमानदार होना है अपने प्रति, हर दिन पढ़ना है, रोज पढ़ना है, तो आप आराम से सेलेक्ट हो। आप जैसे आपके सामने ये तीनों विद्यार्थी बैठे हैं, ये अलग नहीं है, आप में से ही हैं। इन्होंने मुझे बताया था कि सर हम पहले ऐसा सोचते थे कि पता नहीं सिलेक्शन कैसे होगा कैसे नहीं होगा। जब इनका नंबर आया तो इन्होंने कहा अरे ये तो मतलब सब मेहनत के बल पे ही हैं, एवरीडे पढ़ाई करी इन्होंने। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जैसे Quality Education ने पूरे राजस्थान के अंदर जो टेस्ट का जो एक लेवल है वो इम्प्रूव कर दिया है। उस वजह से हमारे ऊपर कभी कभी आरोप भी लगता है कि आपने कट ऑफ बहुत हाई कर दी है। मतलब हमारे टेस्ट सीरीज से प्रैक्टिस करके बच्चा इतना वो एक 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 ये प्राकृतिक सत्य है कि आप बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर लोगे एग्जाम के पैटर्न के अकॉर्डिंग। टेस्ट कितने लगाते हैं आप, जैसे एग्जाम देने जाते हो तो टेस्ट लगा के जाते हो क्या? कितने विद्यार्थी हाथ खड़ा करें कि एग्जाम देने से जा, मतलब जाने से पहले हम टेस्ट जरूर देके जाते हैं, एक महीना 15 दिन पहले। हाथ खड़ा करें। हाँ देखो संख्या आधी है, तो टेस्ट जरूर देने हैं। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी किसी की भी हो, अच्छी होनी चाहिए, स्तरीय होनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने क्या बात बताई, ईमानदारी से पढ़ना है, हर दिन पढ़ना है, सिलेबस, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और रिवीजन का एक रहता है। और पढ़ने का तरीके के बारे में बात करें, सर के भी बहुत सारे मोटिवेशन आते हैं, Narendra Sir से भी हम मोटिवेट होते रहते हैं, तो आपके लिए तो बहुत बड़े मोटिवेशन है सर। तो क्या होता है कि जब हम पढ़ते हैं ना तो भूल जाते हैं, भूलते हैं ना, सबके साथ प्रॉब्लम होती है। दुनिया का सबसे स्मार्ट से स्मार्ट बच्चा, होशियार से होशियार, टॉपर भी, टॉपर भी होशियार उतना नहीं होता है। कैसे होशियार होता है वो? वो कोई भी चीज को अपनी आंखों के आगे से बार बार गुजारने की वजह से उसके दिमाग में सारी चीजें सेट हो जाती हैं। फिर कहते हैं देखो नीट के अंदर 720 में से 720 आए, है ना, या आईएएस टॉप किया, आरएस टॉप किया, पटवार छोटे एग्जाम्स वे सब में ले लो।
वो क्यों होता है कि क्योंकि उसने पढ़ाई का तरीका ये था कि जब उसने पढ़ाई की ना तो एक बार सिलेबस को पढ़ा। जैसे अभी मान लो वनपाल है आपके नवंबर में है, ठीक है, ldc वाला भी नवंबर दिसंबर में लगभग तीन चार महीने मान के चलो, सेट वाला भी है दिसंबर जनवरी में। तो ये जो आपके पास टाइम है तो अभी से आप पढ़ेंगे तो दो तीन महीने तो मान के चलो कि सिलेबस पूरा डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। पहली बार पढ़ोगे थोड़ा टाइम लगेगा, उसके बाद में आप फैमिलियर हो जाओगे। आज पहली बार आए हैं, हमसे फैमिलियर हुए, हमारे गुरुजन आपसे मिले और आप फैमिलियर हुए। हर दिन आप क्लासरूम में आओगे तो हमारी आपकी दोस्ती बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? बढ़ेगी, और ज्यादा जान पहचान बढ़ेगी। तो आप कहोगे हाँ गुरुजी को तो मैं ऑफलाइन जानता हूँ बहुत अच्छे, अच्छे तरीके से। तो वैसा ही पढ़ाई के साथ में होता है। आप एक चैप्टर को जब देखते हैं ना, उसको एक बार पढ़ के छोड़ दो, रटना नहीं है, वापस उस पर आओ कुछ दिन बाद में, है ना, उससे मिलने जाया करो, ठीक है। और बस पढ़ते रहो, बाकी सारी चीजें और म-, हमारे गुरुजन बताएंगे आपको, है ना। तो एक बात लास्ट में आप सभी के लिए कहना चाहूंगा कि जर्रों में रह गुजर कर चमक छोड़ जाऊंगा, जर्रों में रह गुजर के चमक छोड़ जाऊंगा, पहचान में अपनी दूर तलक छोड़ जाऊंगा, खामोशियों की मौत मुझे गवारा नहीं, और शीशा हूं मैं टूट भी गया तो अपनी खनक छोड़ जाऊंगा। Thank you all.
अभी मैं हमारे जो तीनों साथी टॉपर्स हैं उनमें से मैं आमंत्रित कर रहा हूं। अरविंद जी 11वीं रैंक से हैं, लेकिन थोड़ा सा उनका भी स्वास्थ्य थोड़ा अच्छा नहीं है, वायरल चल रहा है, गले में खराबी है, थोड़ा सा रिक्वेस्ट की कि मैं ज़्यादा नहीं बोल पाऊंगा, लेकिन हम तीनों दोस्तों की स्ट्रेटेजी एक ही जैसी है, है ना। तो तीनों में से मैं एक को बुला लेता हूँ, है ना, क्योंकि तीनों दोस्त रहे हैं, तीनों ने एक स्ट्रेटेजी के साथ तैयारी की और एक ही तरीके से चले, ठीक है। आपके कुछ सवाल हो तो वो भी आप पूछना। पहले ये अपनी कहानी थोड़ी शेयर करेंगे कि किस तरह से उन्होंने तैयारी की और किस तरह से ये मुकाम हासिल किया कि पटवारी जैसी अभी बहुत टफ कंपटीशन हो गया, उस परीक्षा में भी एक अच्छी रैंक के साथ ये सेलेक्ट हुए ऑल राजस्थान। तो मैं यहाँ पर अंकुर गोस्वामी, अ, उनको आमंत्रित करता हूँ, जिनकी इस बार ऑल राजस्थान 48 रैंक है, वो आए और कुछ मार्गदर्शन अब आप भी करें, क्योंकि आप पहले कुछ टाइम पहले ये भी उस श्रेणी में थे, अब जैसे ही सफल हुए वो आपके लिए एक मार्गदर्शक की तरह हो गए, तो आप इनसे भी बहुत कुछ सीख कर जा सकते हैं, ठीक है। अंकुर,
सभी को नमस्कार। तो सबसे पहले तो Quality Education की पूरी टीम और Narendra Sir को धन्यवाद जो उन्होंने यहाँ पे हमें बुलाया, उसके लिए आभार। मैंने पटवारी भर्ती परीक्षा में 48 रैंक प्राप्त की। मैं इसका श्रेय Quality Education की पूरी टीम और पूरा जो स्टाफ है और Narendra Sir उनको देना चाहता हूँ, क्योंकि हमारा क्या है जो सफ़र स्टार्ट हुआ ना जो तैयारी करने का, वो लॉकडाउन के टाइम पे हुआ। तो उस टाइम पे कोई इतनी सुविधा थी नहीं, जैसे तैसे करके नोट्स बने। तो उस टाइम तो अब तब तो फिर भी जो इनका है जो ऑफलाइन प्लेटफॉर्म स्टार्ट हो गया, उस टाइम तो हमने टेस्ट सीरीज ही ज्वाइन करी थी, तो उससे काफ़ी बेनिफिट मिला। तो सबसे बेसिक जो स्टूडेंट्स के साथ समस्या रहती है वो ये रहती है कि तैयारी अपन कैसे स्टार्ट करें, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कैसे स्टार्ट करें।
तो उसके लिए सबसे पहले तो जो भी अपन सेलेक्ट करते हैं ना एग्जाम भाई मेरे को ldc की करनी है या वनपाल की करनी है, हालांकि सिलेबस तो सबका सिमिलर ही रहता है पर कुछ तो डिफरेंस रहता ही है ना। अभी हमारे पास भी ऑप्शन थे लेकिन पटवारी लगा भाई इसमें कर सकते हैं अपन। तो सबसे पहले तो सिलेबस एनालिसिस कर लिया, भाई क्या क्या है क्या क्या नहीं है, उसका प्रिंट आउट निकलवा लो। यूँ नहीं अपन मोबाइल में कि चल रहा है देख लिया भाई हाँ ये मैथ्स में बीस क्वेश्चन आएंगे ऐसे कर कर आगे। तो सबसे पहले प्रिंट आउट निकलवाना है। उसके बाद जो अपन कोचिंग कर रहे हैं ऑफलाइन, उससे अच्छे नोट्स बनाने, नोट्स प्रॉपर होने चाहिए। मतलब जैसे मान लो अपन ने कल्चर पढ़ रहे हैं अपन और उसमें अपन ने पढ़ा लोक देवता, तो यूँ नहीं है भाई लोक देवता यहाँ ख़त्म हुआ उसके बाद अपन को तीन चार पेज छोड़ने हैं। अपन क्या करते हैं बेसिक मिस्टेक कि तीन चार पेज नहीं छोड़ के अगला टॉपिक जो है जैसे बोलियाँ हैं या फिर कोई भी टॉपिक तुरंत स्टार्ट कर देते हैं। तो तीन चार जो पेज छोड़ने वो क्यों छोड़ने कि जब ऐसे अपन जैसे नोट्स कंप्लीट हो गए अपने, जैसे लोक देवता पूरा पढ़ लिया अपन को नोट्स आ गए बढ़िया शानदार। उसके बाद जो भी प्रीवियस ईयर की जो गाइड आती है जैसे मूमल हो गया या फिर दिशा की भी आती है जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आते हैं उनको करो। तो उसमें मान लो कोई पाँच सात क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो अपने नोट्स में नहीं हो, तो उनको उसमें ऐड करो किन जो तीन चार पेज अपन ने छोड़े हैं। उसके अलावा जैसे टेस्ट सीरीज देते हैं अपन तो उसमें रहते हैं जैसे बीस पच्चीस क्वेश्चन अपन को नहीं आते क्योंकि वो अपने नोट्स में उपलब्ध नहीं रहते अपने को बहुत सी बार, तो उनको ऐड करना है वो तीन चार। तो अपना जितना जो नोट्स इतना अच्छे होंगे ना अपने, क्योंकि अपन एंड टाइम पे भी नोट्स ही पढ़ के जाते हैं, अपन को ये नहीं है कि भाई लास्ट में भी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सोल्व करके जा रहे हैं, क्योंकि पूरा मैटर आ गया ना उसमें प्रीवियस ईयर का, अपने नोट्स ही इतना स्ट्रॉन्ग होंगे ना। तो दूसरी बात जो टेस्ट देने हैं, हम तो क्या करते थे, हम तीनों का फ्रेंड सर्किल था तो तीनों साथ में टेस्ट देते थे। उसमें क्या है पता भी लग जाता था भाई कौन कितना स्कोर कर रहा है। कहीं मान लो मार्क्स किसी के कम आ रहे हैं तो पूछते थे कि यार कम कैसे आ रहे हैं, कोई डाउट आया मान लो। और एक क्या है हर दो तीन दिन में रात में फ़ोन करते थे तो उसमें डाउट भी डिस्कस हो जाते थे कि भाई तेने क्या करा। अब उसमें क्या है कि एक जो मेन जो बात थी वो ये रहती थी कि जो डायरी मेंटेन करते थे हम, एक छोटी सी डायरी आती है दस बीस रुपए की। जैसे अब स्टूडेंट के साथ अपने साथ ये दिक्कत रहती है कि कितने घंटे पढ़े डेली, कोई कहता है आठ घंटे दस घंटे छः घंटे, तो टारगेट सेट करके पढ़ते थे। जैसे रात में सोने से पहले ही लिख लिया डायरी में कि भाई लोक देवता में ये पढ़ना है, कल्चर में ज्योग्राफी में ये स्थिति विस्तार इतना इतना, और टारगेट भी इतना बड़ा नहीं कि भाई हो ही नहीं पाए अगले दिन अपन से, नहीं तो फिर और डिप्रेस हो जाता है बंदा कि भाई कैसे क्या करें। उसके अकॉर्डिंग पढ़ते थे, मतलब टारगेट सेट करना है अपन को। घंटों से तो देखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि नॉर्मल सब छः सात घंटे भी अभी पढ़ रहा है ना इंसान, कोचिंग के अलावा बता रहा हूँ मैं आपको, तो अच्छी स्कोर कर सकता है मतलब। और रैंक का तो हमने देखो सोचा भी नहीं था, हम तो स्टार्टिंग से तो कोई भी पढ़ता है तो सिलेक्शन के लिए पढ़ता है, पर जब तैयारी इतनी मजबूत हो जाती है ना अपनी कि भाई टेस्ट में भी स्कोर हो रहा है तो अपने आप और कॉन्फिडेंस तो टेस्ट से ही आता है। देखो जितने ज़्यादा अपन टेस्ट देंगे ना, जितने ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं अपन, तो टेस्ट इस जो अपना जो कॉन्फिडेंस है, सेल्फ कॉन्फिडेंस उससे होता है। वो कोई गोली नहीं आती वही अपन खा लें उससे हो जाए। तो बस यही कहना चाहूँगा। तो मेरा स्टार्ट हुआ जैसे मेरी ग्रेजुएशन हो गई थी और उसी टाइम लॉकडाउन लग गया, तो पहले तो अपन अब उस टाइम तो समझ में नहीं आया क्या करे क्या नहीं करे, तो नोट्स बनाए पहले तो अच्छे वे में प्रॉपर नोट्स बनाने के बाद अब देखो दिक्कतें आती है अपने साथ, पर अपन को फोकस एक ही चीज़ पर रखना है। आपको मार्केट में सत्रह गाइड मिलेगी, पर वही चीज़ होती है ना कि एक गाइड को आप सत्रह बार पढ़ो, सत्रह गाइड को अपन एक बार पढ़ रहे हैं, तो वो डिफरेंस आ जाता है। फिर कोई यूँ भी कहते थे कि पटवारी का क्या है एग्जाम भी क्या है तीन बार किसका था, तो कोई यूँ कहते थे कि यार टाइम ही नहीं है, अब अपन क्या करते हैं कि प्रिंट आउट निकलवा लें किसी दोस्त के नोट्स के और वो पढ़ लेंगे अपन, पर हमारा वो नहीं रहा मतलब। हम मैंने कहा नो भले टाइम लग जाए पर नोट्स अपने हाथ से लिखे हुए ही वो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेंगे, तो उसका फ़ायदा भी मिला। और बाकी तो सर की अब तो सर ने ऑफलाइन भी अच्छा प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया, तो अब तो स्टूडेंट्स के लिए दिक्कत ही नहीं है। बाकी हमने तो टेस्ट सीरीज़ का भी सर सब भर भरपूर वो फ़ायदा उठाया और उसके लिए पूरी टीम को धन्यवाद और सर को भी धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। देखो यहाँ पर आप में से कई लोग हो सकता है बाद में जुड़े, लेकिन जो शुरू से जुड़े हैं, मैं टेस्ट सीरीज के बारे में बता देता हूँ। किसी भी एग्जाम के लिए मैं कोचिंग को फिर भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं मानता हूँ जितना टेस्ट प्रैक्टिस से आप मजबूत बनेंगे ना, उतना मजबूत आपको कोई नहीं बना सकता है। अगर आप किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन चाहते हैं ना, तो टेस्ट सीरीज को अपना एक अभिन्न अंग बना लो, अभिन्न हिस्सा बना लो कि उसके बिना तो आपको जाना ही नहीं है। यहाँ पर ये जो तीनों साथी बैठे हैं, इन्होंने इतनी टेस्ट प्रैक्टिस की है, लगभग लगभग 45 टेस्ट तो पटवारी से पहले हमने दिए, लगभग लगभग सारे के सारे टेस्ट मैं लगभग उनको उसी टाइम से पूरी टॉपर की लिस्ट में लगातार देखता भी रहता था, लगातार हर बार ये टॉपर की लिस्ट में आते थे और जब सिलेक्शन हुआ, सिलेक्शन लिस्ट आई तो उस लिस्ट में भी उसका नाम था। ठीक है, तो टेस्ट तो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टेस्ट मेक्स यू बेस्ट। अगर आपको बेस्ट बनना है तो सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है? टेस्ट है। ठीक है, अब इतने सभी हमारे साथी आए हैं। अब लास्ट में मैं यहाँ पर आ, हमारे एक साथी और हैं अंबालाल जी, उनको आमंत्रित करता हूँ। बड़े जोश से भरे रहते हैं और मैं मुझे पता है कि जब ये क्लास लेंगे तो वो जोश आपके अंदर भी ट्रांसफ़र होने वाला है। मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि अगर वो जोश आपके अंदर ट्रांसफ़र हो गया तो फिर उसी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वो जोश आपके अंदर दिखना चाहिए। तो सर एक बार आए और अपनी बात रखें।
Thank you so much sir. जय हिंद। एक छोटा सा सवाल है मेरा कि अजमेर के प्रधानमंत्री कौन है?
टेंशन का विषय। चलो छोड़ो, इसके बाद में बात करेंगे। मैं पढ़ाऊंगा आपको रीजनिंग। अब रीजनिंग क्या होती है, इसकी सबसे सही व्याख्या हम लोग समझते हैं। आज एक दिन है अंग्रेजों का बनाया हुआ है, फ्रेंडशिप डे है क्या आज? अब मैंने आपसे ये कहा कि आज आपकी क्लास खत्म होने के बाद हम और वो वहां जाएंगे। अब मैंने ये नहीं बताया हम और वो में कौन है, लेकिन आप समझ गए क्या? अरे समझे कि नहीं समझे? समझ गए, बस यही रीजनिंग है। समझ गए रीजनिंग क्या है? एक छोटा सा सवाल मैं आपको देता हूं। मैंने आपको सवाल दिया है, एक बहुत छोटा सा सवाल मैंने बोर्ड पे लिखा है, आप सबको दिख रहा होगा। आप मुझे बताएं इसमें ये जो क्वेश्चन मार्क लगा रखा है इसकी जगह क्या आएगा? अच्छा, बोलने की नहीं रखे, विद्या की कसम है अगर कोई बोला तो बिल्कुल नहीं बोलना। सोचे सोचे आप। छह कितने लोगों का आंसर आया? हाथ खड़ा करना एक बार। अब मैंने ये कहा ना, मैंने ये, अगर आपको कोई निजी जिंदगी में छोटा सा सवाल पूछता है कि बताओ एक दो तीन चार पांच इसके बाद क्या आएगा, तो आप फट से बता देते साहब छह आएगा। लेकिन मैंने ये बोर्ड पे लिख दिया, इसका मतलब ये टेंशन है। ये बिल्कुल वैसा ही सवाल है कि आप कोई एग्जाम दे रहे हो और कोई सवाल आपसे ऐसे बहुत मुश्किल सा सवाल था और आपसे झट से एक सेकंड में आंसर आ गया, तो आप खुद टेंशन में पड़ जाते हो कि यार इसमें कोई ना कोई गड़बड़ है, इतना जल्दी मेरे से नहीं आ सकता। ये सेम कहानी आपके साथ यहां है। अब आप मुझे बताएं इसके बाद आएगा क्या? एक बच्चे ने पूछा मेरे से, अच्छा बच्चे कुछ तो आते हैं सीखने के लिए, कुछ आते हैं टेस्ट लेने के लिए कि देखें इस मास्टर को आता कितना आगे। अब आप बताएं मुझे इसका आंसर क्या आना चाहिए? छह कितने लोगों का आएगा? बहुत इजी सवाल है ये। देखो कोई भी चीज तब तक मुश्किल नहीं होती, जैसे अगर कोई रूम है और वो बंद है बरसों से और उसके बाहर मैंने एक तख्ती लगा दी, अब तक उस रूम का कोई इंपॉर्टेंस नहीं था, लेकिन मैंने एक उसके बाहर तख्ती लगा दी कि इसके अंदर झांकना मना है। अब आपके लिए वो विशेष हो जाएगा। जो कुरापाती आदमी होंगे ना वो तो तख्ती को हटा के अंदर देख लेंगे, लेकिन जो शरीफ होंगे ये बिल्कुल ऐसे देखेंगे कि देखे कुछ दिख रहा है क्या। झांकना सब चाहते हैं उसके अंदर, लेकिन कुछ है जो व्यक्त कर देते हैं, कुछ है व्यक्त नहीं करते। इसका आंसर छह कितने लोग मानते हैं कि साहब छह होना चाहिए? हाथ खड़ो एक, हाथ खड़ा करो एक बार, ठीक है। इसके अलावा कोई आंसर? अरे इसके अलावा कोई आंसर किसी का भी आया हो आप भेज। एक तो आपके अंदर जो डर बैठा हुआ है ना, इसको बाहर निकालो आप। हाँ जी, तीन, तीन कैसे आया? एक तीन पांच, और इधर तीन कैसे आया आपका?
छह और तीन नौ। अच्छा, आपने इन सबको जोड़ दिया, देखो इन्होंने भी रीजनिंग लगाई, पांच तीन आठ और एक नौ और चार दो आठ छह और तीन नौ, इनके हिसाब से आंसर आ गया छह तीन। अच्छा, तीन कितने लोगों का आया कि साहब आपको लगता है, या नहीं भी आया हो तो आपको ऐसा लगता है कि साहब इन्होंने जो लॉजिक लगाया है वो सही है, ऐसा कितने लोगों को लगता है? ठीक है, आपको अंदर से फीलिंग आने लग जाएगी। रीजनिंग कोई पढ़ाने का सब्जेक्ट है ही नहीं, आपको अंदर से फीलिंग आनी चाहिए कि वास्तव में मैं पढ़ा क्या रहा हूं, मैं पढ़ क्या रहा हूं, खुद एहसास हो जाएगा एक टाइम के बाद। अभी तो नहीं है हम उस स्थिति में, कोई बात नहीं है। तीन आया चार से पांच बच्चों का, चार से पांच बच्चों का आंसर जो आया है वो आया है तीन। अच्छा ये बताएं आप, छह कितने लोगों का आया था? हाँ हाँ एक बार हाथ, एक दो पाँच पच्चीस उन्नीस इकतालीस छप्पन, ठीक है, छप्पन लोगों का आंसर आया छह। और इसके अलावा सात, सात कैसे आ सकता है? हाँ जी, तीन और एक, अच्छा, और चार और दो छह और एक सात, सात भी आ सकता है। सात कितने लोगों का आया भाई? एक दो तीन चार पाँच दस, ठीक है, चलो दस लोगों का। आप लोग सोच रहे होंगे सर इतना जल्दी गिन कैसे लेते हैं, तो ये प्रैक्टिस है, ठीक है ना। अब ना तो इसका आंसर तीन आएगा, ना इसका आंसर छह आएगा, ना इसका आंसर सात आएगा, इसका आंसर आएगा आर। अब ये आर कैसे आया? जिस बच्चे ने पूछा उसने कहा साहब आप डेली गाड़ी चलाते हैं और गाड़ी की जो गियर होता है उसमें आपने देखा नहीं कभी लिखा हुआ पहला गियर, दूसरा गियर, तीसरा, चौथा, पांचवा, और पांचवें के बाद में छठा नहीं आता, कौन सा आता है? रिवर्स आता है, ठीक है। तो एग्जाम में आपको ऐसे दुनिया भर के सवाल मिलेंगे, ऐसी रीजनिंग आपको बहुत पढ़ने को मिलेगी। यहां पर सब लोग अपनी अपनी स्टोरी सुना रहे थे। अभी ये पटवारी जी भी यहाँ बैठे हैं, मैं खुद भी पटवारी में सेलेक्टेड हूँ, हालांकि मैंने कभी बताया नहीं, होशियार तो मैं बचपन से हूँ, कभी घमंड नहीं किया इस बात का। तो पटवारी की बात चल रही थी, अपने गांव में पटवारी का बड़ा महत्व होता है, बहुत महत्व होता है। मतलब जैसे एक बार की कहीं कहानी भी है, आपने भी सुनी होगी कि कोई बच्चा गया और जाके बताया कि बाबूजी मैं आईएएस बन गया। तो उन्होंने कहा अरे क्या आरएएस बनाया तू, कोई ये कोई पटवारी अटवारी लग जाता। मतलब वहां पटवारी की भी बहुत इंपॉर्टेंस है। मैंने छोटा सा सवाल पूछा आपसे कि अलवर के पीएम कौन है? कौन है? एक बात बताइए, अजमेर के पीएम कौन है? मैंने आपसे छोटा सा सवाल पूछा था। इस देश के पीएम कौन है? अरे तो जो देश के पीएम है वही तो अजमेर के होंगे, वही मेरी ढाणी के होंगे, वही आपके ढाणी के होंगे।
लेकिन आप लोगों को मैंने ये सवाल पूछा तो आप अपने आप में इसके बारे में जितना नहीं सोचना था उतना ज्यादा सोच जाते हैं कि नहीं यार कुछ ना कुछ इसमें गड़बड़ जरूर है, सर ने ऐसे थोड़ी पूछ लिया हमसे। मतलब ये बिल्कुल वैसी स्थिति है कि आप कमरे में बैठे बैठे पढ़ रहे हैं और पिताजी या माताजी आए और पापा ने आके आपसे कहा बड़ा सीरियस होके, कह रहे तू दो मिनट मेरे से बात करना, तेरे से कोई जरूरी बात करनी है। आपको सारे कर्मकांड याद आ जाएंगे, कह रहे यार क्या गड़बड़ कर दिया आज, पापा को पता तो नहीं चल गया। ये स्थितियां हमारे साथ सबके साथ सामान्य है। मैं आपको बताऊं, हम सब जो लोग जो यहां बैठे हैं आज जैसे ये पटवारी बने और ये पटवारी बनते ही आपके लिए एकदम से अलग विशेष हो गए। ये स्थितियां सबके साथ है। सास भी कभी बहू थी, हम भी कोई बहुत ज्यादा दिन नहीं हुए कि उधर से उठ के इधर आ गए, लेकिन हमारा जो एक्सपीरियंस है वो आपके काम में आएगा, इसलिए हम आपको दो बातें बता रहे हैं। अलवर का पीएम हो गया। अब एक छोटी सी बात और पूछता हूं मैं आपसे। वैसे मुझे क्या है, मेरी इतनी याददाश्त तेज नहीं है और मुझे हाँ, क्या कहते हैं इसको, बहुत सी बातें आपको बतानी थी, इसलिए मैं लिख कर लाया। कोई ये मत सोचना कि टिप टिप के पढ़ा रहे हैं, ये टिप टिप के पढ़... भाई मेरा ये मानना है एग्जाम आपका क्लियर होना चाहिए। अब वहां कौन पूछने वाला है आपको? आपने कभी Constable से रास्ते में रोक के पूछा कि बताओ साहब पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है? या दस साल के लिए अगर आपने दस हजार रुपए दिए और पंद्रह परसेंट का चक्रवृद्धि ब्याज है तो बताओ तीन साल बाद सीआई और एसआई का अंतर क्या होगा? वो कहेगा तू दो मिनट रुक, मैं बताता हूं तेरे को अंतर क्या होता है। हम क्यों पढ़ते हैं ये? कभी हमने जाना इस चीज को? नहीं जाना, हमने कोशिश ही नहीं की। और पहली बात तो टाइम ही नहीं मिला, बहुत बिजी हम। आप मुझे बताओ कितने लोग हैं जो गांव से हैं? बहुत मस्ती के साथ और बहुत आनंद के साथ हम बहुत चीजों को सहज तरीके से जानेंगे। जिंदगी इतनी मुश्किल नहीं है जितने लोगों ने बना रखी है, ये बहुत ईजी है। जिस समय जो पल मिले उसको एंजॉय करना। आज यहां आए हो तो एक तो ये सोच के दुखी हो रहा है कि अरे यार एक घंटा हो गया और हमें कुछ नहीं मिला। अरे तो भाई मिलेगा क्या, तू घर पे बैठा था तब कुछ मिला, रात को सोए तब मिला, कुछ नहीं मिला। मिलेगा अब जब हम मेहनत करेंगे। तो गांव से कितने लोगों ने बताया? बहुत से लोग हैं गांव से। और शहर से जिनका प्रॉपर शहर में ही जन्म हुआ है, यहीं से हैं वो लोग, वो हाथ खड़ा करें, ठीक है। अच्छा, गांव और शहर में क्या फर्क होता है? हाँ हाँ, एक एक से मैं जानना चाहूंगा। देखो आज मैंने सर से रिक्वेस्ट भी की थी और ये भले आदमी है, मेरी बात मान भी जाते हैं। मैंने इनसे कहा कि सर मैं बच्चों के क्वेरीज जो हैं उनको शांत करूंगा, मैं खुद तो बोलता रहूंगा क्लास में भी खूब, लेकिन आपकी जिज्ञासाएं क्या है, आप आए किस लिए हो यहां? देखो अगर आदमी देवताओं के यहां जाता है ना तो वो कहता है, जैसे रामदेव जी की बात आ गई कि रामदेव जी के यहाँ जाना है या तेजा जी के जाना है, तो लोग कहते हैं अरे साहब कोई तेजा जी डोर खींच लेंगे तो चले जाएंगे, लेकिन पिक्चर देखने जाते हैं तब कौन आपके डोर खींचता भाई? तब कोई नहीं खींचता डोर। आपको यहां तक हमने बुलाया है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ आपकी इच्छा होगी। आप देवताओं के भी तभी जाते हैं जब आपकी इच्छा होती है, कोई डोर नहीं खींचता, ये डोर वोर है ही नहीं कोई, मैं आपको बता दूं। लेकिन आपकी इच्छा रात को नौ बजे भी किसी दोस्त ने फोन कर दिया कि पिक्चर देखने चलेंगे, अपन तुरंत निकल जाते हैं। लेकिन अगर कहे ना रामदेव जी के जाना है, अरे यार वो अगली बार देखेंगे, बाबा डोर खींचेगा अपने आप बुला लेगा। मतलब बाबा तो अपने आप बुलाएगा, सलमान खान आपको बुलाने आ रहा है घर पे।
ऐसी स्थितियां सबके साथ हैं। मैं पूछ रहा हूं आपसे कि गांव और शहर में क्या फर्क होता है? आप दिल खोल के बोलें। एक तो कोई भी बात देखो मन में नहीं रखनी आपको, ये बात आप ध्यान रखें। और आप सब अपने आप में एक यूनिक आइडेंटिटी है। आप हो सकता है इस भीड़ के लिए आप महत्वपूर्ण नहीं हो, लेकिन आप अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, अपने दोस्तों के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो। आप अपने आप में एक विशेषता रखते हैं। आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं आपको। एक छोटे से एग्जाम्पल से हमारी शुरुआत करते हैं। एक बार क्या हुआ, एक कोई राजस्थान का लड़का था, राजस्थानी होते हुए से होशियार है, मैं आपको बता दूं। एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैंने सुना, कहीं रिसर्च चल रही थी, तो उसमें यह था कि भाई इस दुनिया के लोग, इस दुनिया में जितने भी लोग हैं, शराब पीने के बाद अक्सर क्या करते हैं। तो जब डच लोगों पर रिसर्च की गई ना, उन पे यह पाया गया कि ये लोग शराब पीने के बाद जो है वो खाना खाने की तीव्र इच्छा होती है इनकी, तो ये खाना बहुत खाते हैं शराब पीने के बाद। फ्रांस के लोगों पर रिसर्च किया गया तो उनका पता चला कि ये अकेले में बैठ के रोना बहुत पसंद करते हैं शराब पीने के बाद। और रशियन लोगों पर रिसर्च की गई तो उनके बारे में जाना गया कि वो लोग जो हैं वो शराब पीकर झूमना, मस्ती में झूमना पसंद करते हैं। अब यही रिसर्च इंडिया के लोगों पे भी की गई कि भाई इंडिया के लोग क्या करते हैं शराब पी के। तो उसके बाद पता है निष्कर्ष क्या निकला, वो ज्ञान देते हैं। उनका जो भंडारा अंदर से भरा पड़ा है ना, वो आता है। वो इसलिए आता है क्योंकि हमारे यहां सामाजिक रूढ़िवादियां बहुत है, बहुत रूढ़िवादियां हैं। अरे आपने भाव आते देखे होंगे, भाव आते देखें, पितरों के भाव आते हैं, बाला भोमिया जी के आते हैं, तेजा जी के आते हैं, रामदेव जी के आते हैं, किसी में माता जी आ रही है, किसी में कोई भूत खेल रहा है। कभी ऐसा देखा है महात्मा गांधी का भाव आ गया, उसमें भगत सिंह का भाव आ गया, जनरल डायर को गोली मार दी, ऐसा सुना आपने कभी? तो आपने कभी इस पर रिसर्च किया कि ये जो भाव आते हैं ये देखो मैं जो है ना, मैं पढ़ लिख के नहीं आया कहीं से ये चीजें, मैं जो हमारे आसपास जो घटनाएं घटित होती है मैं उन तथ्यों पर बात करता हूं। क्लास में भी उन्हीं तथ्यों पर बात करूंगा। अभी मैं अपनी स्टोरी भी सुनाऊंगा कि मैं किस माहौल से निकल कर आ रहा हूं। ये सब लोग अपनी अपनी स्टोरी सुनाते हैं। आज मैंने सोचा थोड़ी बहुत अपनी भी बातें बता दी जाए बच्चों को। जनरली पर्सनल लाइफ कम शेयर करते हैं, लेकिन आज मौका है। इससे अगर दो बच्चे भी मेरी बात को सीख कर अगर नौकरी लग गए तो मैं मानूंगा मेरा जीवन धन्य है। तो हम बात कर रहे थे भाव की, तो ये भाव ऐसे ही क्यों आते हैं? एक बात बताओ, किसी में भगत सिंह का, महात्मा गांधी का, एपीजे अब्दुल कलाम का, इनके भाव तो नहीं आते किसी में? नहीं आते ना। तो ये सामाजिक रूढ़िवादियां हैं, इसलिए इंडिया का आदमी दारू पीने के बाद जो है वो सच बोलता है, बस यही कारण है इसके पीछे। अब मैंने आपसे एक छोटा सा सवाल पूछा, मन में कोई चीज नहीं रखनी। एक बार एक राजस्थान का बच्चा था, आपको मैं बताऊं बच्चे कितने इंटेलिजेंट होते हैं। राजस्थान का बच्चा था। अच्छा मुझे ये बता, एक छोटी सी जानकारी मैं आपसे चाहूंगा कि आप लोग किस विषय के बारे में जानना चाह रहे हैं?
किस विषय के बारे में आप जानने आए हैं आज? सबका मेरे ख्याल से एक ही उद्देश्य है कि हम नौकरी कैसे लगे, और नौकरी लगने के लिए अंदर से आना चाहिए कि नौकरी लगे। घर वाले कहते रहे कि तू नौकरी लग, नौकरी लग, उससे नौकरी नहीं लगा जाता, ये गलतफहमी है। हम आपको स्टार्ट कर देंगे, पेट्रोल आपको time to time petrol pump पे भरवाना पड़ेगा। अगर हमने घर वालों ने एक बार टंकी फुल करा के दे दी तो आप दस, बीस, सौ, दो सौ किलोमीटर चल लोगे, लेकिन उसके बाद अगर आपने उसमें पेट्रोल नहीं भरा तो वो गाड़ी वहीं रुक जाएगी। इस बात का आप ध्यान रखें। और बीच बीच में बहुत मुश्किलें आएंगे आपके पास, ऐसा भी नहीं है कि मुश्किलें नहीं आएंगी। जहां देखो इश्क के बीमार बैठे हैं, हजारों मर गए, लाखों तैयार बैठे हैं, और करके बर्बाद अपनी जिंदगी लड़कियों के पीछे, कहते हैं मौलवी साहब दुआ करो बेरोजगार बैठे हैं। तो हम बात कर रहे थे बच्चे इंटेलिजेंट होते हैं क्या? बच्चे बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बस उनको संवारने की जरूरत है। आप लोग खेती के बारे में जानते हैं, हम इस ये जो आ, मुद्दा है इस पर बाद में आएंगे। छोटा सा मैं पूछ लेता हूं, खेती के बारे में जानते हैं? कितने लोग जानते हैं खेती के बारे में? एक जो बीज होता है ना, उस बीज को जमीन में बोया जाता है। आप वो हो, आप बीज हो, लेकिन आपको पता है बीज को जमीन में डालने से पहले उसके लिए जमीन को तीन चार बार बोना भी पड़ता है, उसके बाद उसमें पानी भी दिया जाता है, उसमें खाद भी दिया जाता है। बहुत सी चीजें हैं जिनसे सूरज की रोशनी भी उसको प्रॉपर मिलनी चाहिए। जैसे अभी बरसात बहुत हो रही है तो आपने देखी होगी कि जो बाजरा है वो पीले पड़ गए, वो पड़ा क्या? तो अति भी नुकसानदायक होती है हर चीज की। ऐसा भी नहीं है कि आप शरीर को खोदो और आप पढ़ते रहो परमानेंट, वो भी नहीं। आप एक बीज हो, और अब तक अगर आप अंग्रेजी में कमजोर रहे हो तो ये आपकी कमजोरी नहीं है, या आपके टीचर्स की कमजोरी है, या आपके समाज की कमजोरी है, या आपके माता पिता की कमजोरी है। वो इसलिए है क्योंकि आपको अगर अच्छे स्कूल में दाखिला लिया जाता, दिया जाता अगर आपको, तो हो सकता है ये बीज जो है वो पनप सकता था। बीज में कभी कोई गड़बड़ नहीं होती। गड़बड़ किसमें होती है कि या तो उसको पानी ढंग से नहीं मिला, हो सकता है ज्यादा बरसात हो गई हो, या हो सकता है बुआई जुताई ठीक तरीके से नहीं हुई हो, वो हो आप लोग। और इस बीज को अब तक आपको पता नहीं हुआ है कि ए, मतलब आप कैसे रहे हैं कैसे नहीं रहे, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आगे का फ्यूचर जो है वो आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। मेरे कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो दसवीं में थर्ड डिवीजन बाई ग्रेस, ये बाई ग्रेस की जो फैसिलिटी है ना, ये मुझे लगता है कई बार हम जैसों के लिए ही दी गई है। थर्ड डिवीजन बाई ग्रेस पास हुए हैं, लेकिन आज सर्विस कर रहे हैं। आज उनको कोई नहीं पूछता कि भाई साहब आपके टेंथ में कितने परसेंट बने थे, कोई नहीं पूछने वाला। आप नौकरी लग गए, आपके सारे पाप धुल गए। जैसे ये नौकरी लगे, आपने इनको ये नहीं पूछा कि आपके टेंथ में कितने बने थे, बारहवीं में कितने बने थे। और मेरे ख्याल से इसी कैटेगरी में होंगे सेकंड, कितने परसेंटेज बने थे?
आप टॉप थे, आप अपवाद हो भाई, हम जैसे तो नहीं है। लेकिन मैं आपको बताऊं, कहीं की स्टोरी आपने सुनी होगी कि रिक्शे वाले का बेटा आईएएस बना, कचरा उठाने वाले का आईएएस बना। कई बार तो मुझे ये टेंशन होती है कि यार अपने पापा रिक्शा नहीं चलाते, कहीं इस वजह से तो सिलेक्ट नहीं हो रहे। तो समस्याएं सबके साथ होती है, ऐसा कोई आदमी नहीं है जिसके जीवन में समस्या नहीं है। तो आप बीज हो, उस बीज को अब तक फर्टिलाइज नहीं हुआ, इसको हम फर्टिलाइज करेंगे। चाइना में एक वृक्ष होता है बांस का, बैम्बू ट्री। आपने कभी नहीं सुना हो तो मैं बहुत यूनिक जानकारी बताता हूं जो आपने आज तक अपनी जिंदगी में नहीं सुनी होगी। उस बांस के पौधे की एक बहुत खास बात है, उसको आज आपने जमीन में उगाया, आपके यहाँ सरसों, बाजरा, ज्वार, मूंग, मूंगफली, तिल जो भी होते हैं अपने यहाँ, उनकी एक खास बात होती है कि 3 से 4 दिन में वो उग जाते हैं। अपने बड़े बुजुर्ग देखने जाते हैं, देखकर आ जाते हैं। वो चाइना का जो बैम्बू ट्री है वो उसको आज आपने लगाया, वो 3 दिन में नहीं उगेगा, 10 दिन में भी नहीं फर्टिलाइज होगा, वो 15 दिन बीत जाएंगे, 1 महीना बीत जाएगा। आप एक बात तो कितना इंतजार करोगे? यह है हम जैसों के लिए जो इंतजार करते हैं। कितना इंतजार करोगे आप? एक दिन इंतजार कर लिया, 2 दिन कर लिया, महीने भर कर लिया, 2 महीने कर लिया, 4 महीने कर लिया, 6 महीने कर लिया, फिर भी नहीं होगा वो, उसको पानी भी दे रहा है वो बराबर। 1 साल कर लिया, 1.5 साल कर लिया, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल में वो फर्टिलाइज होता है। आप देख लेना, गूगल पे देख लेना, यूट्यूब पे देख लेना, चाइनीज बैम्बू ट्री 5 साल में फर्टिलाइज होता है वो, और 2 महीने में 90 फीट चला जाता है। यानी किसी बच्चे ने 5 साल तक तैयारी की, तब तक उसकी जिंदगी बिल्कुल नीरस थी, लेकिन जैसे ही वो नौकरी लगा उसके बाद उसके रिश्ते आना, रिश्ते में पहले तो छोरी नहीं दे रहे थे, अब लाडी और गाड़ी दोनों दे रहे हैं। ये स्थितियां आपके साथ होंगी। तो आप वो पौधा हो, वो वृक्ष हो, वो बीज हो आप, उसको हमें फर्टिलाइज करना है। अब मैं पूछ रहा हूं आपसे, अच्छा उस बात पे भी बाद में आते हैं, मैं एक तो बातें इतनी सारी है कि वो मिक्स हो जाती है कि किसको कौन सी बात बताई जाए, हर चीज इंपॉर्टेंट है अपने लिए। एक गांव का आदमी था, राजस्थानी बच्चा था, तो कोई गुजरात के टीचर आए यहाँ और उन्होंने आके कहा, 5-10 साल रह गए वो यहाँ, 10 साल रहने के बाद उन्होंने कहा कि भाई तुम्हारी जो राजस्थानी लैंग्वेज है ना, अब तुम कहीं नहीं लगते हमारे, राजस्थानी लैंग्वेज जो है अब मैं पूरी तरह सीख गया। वैसे मैं आपको बताऊं, एक सीताराम लालस थे जिन्होंने राजस्थान का वो लिखा था व्याकरण, और उनको एक पार्ट लिखने में ही बहुत साल बीत गए, अभी एक ही पार्ट लिखा गया उसको। राजस्थानी भाषा बड़ी कमाल की है, यहाँ एक ही चीज के कई पर्याय हैं। जैसे लाठी है, लाठी को अगर मान लो भैंसों में लेकर जा रहे हैं तो डांग, कोई लड़ाई हो रही है तो लठ, पतंगी, बलिंडा, दुनिया भर की चीजें हैं, आप लोग तो जानते भी नहीं हैं। और यही लकड़ी जो है वो जब चूल्हे में काम में ली जाती है तो इसी को बलिता बोलते हैं। तो लकड़ी के बहुत सारे रूप हैं। अरे भाई जो इंग्लिश है उसमें तो एक ही शब्द है सर। अभी जैसे नरेंद्र जी के लिए यूज किया जाए सर, पदम जी के लिए यूज किया जाए सर, पदम जी सर, लेकिन हिंदी में ऐसा नहीं है। हिंदी में तो आइए, श्रीमान जी, मालिक, अरे हुक्म, बहुत सारे शब्द हैं। तो उन टीचर ने कहा कि मुझे अब जो है वो राजस्थानी बहुत बेहतरीन तरीके से आने लग गई।
गुरु बच्चे ने कहा कि गुरुजी इतने दिन हो गए हमें राजस्थानी पढ़ते हुए, आज तक हमें नहीं आई, हम जहाँ यहाँ पैदा हुए हैं और आपको कहाँ से आ गई? बोले नहीं नहीं मेरे को पूरी आ गई, आप पूछ लो चाहे। बोले गुरुजी रहने दो यार, कोई मतलब नहीं है इसका। मैं बता रहा हूँ बच्चे होशियार होते हैं, टीचर होशियार होते हैं। हर मायने में बच्चे भी होशियार नहीं होते, हर मायने में टीचर भी होशियार नहीं होता, लेकिन बच्चे ज्यादा इंटेलिजेंट होते हैं। भाई मैं अपने आप से आपको इंटेलिजेंट ज्यादा मानता हूं, क्योंकि आपको पढ़नी पड़ेगी तो पांच चीजें पढ़नी पड़ेगी। आपको एक सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है, आपको पांच से छह सब्जेक्ट पढ़ना है और पूरे सब्जेक्ट उसी तरीके से पढ़ना है जैसे किसी जैसे मैथ को पढ़ रहा है उसी तरीके से रीजनिंग को पढ़ना होगा, उसी तरीके से हिस्ट्री, उसी तरीके से ज्योग्राफी, तब जाके आप नौकरी लगोगे। मैं हूं, मैं एक चीज का स्पेशलिस्ट हूं कि साहब मान लो मैं आपको रीजनिंग पढ़ाऊंगा तो मुझे सिर्फ रीजनिंग आती है। अब मैंने रीजनिंग का कोई सवाल पूछा और आपको नहीं आया तो इसमें चिंता वाली कोई बात नहीं है। हो सकता है हजार चीजें हैं उनमें से एक अपने को नहीं आए। और एक ये भी आपके मन में डाउट रहता है कि हम तो साहब शुरू से ही कमजोर है, हमारे साथ क्या होगा, ये होगा, वो होगा, दुनिया भर की चीजें। तो आपको सौ में से सौ भी नहीं लाने एग्जाम में, सत्तर से पिचहत्तर परसेंट में सिलेक्शन हो जाता है। तो क्या चीजें छोड़नी है, क्या चीजें पढ़नी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो वो जो बच्चा था उसने कहा जी गुरुजी रहने दो, आप हार जाओगे, कोई मतलब नहीं है इस चीज का। बोले यार तू तो पाँच पाँच सौ की शर्त लगा, देखा जाएगा जो होगा। अजी गुरुजी हार जाओगे मान जाओ। नहीं नहीं लगा शर्त, ठीक है लगा ली। अब सुबह सुबह की बात थी कि सुबह सुबह गुरुजी जंगल गए, आप पानी पी लो, हंसी आएगी जोरदार। सुबह सुबह गुरुजी जंगल गए और जैसे ही वो आए, आते ही बच्चे ने कहा गुरुजी कहाँ जाके आए? बोले अरे यार जंगल जाके आया। बोले दिया है बछेड़। टीचर ने सोचा भाई हो सकता है अपने गुजराती में तो नहीं बोलते इसको, लेकिन हो सकता है जंगल जाकर आते हैं उसको बछेड़ बोलते होंगे। बोले हाँ दिया है बछेड़, ठीक है बात खत्म। थोड़ा आगे चले, उसी दिन शाम को मेस में जहां वो हॉस्टल में रहते थे वहां बहुत अच्छा खाना बना और खीर बनी भाई साहब जोरदार। तो वो बच्चा फिर आया पास में, गुरुजी क्या कर रहे हो? बोले यार खाना खा रहा हूं। बोले क्या बनाया आज? बोले खीर। फिर देखो कहीं हो दो बछेड़। गुरुजी ने सोचा जंगल जाके आए वो भी बछेड़, अपन खाना खा रहे हैं खीर में ये भी बछेड़, ये क्या प्रॉब्लम है? बोले हाँ हाँ दे रहा हूं, ठीक है। दो केस हो गए। अब तीसरा केस, गुरुजी जो उनका जो कॉलेज कैंपस था उसमें वो लोग रस्साकसी का खेल चल रहा था, मतलब इस साइड टीचर्स लगे हुए थे और इस साइड बच्चे लगे हुए थे और एक दूसरे से खींच रहे थे। वो बच्चा फिर आया नजदीक, गुरुजी क्या कर रहे हो? बोले यार ये गेम चल रहा है, हमें हारना नहीं है। तो बोले गुरुजी देखो कहीं हो दो बछीड़। गुरुजी ने सोचा यार खीर खाई वो भी बछीड़, अपने जंगल जाके आए वो भी बछीड़, और ये भी बछीड़। राजस्थानी भाषा है तो कमाल की, राजस्थान के लोग भी कमाल के होते हैं। एक बार आप अपने लिए भी तालियां बजा सकते हैं। कई लोग ताली नहीं बजाते। एक मिनट, आप एक बात बताओ, किसी शादी ब्याह में क्यों जाते हो? कोई मर जाता है तो क्यों जाते हो? इसीलिए ना कि कोई अगर जैसे मैं अगर किसी के नहीं गया तो मेरे कौन आएगा, इसीलिए जाते हो ना। अब अगर आप दूसरे के लिए ताली नहीं बजा रहे तो फिर आपके लिए कौन बजाएगा? कभी ऐसा मौका आ गया, एक बार जोरदार तालियां बजाएं आप।
ठीक है, तो रस्साकशी का खेल चल रहा था। अब दोनों साइड दीवारें थी, एक साइड बच्चे लगे हुए हैं, एक साइड टीचर लगे हुए हैं, बड़ा तगड़ा माहौल बना हुआ है। अब वो रस्सी जो थी वो थोड़ी कमजोर थी, वो टूट गई। गुरुजी इधर दीवार के जो है गुरुजी का लगे सर फूट गया। वो आया, क्या हुआ सर? अरे बोले यार ये गलत हो गया, ये रस्सी जो है वो टूट गई। तो क्या हुआ? बोले यार इस दीवार के लग गई। बोले खा लिया बचेड़। गुरुजी ने कहा दादा मैं तेरे से हार गया, तू ये पकड़ पांच सौ रुपए। बात सुनना अभी मजा बाकी है। उसने कहा मैं तेरे से हार गया, ये पकड़ पांच सौ रुपए। बोले गुरुजी मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप राजस्थानियों से नहीं भिड़ सकते, हम बड़े कमाल के आदमी हैं, खाली पांच सौ रुपए की बचेड़। तो आप होशियार हैं, आप बहुत होशियार हैं, लेकिन आपको पता ही नहीं चलता एक्चुअल में कि हम हैं क्या। आपने ये जानने की कोशिश ही नहीं की कभी। आप भीड़ में रखकर फिर अपने आप को देखते हैं, नहीं, आप अपने अकेले रूम में बंद करके फिर देखें कि हम हैं क्या। मैं आपको मेरे बारे में बताऊं कि मैं किस परिवेश से बिलोंग करता हूं। आप में से ज्यादातर को अपनी हिस्ट्री याद आ जाएगी कि मास्टर जी भी अपने जैसे ही है। हम जब जिस परिवेश में पले बड़े हैं, 2017 तक हम भी भेड़ बकरियां रखते थे। वो कल एक सर का वीडियो आया था तो वो मैं देख रहा था। हमारे यहाँ भी भेड़ बकरियां थी और जिस दिन छुट्टी होती थी उस दिन हम भी जाया करते थे, मैं भी चराया करता था छुट्टी के दिन। और आठवीं नौवीं तक सरकारी में स्कूल में पढ़े लिखे हैं, कोई ज़्यादा, जिसमें ये शुरुआत में जो पोषाहार वितरण चालू किया गया था ना, हमें गुरुजी सुबह दस बजे मुर्गा बनाते थे। आजकल तो बंद हो गई ये प्रथाएं। सुबह दस बजे मुर्गा बनाते थे, बीच में खेल घंटी, आजकल तो इंटरवेल हो गया, वो खेल घंटी हुआ करती थी हमारे जमाने में, जिसमें हम खेलते थे। इंटरवेल में खेलते नहीं है, हमारे जमाने में इंटरवेल नहीं हुआ करती थी, खेल घंटी हुआ करती थी। उस खेल घंटी में पोषाहार मिलता था। तो हमारे टाइम पे तो घूघरी चालू हुई थी शुरू में। जानते हो घूघरी क्या होती है? घूघरी कई लोग जो है वो नहीं जानते। घूघरी गेहूं को जो है वो उबालकर बनाई जाती है और उसमें चीनी मिलाकर फिर खाया जाता है। तो घूघरी मिलती थी, हम घूघरी जम के खाते थे। भाई अगर शरीर पे मार झेलनी है तो कम से कम खाना तो पड़ेगा, शरीर खराब नहीं होना चाहिए। खूब खाते हैं, फिर गुरुजी घूघरी खाने के बाद फिर मुर्गा बना देते, फिर हम उसी स्थिति में आ जाते। हमने ऐसा दौर देखा है कि अगर छह बच्चे हैं घर में तो सबके लिए एक ही थान में से कपड़ा कटता था। कटता था क्या? नहीं देखा? कितने लोगों ने देखा है ये दौर? बहुत से हैं देखो अपने में से। यानी आप और हम एक जैसे हैं। मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि मैं कोई अलग प्रदेश से नहीं आया या कहीं कोई उड़ के आया हूं कहीं दूर से। मतलब छह भाई बहन है तो सबके लिए एक ही थान में से कपड़ा कटता था और उसी में से जो है वो मतलब उसी को पहन के हम शादी में जाया करते थे। तो छह लोग अगर एक साथ दिखते थे तो ये लगता था एक ही परिवार के हैं।
आप लोगों को भी 15 अगस्त से पहले वाले दिन 15 अगस्त का बहुत उमंग रहती थी, बहुत उत्साह रहता था। मेले में पांच रुपए की घड़ी पहन के जो उत्साह उमंग जो मजा आता था ना, वो टिमटिमी घड़ी नहीं आती। मेले में पांच रुपए का चश्मा पहनते थे, पांच रुपए की घड़ी पहनते थे और अपने आप को राजा समझते थे। आज दस हजार का चश्मा लगाते हैं, बीस हजार की घड़ी पहनते हैं, लेकिन फिर भी वो फीलिंग नहीं आती जो उस टाइम आती थी। तो हम सब उसी दौर से गुजरे। अब हम बात कर रहे थे कि हाँ, एक तो ये हो गया कि साहब कपड़े पहनकर जाते थे हम लोग। पंद्रह अगस्त से पहले वाले दिन क्या होता था आपको पता है? तो हमें ये कहा जाता था कि विदाउट यूनिफॉर्म आ जाना, विदाउट ड्रेस बुलाते थे ना। कितने लोग पंद्रह अगस्त से पहले चौदह अगस्त को विदाउट ड्रेस जाते थे स्कूल? अब यहां भी रीजनिंग नहीं लगाई आपने। मैंने दो बातें बोली, एक बोली विदाउट यूनिफॉर्म, एक बोली विदाउट ड्रेस। विदाउट यूनिफॉर्म मतलब होता है यूनिफॉर्म पहन के नहीं जाना, दूसरी यूनिफॉर्म। विदाउट ड्रेस, खैर कोई बात नहीं, रीजनिंग अभी आपकी बहुत कमजोर है, मैं सिखाऊंगा आपको, उस पर हम बाद में आएंगे। मैंने कहा आपसे कि मैं वो बातें करूंगा जो प्रैक्टिकल है, जो वर्तमान में जीवन में हमारे साथ हो चुके। हमें गांव का कोई भी बुजुर्ग जो है वो आसाब कर जाता था। अगर हम रास्ते में मिल गए और उस बुजुर्ग का मूड खराब है तो वो हमें कूट लिया करता था। ये जो शब्द आते हैं ना, इंग्लिश में एक ही शब्द आता है, बीट, यानी पीटना। हमारे यहाँ पीटना, कूटना, मारना, बहुत तरीके के शब्द हैं, ये हमारे लिए ही बने क्योंकि बुजुर्ग हमें रास्ते में पीट लेते थे। और हमारी मजबूरियां देखो आप कि घर पे आके और नहीं बता सकते कि पापा उन्होंने कूट दिया हमें। अच्छा, बात पापा की रही, हम तो ऐसे माहौल से आए हैं कि जहां पापा को भी पापा नहीं कहते थे, भाइयों, काको, दादो नहीं कहते। अरे आज भी आप में से कई होंगे जो पापा को पापा नहीं बोलते, क्योंकि जो दूसरे लोग बोलते थे वही हम बोल देते थे। अच्छा, कसम भी खाई जाती है तो हिंदी में तो बड़ी अच्छे तरीके से खाई जाती है, मम्मी की कसम, पापा की कसम। अंग्रेजी वाले बच्चे अलग से खाते हैं, टेनिस होता है ना। हमारे यहाँ ऐसे नहीं होता, हमारे होता है बाप का रे, भाई जीजी का रे। ये स्थिति थी हमारी जिस दौर में हम पढ़ते थे, उस दौर से निकल के हम यहां तक आए हैं। ऐसा नहीं है कि सबकी जिंदगी संघर्षपूर्ण है, ऐसा कोई नहीं है जिसकी जिंदगी में संघर्ष नहीं है। किसी के अलग तरीके का दुख होता है, किसी के अलग तरीके का दुख होता है। यहां अगर इस गली में एक हॉस्पिटल भी है, एक कोचिंग सेंटर भी है और एक मान लो न्यायालय भी है, तो यहां जो आदमी अंदर एंट्री करेगा वो न जाने किस पर्पज से आया है, उसके कई प्रयोजन हो सकते हैं। आप भी यहां तक पहुंचे हो, किसी के मान लीजिए अभी बच्चे भी होंगे, तो बच्चे आपके बच्चे हो चुके हैं, आप तैयारी कर रहे हो, बहुत संघर्षपूर्ण जीवन रहता है ये। हम ऐसे माहौल से आए हैं कि यहाँ आजकल जो सिटी में मैं देखता हूँ बच्चों को, हमारे बच्चों की भी स्थिति यही है कि मान लो पलंग पे बैठा है, मम्मी मना करेगी तीन बार, नो बेटा, नहीं बेटा गिर जाओगे ना, ऐसे सुने होंगे आपने, बहुत प्रेम से कहते हैं, हमारे वाले नहीं कहते।
ये कहते हैं अरे नहीं बेटा मना किया ना, नहीं जाना ना यहाँ, फिर वो गिर जाता है बच्चा। अगर वो गिर जाता है तो उसे बड़ा प्रेम से उठाते हैं, ओ बेटा मैंने मना किया था ना, नहीं करना था ना ऐसा। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। हमारे वाले कैसे कहते हैं, पलंग पे बच्चा बैठा है, एक बार उसको मना किया, कह रहा नहीं मान जा, नहीं माना। दूसरी बार कह रहा मान जा गिर जाएगा, नहीं माना। तीसरी बार बच्चा गिर गया तो गिर, गिरे हुए बच्चे को दो तो चांटे मारते थे और फिर कहते थे तेरे को मना किया था तीन बार, अब बता कहां कहां लगी। ये स्थितियां थी हमारी और ये वर्तमान में ग्रामीण परिवेश में है, तो ये समस्याएं भी कम नहीं है। लेकिन हम सौभाग्यशाली हैं कि हमें आपके एरिया में, इस अजमेर में, मैं देखो कोचिंग की बड़ाई करने आया ही नहीं हूं। मैंने आपको पहले भी कहा था कि कोचिंग में अगर काबिलियत होगी तो आप खुद अपने आप चल कर आओगे, आपको यहां डोर खींचने की जरूरत नहीं है। और आप यहां जो डेमो ले रहे हो, अब एक बात बताओ, मैं आपसे एक छोटी सी बात पूछता हूं कि तंजानिया के उपराष्ट्रपति कौन है? तंजानिया के उपराष्ट्रपति कौन है? कितने लोगों को पता है? एक को भी नहीं पता। अब मैंने कहा कि मोलाराम विश्नोई है, आप मानोगे मेरी बात? क्योंकि ये आपको आता ही नहीं है। तो डेमो क्या होता है? डेमो मतलब होता है कि आप जिस चीज को जानते हैं अगर उसके बारे में सामने वाला आपको बताए, और अगर आप कुछ जानते हैं तो उसमें कमियां निकाल पाएंगे। डेमो ये नहीं होता कि आप तीन दिन में हमारे जो टीचर्स हैं, हमारी जो फैकल्टीज हैं, उनसे ये सीख कर चले जाओगे। हाँ, डेमो में आपको देखनी है तो नीयत देखो कि इस आदमी की नीयत कितनी साफ है, क्योंकि वो तैरते तैरते डूब गए जिन्हें खुद पर गुमान था, और वो डूबते डूबते तैर गए जिन पर वो मेहरबान था। तो आपको नीयत देखनी है कि इनका इंटेंशन क्या है। क्या ये केवल पैसा कमाने के लिए यहां बैठे हैं क्या? देखो, पैसा कमाना सबका उद्देश्य है। आप किस लिए आए हो यहां? आपका आगे पीछे एम जो है वो है पैसा कमाना। पैसा तो जो Quality Education है वो ऑनलाइन से भी इतना कमा रहे हैं, कोई भी इसको साथ लेकर नहीं जाता है। पैसा कोई ऐसी चीज नहीं है, पैसा स्थायी नहीं है, कोई साथ लेकर नहीं जाता है इसको। लेकिन हाँ, जीवन यापन के लिए जरूरतें होती है। एक बात बताऊं, मैं गरीब पैदा हो गया, कोई टेंशन नहीं थी। मैं ऐसे माहौल में पला बड़ा जहां जो है बहुत मुश्किलें थी कि भाई हम पर जो बीती है वो सुन नहीं पाओगे, और छोटा सा दिल रखते हो रोने लग जाओगे, इसलिए मैं बता नहीं रहा पूरी बात। तो आप नीयत देखो तीन दिन में कि इनकी नीयत क्या है, क्या इनका इंटेंशन है, किस उद्देश्य से। और ऐसा भी नहीं है कि ये आज आए हैं, नए नए खिलाड़ी हैं, आप बहुत टाइम से इनको सुन रहे हो, पढ़ रहे हो। और देखो, कोई भी चीज जो पुरानी हो जाती है उसके बाद इसमें नवाचार जो है वो बहुत जरूरी है। ऑनलाइन और ऑफलाइन में क्या अंतर है, क्या जरूरत पड़ गई ऑफलाइन की, कितने लोग आप में से बता सकते हैं? एक सवाल मेरा बाकी है, आप पूछना मेरे से कि गांव और शहर में क्या फर्क है, क्या जरूरत पड़ गई ऑनलाइन ऑफलाइन की, कि साहब ऑनलाइन चल रहा था वही ठीक था।
कितने लोग बताएंगे? हाँ जी, देखो आपको दिल खोल के विचार रखना है, टाइम की कोई बाउंडेशन नहीं है। अभी कचौरी समोसा भी आपके लिए मंगवा देंगे, इतना सा खा के आप चल सकते हो। और मैं आपको बताऊं, आज तो फ्रेंडशिप डे है, दोस्त ने कहा उन्होंने कि सुबह सुबह जल्दी चलना है और आप निकल गए, और मान लो रास्ते में आपने देखा कि अरे यार पापा ने देख लिया मुझे, तो आपकी भूख प्यास नींद सब कुछ गायब हो जाएगा। तो ये आपकी स्टेज ऑफ माइंड है। भूख प्यास एक जगह बैठे रहना, ये स्थिरता आपकी खूबी है ये, और आपके अंदर ही है। पिक्चर देखते हो तीन घंटे आदमी अगर कोई बीच वाला दूसरा बोल देना अरे रुक यार थोड़ी देर देख तो सही, इंपॉर्टेंट सीन चल रहा है, यानी उस टाइम जो है डिस्टर्बेंस बर्दाश्त नहीं है। हाँ जी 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 बे, जी बहुत बढ़िया, थैंक यू। तालियां बजा दिया करो। एक तो एक तो तालियां बजाने के लिए इंतजार मत किया करो, इससे आपके साथी को मोटिवेशन मिलता है। मेरे को बोलते हुए सुनकर देख के आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार हम भी इधर जाएं और हम भी बोल सकते हैं, हमें भी है काबिलियत, हम क्यों नहीं बोल सकते। लेकिन आपका ये जो साथी जो है वो उत्साह नहीं बढ़ाते, इस चक्कर में आप रुक जाते हो। अरे छोटा बच्चा जब गिर जाता है ना नीचे, तो उसको अपन ये नहीं कहते चांटा मार के कि पागल है तो गिर गया, उसको कहते हैं अरे देख बेटा चींटी मर गई, चींटी चाहे दूर दूर तक नहीं हो, लेकिन हम ये कहते हैं ना, यानी छोटा बच्चा भी हौसले से अफजाई करने से उसमें भी एनर्जी आती है। और कौन बताएगा ऑनलाइन और ऑफलाइन की क्या जरूरत पड़ी? हाँ जी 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 जी, वेरी गुड, सही बात बताई है इन्होंने, सीख तो गए आप। हाँ जी, बहुत बढ़िया बात, बहुत अच्छी बात कही उन्होंने। और कोई अपने विचार व्यक्त करना चाहे? देखो काबिलियत सब में है और हर कोई बोल सकता है, सारे के सारे बालाजी हो आप, लेकिन आपको स्थितियां पता नहीं है, अपनी जो ताकत है वो पता नहीं है। मैंने एग्जाम्पल भी बालाजी का दिया, एपीजे अब्दुल कलाम का और भगत सिंह का नहीं दिया, क्योंकि बालाजी हमारे ढाणी ढाणी में है। कहीं तो सुबह सुबह बालाजी को ढोक देकर फिर आए हैं कि बालाजी देखें आज पहला दिन है कोचिंग का, नौकरी लगा दें। तो देवता आपके कोई ऊपरी करते हो, अगर इसको आप मानते हो, शायद ऐसा हो सकता है, उस पर हम नहीं जाना चाहते, उसमें आपकी हेल्प कर सकते हैं। बाकी अगर ये सोचो ना कि अगर ये देवता ही आपको नौकरी लगा देंगे, बहुत बड़ी गलतफहमी में जी रहे हो, बहुत बड़ी गल, गलतफहमी में जी रहे हो आप। जिंदगी में सब कुछ पाल लेना, भैंस पालना, गधा पालना, गाय पालना, लेकिन गलतफहमी मत पालना, ये सबसे दुखदाई चीज होती है। तो अगर ऐसा होता तो जिनमें भी भाव आते हैं उनके सबके छोरे नौकरी लग गए होते। एक बात बताओ आप, जबकि आप देखना जिनमें भाव आते हैं ना उनकी घर की स्थितियां अपेक्षाकृत कमजोर मिलेगी बजाय दूसरों से, क्योंकि अति हर चीज की खराब होती है।
आप सोच रहे होंगे साहब आप तो नास्तिक हो कि ये है, नहीं मैं मानता हूं ऊपर वाले को, लेकिन मैं यार मेरा ये मानना है कि ऊपर वाला मेरे अंदर है, मेरे अंदर तेजाजी है। अगर तेजाजी नहीं होते तो मैं बोल कैसे पाता? एक बात बताओ, अरे कुछ ना कुछ ऐसी अदृश्य शक्ति तो है ना मेरे अंदर जिसकी वजह से मैं जीवित हूं। तो परमात्मा मेरे अंदर बैठे हैं और मुझे उसको जानना है कि ये परमात्मा बाहर कैसे आए, मेरे अंदर क्या शक्तियां हैं, आपने यही नहीं पहचानी। ऑनलाइन और ऑफलाइन का अंतर एक बड़े प्यार भरे लहजे से मैं आपको समझाता हूं। आज तक आपने किसी कभी ऐसा अखबार में पढ़ा या कभी न्यूज में सुना कि कैटरीना कैफ को देखकर किसी ने आत्महत्या कर ली, उसको कैटरीना कैफ नहीं मिली इसलिए मर गया वो? नहीं सुना। जबकि आपने ये सुना होगा कि गांव में रामपुली और रामफूल में प्रेम प्रसंग था और रामपुली के चक्कर में रामफूल मर गया, ये तो सुना होगा ना। यानी आप जिस चीज को साक्षात देखते हैं उसके प्रति आपका आकर्षण ज्यादा होता है बजाय बिना देखे। आप मुझे फोटो में देखते तो हो सकता है इतना आकर्षित आप नहीं होते, लेकिन अगर आप मुझे फेस टू फेस देख रहे हैं, आपके सारे जो हैं वो बॉडी के सारे पार्ट जो हैं वो एक्टिव है अभी। ऑफलाइन ऑनलाइन जो होता है, ऑनलाइन में क्या होता है, बीच में अगर किसी दोस्त का मैसेज भी आ गया व्हाट्सएप का तो उसको खोल के हम पहले क्लास छोड़ देते हैं और वो पढ़ने लग जाते हैं। यूट्यूब पे देख लेने लगे हम Quality Education, और इसके बाद में देखने लग जाते हैं जो भी कोई नया गाना आया, मान लो हनी सिंह को देखने लग जाते हैं। ऐसी स्थितियां होती है, सबके साथ होती है। अगर मैं ये कहूं कि आप अपने विचारों पर पाबंदियां लगा दो तो ऐसा मैं नहीं कहता आपको, आप लगा ही नहीं सकते। जिस चीज के बारे में आप जितना सोचना बंद करेंगे वो उतनी ज्यादा आएगी आपके, ये फैक्ट है। एक संत हुए दिल्ली में नसरुद्दीन, मैं लेकर तो बहुत कुछ आया था कि आपको बोल ये देख देख कर फिर सुनाऊंगा, लेकिन आपकी बातों से जो है वो प्रोग्राम ऐसे ही चल रहा है आगे। एक संत हुए नसरुद्दीन दिल्ली में, एक बार वो फकीर थे तो उनको कहीं जाना था अपने दोस्त के यहाँ, तो दोस्त आया, एक उनका कोई पुराना मित्र आ गया, फकीरों के फकीर ही दोस्त होते हैं। अरे भाई आप जो है आपका दोस्त भी ऐसा होगा जिसके पास आपको पता है कि इसके पास पाँच सौ रुपये भी नहीं होंगे। दोस्त पे बात आई है तो एक जीवन में ऐसा दोस्त हमेशा पाल के रखा करो जिसको आप सारे कर्म भले ही मत बताओ लेकिन कांड जरूर बताओ कि आज मैं ये करके आ गया भाई, अब इसको संभाल लेना। और वो दोस्त की क्या खूबी होनी चाहिए बताऊं आपको, वो दोस्त ऐसा होना चाहिए कि अगर आपके पिताजी के या माताजी के सामने वो बैठे ना तो ऐसा लगे कि यार इस दुनिया का सबसे शरीफ आदमी ये है, और अपने को मन ही मन गुस्सा आ रहा है कि देखो इसको इतना हरामी है ये यार, मम्मी पापा के सामने कैसे बिहेव कर रहा है। ऐसा दोस्त होना चाहिए, ये एक अच्छे दोस्त की काबिलियत होनी चाहिए। नेगेटिव आदमियों से आप हमेशा दूर रहो। क्यों रहो? एक अस्पताल था, उस अस्पताल के बाहर एक दिन जब गया कोई आदमी तो उसके बाहर लिखा हुआ था कि एक आदमी को बिच्छू ने काट लिया और वो तीन दिन में ठीक हो गया। दूसरे दिन वो गया तो उसके सामने लिखा हुआ था कि एक आदमी को सांप ने काट लिया, वो आदमी सात दिन में ठीक हो गया। तीसरे दिन जब वो गया तो उसने देखा कि वहां एक आदमी को कुत्ते ने काट लिया और वो चौदह दिन में ठीक हो गया। उसके बाद जब वो गया तो उसने पढ़ा कि एक आदमी को आदमी ने काट लिया, वो आज तक बेहोश है।
तो आदमी जो है नेगेटिव आदमी आपको नहीं पालना, आपको पालने हैं पॉजिटिव आदमी, कि पॉजिटिव एनर्जी दे अपने को। अपन कितना ही गलत काम करके आ जाए या अपने से कोई गलती हो जाए, एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हुआ, लेकिन ऐसे पॉजिटिव लोगों की एक टीम चाहिए। वो टीम है Quality Education. आपको हर आदमी एक से बढ़ के एक मिलेगा। मैं नहीं हूं बढ़ के, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा, लेकिन मैं एक्चुअल फैक्ट्स बता रहा हूं आपको। भाई जो जैसा होता है वो वैसा आपको बनाएगा, इसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है। आप संगति भी करो तो ऐसों की करो। और आप जिस दिन नौकरी लग गए ना, मैंने अपनी स्टोरी बीच में छोड़ दी थी, क्वेश्चन भी बीच बीच में बहुत आ रहे हैं, आप लोग भी याद रखना। मैंने अपनी स्टोरी छोड़ दी थी। हमें जब कोई चीज मिल जाती थी ना, जैसे रास्ते में मिल गई, तो सिटी में तो बच्चों को ये कहा जाता है अरे वाह बेटा कहाँ मिली, ये पूछेंगे ये वो। हमारे वाले पहले उसको लेते और फिर पूछते जाए एक और लिया देखें। ये स्थितियां हमारे साथ होती थी। हमारे घर में टीवी नहीं था। हमारे पिताजी और छह भाई हैं और छह अभी जॉइंट में रहते हैं। उन छह के हम सात और सात के हमारे पांच हो गए और अभी चल रहा है प्रोग्राम, ठीक है, सब जॉइंट में रहते हैं। मेरा ये मानना है जिंदगी में भाई बंधु भी बहुत जरूरी होते हैं, या तो वो दोस्तों के रूप में या हो या अपने भाइयों के, क्योंकि राम जी लक्ष्मण के साथ थे इसलिए वो लंका को जीत पाए, और रावण के साथ उसका भाई नहीं था, इस वजह से उसके साथ गड़बड़ हो गया मामला। घर का भेदी लंका डाए कहावत सुनी है आपने? ये कहावत इसी वजह से आई है। तो भाइयों का होना भी आपके जीवन में बहुत जरूरी है। जिस दिन मैं नौकरी लगा, मैं 20 साल 10 महीने का नौकरी लग गया था। और भी बहुत सी स्टोरियां हैं जो हम क्लास के दौरान डिस्कस करेंगे। समय की भी अपनी पाबंदियां हैं, हालांकि आपको मजा आ रहा है ऐसा मुझे लग रहा है, बाकी हो सकता है आप अंदर से दुखी और बाहर से मुस्कुरा रहे हो, इतने कलाकार तो हो नहीं अभी आप, लेकिन वास्तव में आपके जो अंदर है वही बाहर आ रहा है। तो जब मैं नौकरी लगा, मैंने उस दिन, परिवार में अक्सर ये होता है सुबह सुबह उठ के अपन जाते हैं तो माताजी जो है वो चूल्हे पे चाय रखती है कि बेटा आ गया ला तू चाय पी ले। सुबह की शुरुआत हमारी उससे होती है। सिटी में तो ये कहते हैं चाय के साथ बिस्कुट लो, रोटी कुछ ऐसा लो, हमारे यहाँ कुछ नहीं होता, हमारे केवल चाय होती है। तो सुबह सुबह रात को उस टाइम तक जब मैं नौकरी लगा उस टाइम तक एक टीवी आ गया था, तो रात को मैंने 3 बजे तक टीवी देखा। ये रियलिटी बता रहा हूं मैं आपको। ऐसे तो घर वाले देखने नहीं देते थे, 9:30 बजे वहां जाते तो वहां से ले आते थे कि तू पढ़ता है। छोटे बच्चों को नहीं बोलने देते थे कि तू पढ़, ये कहते थे तू तेरे हिसाब से ध्यान रख, तू तेरा ध्यान रख, ये अपने आप पढ़ लेगा। ये स्थितियां होती थी। लेकिन 3 बजे तक टीवी देखा, सुबह आराम से उठे 9 बजे तक। हमारे गांव में बुजुर्गों की एक बहुत अच्छी खास बात होती है कि वो सुबह 6 बजे तक अगर लड़का आए नहीं ना तो उसको आवाज लगा देते हैं कि उसको उठा, वो अभी तक भी सो रहा है। ये स्थितियां थी। सुबह 9 बजे तक किसी ने नहीं उठाया भाई साहब, और आए तो कहा चाय तो खत्म हो गई, चल दूध बना देते हैं मेरे बेटे के लिए। ये स्थितियां हो जाती है जब आप नौकरी लग जाते हो। तो ये भी आप सपने संजो के रखो, और इसके लिए एक बेहतरीन टीम, एक बेहतरीन फैकल्टी। देखो अजमेर में मुझे भी पढ़ाते हुए 4-5 साल का समय हो गया, लेकिन मैं ऐसे किसी इंस्टीट्यूट में नहीं जाता जो आज खुला और कल बंद हो गया।
आपको अगर मेरी हिस्ट्री ज्योग्राफी नहीं मालूम है यहाँ की तो आप पूछ लेना बच्चों से जो मेरे से पढ़े हुए हैं, हजारों स्टूडेंट्स मेरे से पढ़े हुए हैं, उनसे आप पूछ लेना। मैं ऐसे किसी संस्थान को ज्वाइन नहीं करता जहां जिनकी नीयत सही नहीं हो। अरे दिनमान हमारे खराब हैं ये ठीक हो जाएंगे, लेकिन अगर किसी की नीयत खराब है वो सही नहीं होगी। लेकिन नरेंद्र जी में वास्तव में मुझे ये ऐसा लगता है कि हाँ ये काबिल हैं और इनकी नीयत सही है। पैसा भले ही हम कम ले लें कोई दिक्कत नहीं है, पैसा भले ही कम आ जाएगा वो भी कोई इश्यू नहीं है। हम चार को पढ़ाएं वो ज़्यादा बेस्ट है, बजाय चार सौ को पढ़ाएं और उनमें से चार सेलेक्ट हो। चार को पढ़ाएं चार ही सेलेक्ट हो जाए। मैं उस थिंकिंग का आदमी हूं कि चार को पढ़ाओ चार सेलेक्ट हो जाए, चार सौ को पढ़ाओ और चार ही सेलेक्ट हो, ये महामूर्खता है। और अगर आप जितने लोग बैठे हैं, एक बात बताओ, वनपाल की वैकेंसी में कितनी सीटें हैं? कितनी है? 99। और वनरक्षक में 1000 सीट है। अब आप में से कितने लोगों को ये कॉन्फिडेंस है कि यहां तैयारी करके हम हो जाएंगे साहब सेलेक्ट? अभी तो कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा अंदर से। सबसे बड़ा खेल ही इसी का है। हाँ जी, नहीं चलो हाँ मैं अपना क्वेश्चन चेंज कर देता हूं। आप ये बताएं कितने लोग ऐसे हैं जिनको ये लगता है कि नहीं साहब आज की बात जो आपने कही कि आप जैसे हम तो आपसे भी बेहतर स्थिति में हैं, अगर आप कंपैरिजन करोगे तो आप बहुत बेहतर स्थिति में हैं, तो कितने को ये लगता है कि हाँ साहब हम सेलेक्ट तो हो जाएंगे अगर हमने मेहनत की तो? आप प्रयास करो, मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, लेकिन हम कोशिश ही ना करें ये बहुत गलत बात है। और एक चीज और कहता हूं मैं कि जो वक्त मिल रहा है इसको काम में लीजिए, क्योंकि बेहिसाब हसरतें ना पालिए, जो मिला है वो संभालिए। तो जो जॉब मिल जाए, कई लोग ये कहते हैं कि मैं तू ldc की मत करे, तू चपड़ासी मत बने, चपड़ासी की बेकार नौकरी होती है। ऐसे लोगों से मैं एक बात कहना चाहता हूं, अगर उसने चपड़ासी लग के फिर चपड़ासी छोड़ी है, अगर आज सर सर्विस में है या मैं सर्विस में हूं, मैं भी गवर्नमेंट जॉब में हूं, तीन चार मेरी भी जॉब लगी है, एक नौकरी छोड़ के दूसरी में कर रहा हूं, दो महीने ज्वाइन नहीं की, तो अगर कोई ये कहता है, जैसे मैं अभी कहूं, मैं पहले कोर्ट में था, मैं कहूं कोर्ट की नौकरी बेकार है, तो मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पर कह सकता हूं, कोर्ट की वैकेंसी आई है ना अभी कल ही आई है, अगर मैं ये कहूं कि कोर्ट की नौकरी बेकार है, इसका मतलब मुझे एक्सपीरियंस है, मैंने वो नौकरी लग कर मैं छोड़ा हूं उसको। लेकिन जो लोग जिंदगी में कहीं सफल नहीं होते वो जबरदस्ती में ज्ञान देते रहते हैं, कह रहे नहीं ये नौकरी बेकार है। भैया तू लगा है इसमें, तू लग कर फिर छोड़ी है तूने। अगर सर अभी आरएस की नौकरी छोड़ दें तो उसके बाद ये जरूर कह सकते हैं कि आप आरएस की नहीं आप आईएएस की करी तैयारी। लेकिन बिना लगे ये कहें कि साहब, मैं एक दो बच्चों के कमेंट भी देख रहा था कल जो आरएस का सेमिनार आया था उसमें एक दो बच्चों के मैंने कमेंट भी देखे, वो इसी तरीके के थे। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ना। अगर आप किसी मंजिल तक जा रहे हैं और बीच में रास्ते में ये जो भौंकने वाले कुत्ते हैं, अब अपने रास्ते में भौंकने वाले कुत्ते नहीं आते, अपने रास्ते में आते हैं बुआ जी, फूफा जी, जीजा जी, दीदी, कोई बाहर का रिश्तेदार, मम्मी का मामा, ये आते हैं। अरे छोरी अभी तक पढ़ रही है, रिश्ता तय नहीं किया, मेरी नजरों में एक शानदार छोरा है। अरे तो भाई तेरे से पूछा हमने? आजकल के छोरे छोरे तो वैसे इतने सक्षम है वो खुद ढूंढ सकते हैं, आपकी जरूरत नहीं है।
अरे कोई माँ बाप अपने बच्चों को ये नहीं सिखाता। हाँ हाँ बिल्कुल, आपको अगर किसी को इमरजेंसी हो तो आप आ जा सकते हैं। और अगर आपको ये भी लग जाए ना कि साहब इसको बंद कर दो आप, तो या तो हाथ खड़ा कर देना, हाथ भी नहीं खड़ा कर सको तो अपने यहाँ बड़े बुजुर्ग जब आते हैं ना अंदर की साइड, तो ऐसे करके आते हैं <clears throat> ताकि घर की महिलाएं जो है वो सावचेत हो जाएं, तो यहाँ बड़े बुजुर्ग आ रहे हैं, तो आप तो इतना सा कर देना, मैं समझ जाऊंगा कि हाँ आप बंद कर देंगे। क्या चल रही थी हमारे बात? हाँ, बच्चियों की चल रही थी। तो आप लोग बहुत खुशकिस्मत हैं, और अगर आप में से एक भी नौकरी लगी ना तो ये समझे आप पूरे समाज को एक नई दिशा देंगे। नहीं तो अगर आप नौकरी नहीं लगे ना तो आपके लिए घर वाले ये कहेंगे या जो दूसरे पड़ोसी ये कहेंगे कि देख उसकी छोरी पड़ी थी, उसका ही सिलेक्शन नहीं हुआ, तेरा कहां से होगा। तो आप इस हिसाब से मेहनत करें कि समाज के लिए रोल मॉडल बने। आज मैं अपने बच्चे को अगर कोई बात कहना चाहूं, किसी का एग्जाम्पल देना चाहूं, तो वो मैं खुद हूं कि बेटा देख तेरा बाप ऐसा बना है, तू भी ऐसे बन। किसी दूसरे की जरूरत नहीं है, किसी मोटिवेशन की जरूरत नहीं है। एक छोटा सा सवाल था, गांव और शहर में क्या फर्क है? आप बता देना, क्या मैं फ्लो फ्लो में निकल जाता हूं? हाँ, ऐसा अगर आपको ऐसा लगे ना कहीं भी, देखो आप सुन रहे हैं ये बहुत अच्छी बात है, मैं बोल रहा हूं ये बड़ी बात नहीं है, आप मेरी बात को सुन रहे हैं, उन पर आप अमल कर सकते हैं, ये बड़ी बात है। तो मैंने पूछा गांव और शहर में क्या फर्क होता है, कौन बताएगा? कौन बताएगा भाई? अरे आप बताओ अपना अपना एक्सपीरियंस। हाँ जी, अच्छा अच्छा, हम्म, ठीक है, बैठिए आप, थैंक यू। अभी कल सर बता रहे थे, जो देराज राज जी, उस मैं भी था उस सेमिनार में, वो बता रहे थे कि हमारे यहाँ लाइट नहीं थी, वो लालटेन में पढ़ते थे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि वो लालटेन में इसलिए नहीं पढ़ते थे कि उनके यहाँ लाइट थी और वो बत्ती बुझा कर फिर लालटेन में पढ़ते थे। वो इसलिए लालटेन में पढ़ते थे क्योंकि उनके वहाँ लाइट नहीं थी, सुविधाओं का अभाव था, जो इन्होंने बात बताई। जो पुराने बड़े बुजुर्ग कहीं ज्ञान देते रहते ना कि हम हमारे जमाने में रोड लाइट में बैठ के पढ़ा करते थे, लालटेन में पढ़ते थे। अरे तो आप इसलिए पढ़ते थे क्योंकि लाइट थी नहीं। आप पढ़ते कहाँ एक बात बताओ। लेकिन उन्होंने संघर्ष किया, उनके अंदर जुनून था कि नहीं मुझे पढ़ना है, चाहे मैं लालटेन जला के पढ़ूं। तो क्या फर्क होता है गांव और शहर में, और कौन बताएगा? एक फर्क तो इन्होंने बताया, लेकिन ये आंसर गलत है। और बताओ, क्योंकि मैं बात कर रहा हूं यहां के गांवों की बात नहीं कर रहा मैं, मैं इस ऑल ओवर इस वर्ल्ड में जितने भी गांव हैं उनकी बात कर रहा हूं। हो सकता है हमारे यहाँ के गांव कुछ हद तक सक्षम नहीं हो, लेकिन अगर विदेशों के गांव देखो, अपने राजस्थान में भी बहुत से गांव हैं जो बहुत सक्षम है, हजारों हजारों नौकरी है उनमें से। कौन बताएगा और? अरे जो गांव से लोग हैं, आपको मैंने अपनी धरा के बारे में पूछा है। हाँ जी, गांव में मोटिवेशन की कमी होती है, गांव जितना तो मोटिवेशन होता ही नहीं। भेड़ें देखिए आपने, भेड़ें, भेड़ बकरियां देखिए, भेड़ जब ऐसे नॉर्मल रहती है ना तो उसके सामने अगर एक कुत्ता भी आ जाए ना, कई बार बताता रहता हूं मैं ये बात, एक कुत्ता आ जाए ना तो बहुत सारी जो भेड़ें एक झुंड में हो, 150 हो, तो वो भी डर के भाग जाती है। लेकिन अगर उस भेड़ ने एक बच्चे को जन्म दिया है, अब जिन्होंने भेड़ नहीं देखी वो इस बात को नहीं जानते हैं, जिन्होंने देखी है ये रियलिटी, क्यों मैंने तो चराई है इसलिए मुझे ध्यान है। तो अगर एक बच्चे को जन्म दिया है तो उसके सामने आप शेर को लिया हो वैसा वो हिलेगी नहीं। देखिए ये स्थिति, यानी कॉन्फिडेंस उसके अंदर ही था। और इससे बढ़िया एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, गाय भैंसे कितने लोगों के घर में है? वो हाथ खड़ा करें एक बार। ठीक है, आपने देखा होगा अपने माताएं जब दूध निकालती है तो दूध निकालते हैं वो होता है कच्चा दूध। आप कह रहे हो गांव में मोटिवेशन नहीं है, उस बात पे बता रहा हूं मैं। कच्चा दूध होता है, कच्चे दूध को कितनी देर रखा जा सकता है? कुछ बहनें होंगी जो जानती होंगी इस चीज को, कितनी देर रख सकते हैं? निकालते हैं, गर्म करते हैं, आपको पता होता करते हैं ना गर्म। क्यों करते हैं? क्योंकि वो 2 से 3 घंटे में उसके अंदर कीटाणु पड़ जाएंगे, वो खराब हो जाएगा, तो उसको गर्म कर लेते हैं। लेकिन गर्म हुए को भी ज्यादा देर नहीं रखते, उसको एक दिन रख लेंगे ज्यादा से ज्यादा। भाई आप गांव से आते हो, शाम को आते हो, शाम को दूध लिया हो, सुबह काम में ले लोगे उसको, इससे ज्यादा नहीं ले सकते आप। तो अगर आपने उसको सुबह तक काम में लिया, यानी कच्चा दूध चलता था 2 घंटे, और अगर दूध को गर्म कर लिया, भाई कच्चा दूध था सबसे पहले, ये दिख तो रहा है सबको यहां से, कच्चा दूध को हम काम में ले सकते हैं 2 से 3 आवर्स के लिए। अगर इसी को गर्म कर लें तो, गर्म कर लें तो एक दिन चल सकता है, ये चल सकता है। लेकिन अगर इसमें एक चीज है जावण, और जावण का काम करेगा आपके Quality Education, समझ गए? आप कच्चे दूध थे जब आप पैदा हुए, गर्म हो गए जब तक आपने 12वीं या ग्रेजुएशन कर ली। अब चाहिए आपको क्या? जावण चाहिए, और जावण का काम कौन करेगा? Quality education. हम जावण डालेंगे और जावण डालने के बाद दूध क्या बन जाता है? दही। दूध बनता है दही। लेकिन दही जो है, दही भी कितने दिन तक चल सकता है? आप 2 दिन काम में ले सकते हैं। लेकिन दही के बाद अगर इसको मथ लें, मथने का मतलब है टेस्ट सीरीज, समझे आप? मथने का मतलब है टेस्ट सीरीज, यानी दही को जबरदस्त तरीके से हिलाएंगे। तो इसके बाद इससे क्या बनेगा? इससे बनेगी एक तो छाछ, छाछ, ठीक है। छाछ को आप कितने दिन तक काम में लेते हैं? वैसे सिटी के लोग 3 से 4 दिन काम में लेते हैं। हमारे यहां तो अगर सुबह छाछ हुई तो केवल सुबह ही काम में लेते हैं, शाम, शाम को उसको भैंसे पीती है। ये होता है। अब सिटी वाले सोच रहे होंगे, इनको ये भी ओड लगता है कि अरे साहब आप छाछ भी भैंसों को डालते हैं, डालते हैं। हमारी भैंसें भी जो हैं वो उन्नत किस्म की है। तो छाछ कितने दिन चली? 3 से 4 दिन। छाछ से एक चीज और बनती है, वो है मक्खन।
मक्खन है ये, ये जो बीच बीच में आपको एनर्जी देंगे ना, ये है मक्खन। मक्खन को इन शुद्ध हिंदी में बोलते हैं, जो मारवाड़ी में बोलते हैं लूणे घी। लूणे समझते हो? ये अंग्रेज लोग जो हैं वो तो बटर में समझते हैं कि ये बटर है, बटर नहीं, इट इज लूणे घी। तो लूणे घी कितने दिन चलता है? ये चलता है मुश्किल से पंद्रह एक दिन, ये पंद्रह दिन चलता है, इससे ज्यादा नहीं लग चलता। मतलब इसके बाद क्या करती है अपनी माताएं जो हैं वो इसको गर्म कर देती है, और गर्म करके क्या करती है, इससे एक नया प्रोडक्ट निकल के आता है, वो क्या है? घी। और घी कितने दिन तक चलता है? इस दुनिया में दो ही चीजें ऐसी है जिनकी कोई उम्र नहीं होती, एक तो है घी और एक है शहद। ये अमर होते हैं, यानी घी की कोई उम्र नहीं है, घी अमर होता है। और ये बना किससे है? कच्चे दूध से। और कच्चे दूध की कीमत क्या होती है? अरे कच्चे दूध की कीमत क्या होती है? चालीस से पचास रुपए किलो, यही होती है। और घी क्या क्या भाव मिलता है? सात सौ से आठ सौ रुपए किलो मिलता है। तो आप सोचें जब आप यहां आए हैं तब आपकी कीमत क्या थी? आप चालीस से पचास रुपए किलो के आइटम है अभी अगर देखा जाए तो। लेकिन अगर आपने घी बन गए, इसका मतलब आप नौकरी लग गए, तो आपकी वैल्यू अपने आप बढ़ जाएगी। और ये किसी के बढ़ाने से नहीं बढ़ेगी, ये खुद से बढ़ेगी। मैंने पिछली बार भी बताई थी एक बात और आज फिर बता रहा हूं, कोचिंग जो है वो आपका सहयोग करेगा, आपके गलत विचार या जो दृष्टिकोण आपका गलत है उसको दूर करने में, आपके दिमाग को शुद्ध करेंगे हम। इसके अलावा हमारा कोई काम नहीं है। गांव में एक कहावत है, तेल जले बाती जले, नाम दिया को होए, और नारी जने नानक्या नाम पिया को होए। तेल जलता है, बाती जलती है, नाम किसका होता है? कि दिया जल रहा है साहब। दिए में क्या जलता है? तेल जलता है, बाती जलती है। और नारी देती है बच्चे को जन्म। लड़का रामफूल के हुआ है, लेकिन गांव वाले ये कहते हैं रामफूल के लड़का हुआ है। रामफूल ने जना है उसको, नहीं जना ना। तो तेल जले बाती जले, नाम दिया को होए, और नारी जने नान क्या नाम पिया को होए। बारह कोस पे बोली पलटे, हर बारह कोस पे बोली पलट जाती है। वन फल पलटे पाक, वन फल मतलब जो वन में जो फल लगता है, जैसे नीम की निमोली हम खूब खाते थे उस जमाने में, मुंह में भर के रखते थे। एक रुपए की सोलह अंगूर की मिठाइयां वो आती थी वो, अरे मैंगो ये जो मिठाइयां नहीं आती क्या वो छोटे वाली, एक रुपए की सोलह आती थी हमारे जमाने में। तो देखो कितना चेंजेस हो गया। वो खाते थे। मेले में जो है वो आइसक्रीम खाते थे, घर वाले एक दो रुपए देते थे उसको आइसक्रीम खाते थे और मजे करते थे, भयंकर आनंद था। हम जो गेम खेलते थे उनमें फिजिकल एक्सरसाइज होती थी। फिजिकल एक्सरसाइज आपको भी करनी है। गुलाम लकड़ी खेला किसी ने? कितने लोग जानते हैं?
जो जयपुर क्षेत्र से होंगे वो जानते होंगे, जानते हो, मतलब चार पांच दोस्त होते हैं, एक जो है वो एक डंडा लेकर उसको फेंका जाता है दूर, फिर सारे चढ़ जाते हैं पेड़ पे, फिर उसको पकड़ना होता है, मारदड़ी। अरे आपके पास तो प्लास्टिक की बॉल भी है, आपके पास तो रबड़ की गेंद भी है, हमारे पास गेंद नहीं होती थी। हम तो कोई जो फटे पुराने कपड़े हैं ना उनको सी लेते थे एक जगह और फिर उस गेंद से खेलते थे मारदड़ी, एक दूसरे को मारना, लंगड़ी पाड़ा, बहुत से गेम्स थे हमारे। तो फिजिकल एक्टिविटीज भी आपको करनी है। मैं बात कर रहा था घी की, तो अगर घी बन गए तो आप अपने आप आठ सौ रुपये किलो हो जाओगे, लेकिन इसके लिए तपना पड़ेगा। कितनी जगह से गुजरा है। कहते हैं गांव में मोटिवेशन नहीं है, गांव में बहुत मोटिवेशन है, ये फर्क नहीं है गांव और शहर में। और बताएं आप, मैं एक मोटा मोटा फर्क बता देता हूं आपको। हाँ जी, आप जाना चाह रहे हैं चले जाएं। हाँ अच्छा, फर्क बता रहे हैं, हाँ जी, शांति होती है, हम्म ठीक है, थैंक यू। कोऑपरेटिव जितने भी ये जमीन जायदाद के केस है ना, ये ज़्यादातर गाँव के ही हैं। और रही बात शांति की, तो मैं आपको बताऊं, ये गांव में एक बड़ा आदमी था, बिल्कुल ही बड़ा आदमी। तो वो गया डॉक्टर के पास, पास में एक डॉक्टर था। ये बातें यहीं से निकल के आती है आपके, और जो प्रैक्टिकल एग्जाम पल हुए हैं हमारे जीवन में वो बता रहा हूँ। तो वो आदमी डॉक्टर के पास गया, बिल्कुल सीधा सा आदमी बेचारा मजदूरी करने वाला। तो डॉक्टर ने उसको कहा कि ये दो गोली ले, घर जा, शांति के साथ सो जा। टेंशन में आदमी घर गया, उसकी बीवी थी शांति, वो नहीं मिली, वापस आया, बोले साहब वो तो खेता की एड़ी है। अरे तो बेवकूफ, शांति मतलब है रिलैक्सेशन के साथ सो जाओ। तो रिलैक्सेशन हर जगह है, पीसफुल हमारे जीवन में सब है। और देखो मैं आपको बताऊं, कोई माँ बाप ये नहीं सिखाता, आप सब बुद्धिजीवी हैं, कोई भी माँ बाप ये नहीं सिखाता कि बच्चे कैसे पैदा करने हैं, लेकिन हम सबको पता है। कोई कहता है बच्चे जो हैं यूट्यूब पे साहब गलत चीजें देख रहे हैं, ये बात बोलना भी हमारे समाज में तो बहुत एक वो है। मैंने कहा ना अभी रूढ़िवादी जो परंपरा है कि आदमी शराब पीने के बाद ज्ञान क्यों देता है। कल परसों एक आ, मैंने एक यूट्यूब पे एक वीडियो देखा था, एक जोधपुर में एक घासी नाम का आदमी है, वो दारू पी के जो है, मैं आपको बताऊं परिस्थितियां कैसे चेंज होती है आपके जीवन में। वो आदमी दारू पी के और बहती नदी में कूद गया। एसडीआरएफ की पूरी टीम लगानी पड़ी उसके लिए, दस घंटे की मशक्कत की, दारू पिया हुआ था और अगला बिल्कुल सीधा कूदा। सीधा कैसे, कि जैसे ऐसे खड़ा है ना, ऐसे उठकर ऐसे कूदा। लोगों ने सोचा मर गया। दो किलोमीटर दूर जाके निकला और घर जाके सो गया। वो टीम वाले गए उनके पास कि बोले साहब आप ये ये क्या किया? बोले मैं तैराक हूं, अच्छा कूद गया कूद गया निकल गया।
उसके लिए लोगों ने कहानियां भी बनाई कि कौन सी तलवार कौन सी धार, सुरो गयो आर पार। तो घासी जो था, अब पता है उसके लिए क्या वो आया है, उसके लिए विधायक ने मुआवजा भी घोषित कर दिया था कि घासी मर गया, 5 लाख रुपए जो है वो इसको दिए जाते हैं विधायक कोष से। अब पता चला है कि गहलोत साहब ने उसके लिए घोषणा की है कि घासी जयपुर आएगा और एसडीआरएफ की टीम को बताएगा कि 2 किलोमीटर तैर कर कैसे जाया जाए। ये घासी की स्थिति है। तो हर आदमी में टैलेंट होता है, किसी का शराब पीने के बाद निखरता है, किसी का शराब। गांव और शहर में सिर्फ एक ही फर्क है, और वो फर्क यह है कि गांव में खेती होती है, शहर में खेती नहीं होती। इसके अलावा इस दुनिया का कोई फर्क नहीं है जो गांव और शहर में हो। शहर में कहीं भी खेती नहीं है और गांव में खेती है, सिर्फ यही फर्क है। अगर उस गांव में भी अगर मकान बन गए ना सब जगह, तो वो भी शहर हो जाएगा, वो गांव नहीं रहेगा फिर। समझ गए आप बात को? बस ये फर्क होता है छोटा सा। सर बंद करें अभी, आप लोग बताएं। चलो आपके जो क्वेरीज हैं मैं उनको भी, मेरे पास तो बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है, क्योंकि मेरा ये मानना है कि अगर सीधी उंगली से घी नहीं निकले ना तो उंगली टेढ़ी कर लें। ये महामूर्खता है, ये सदियों से चली आ रही है। मैं कहता हूं घी को गर्म कर लो। अरे नहीं कर सकते क्या आप? एक तो हंसने की बात पे भी नहीं हंसते। कई लोगों को मैं देखता हूं ऐसे सीरियस रहते हैं। अरे क्यों भाई, कब्ज है, एसिडिटी है, कोई प्रॉब्लम है? आप दुखी होने की बात पे, इंडिया के लोग तो उल्टे चलते हैं। अगर कोई दुख में होगा ना, दर्द भरे गाने सुनता है। अरे पागल, तू पहले दुखी है फिर दुखी होने की टेंशन वो कर रहा है। अरे सुखी होने के सोच कि तू सुख कैसे ले सकता है। तो आप मुझे बताओ क्या किया जाए, अभी चलने दे थोड़ी देर और। चलो ठीक है, हाँ जी सर को बोलने दें। चलो ये भी आपकी बात मान लेते हैं, 2-5 मिनट तो हम बोल लें। आपके कोई क्वेरीज हो, आपकी कोई ऐसी कोई प्रश्न हो जिसका आप जानना चाहते हो कि साहब हमें ये ये प्रॉब्लम्स आती हैं, तो इनके लिए भी आप मुझे बताएं। कोई एक दो सवाल आपके ऐसे हो जो आप पूछना चाह रहे हो कि ये तो भयंकर समस्या है साहब, इससे कैसे निजात पाया जाए। और आपको मैं बताऊं, लहर पड़ेड़ो आदमी खोटोरिया करे। लहर पड़ेड़ो मतलब समझते हो, पीछे पड़ा हुआ। इसका एक बेहतरीन एग्जाम्पल समझाता हूं आपको। क्या है कि आपको इस ये जो एग्जाम अभी आ रहा है इसके पीछे पड़ जाना है, इसमें सहयोग हम करेंगे आपका, लेकिन पीछे आपको पड़ना पड़ेगा। अब ये पीछे पड़ा हुआ आदमी खतरनाक कैसे रहता है, कोई बताएगा मुझे? नहीं बताएगा? अच्छा चलो ये बता दो, नौकरी क्यों जरूरी है? छोड़ो आप तो सब चीज। अरे नौकरी क्यों जरूरी है? हाँ कौन कौन बताएगा, इस पर अपन बात करेंगे अभी। हाँ जी
एक तो नौकरी मिलने के बाद समाज में सम्मान, दूसरा हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति जिससे पैसा आते हैं, तो पैसा मिलेगा और हमें अच्छे जीवन जीना।
जी जी।
और आजकल शादी ब्याह भी।
हाँ, ये इन्होंने ब-, बहुत दिल की गहराई की बात की है, तालियां बजाओ इनके लिए आप। एक्चुअली में आप लोग सच बोलने से कतराते हो, आपके साथ गड़बड़ यही है, आप किसी की कॉपी करना चाहते हो, लेकिन मैं आपको बता दूं कॉपी कॉपी होता है, ओरिजिनल ओरिजिनल होता है, ये ध्यान रखना आप। नकली घी की कीमत जो है ना वो चार सौ रुपये किलो है, वो दो सौ में भी मिल जाएगा डालडा, लेकिन जो देसी घी है ना उसकी बात ही और होती है। आप अपने आप की खूबसूरती को निखारें कि हम क्या हैं। नौकरी क्यों लगना चाहिए? आप में से कोई प्राइवेट जॉब छोड़कर आया है जो प्राइवेट जॉब करते हैं? हाँ, कितना पैसा मिलता है आपको? फोर्टी फाइव थाउजेंड। और कितने घंटे की जॉब रहती है आपकी? छह घंटे की। छह घंटे की जॉब में पैंतालीस हजार रुपए। अब ज्यादातर का यह सवाल आ रहा होगा कि ये पागल है, तैयारी क्यों कर रहे हैं, इनको नहीं करनी चाहिए थी तैयारी। ये हकीकत बता रहा हूं मैं आपको, ज्यादातर की यही सोच है हमारे, क्योंकि हम अगर गांव में जाके मैं ये कह दूं ना कि मैं पचास हजार का फोन, नब्बे हजार का, जैसे अभी सर ने खरीदा लाख रुपए का, महंगा खरीदा है भाई, एक लाख रुपए का फोन खरीदा। अब अगर गांव में जाके कह देना कि मैं एक लाख रुपए का फोन लेकर आया हूं, तो गांव वालों को इसकी कदर नहीं है। वो कहेंगे अरे हमारे पांच सौ के में भी वही बात होती है जो तेरे हजार के लाख रुपए में होती है। जो आदमी जिस चीज की कदर समझता है वो ही आपको सच्चाई बता सकता है। जैसे आपने जींस पहनी, जूते पहने, चार सौ पांच सौ रुपए के सेगा के जूते भी आते हैं और छह सात हजार के स्केचर के जूते भी आते हैं, वो मैंने पहना है। तो अब अगर मैं किसी को जाकर कहूं कि भाई ये जूते आपको ये छह हजार के हैं, तो वो कहेंगे पांच सौ रुपए में लेकर आया था और भाई साहब क्या जूते थे गजब के। जो साथ दिलाने जाएगा ना वो कभी ये नहीं कहेगा कि मैं इसको सस्ते दिला के लाया, वो कहेगा भाई साहब जोरदार जूते थे। तो अगर आप क्वालिटी समझते हैं किसी चीज की तो आप पैसे में और इन चीजों को म-, तवज्जो नहीं देंगे। बच्चे क्या करते हैं, कोचिंग की फीस में भी कंपैरिजन करते हैं। वो आएंगे यहां, साहब फीस कितनी रखी, आठ हजार रुपए। अरे साहब वो वाला तो सात ही ले रहा है। अरे भाई वो सात ले रहा है, लेना बड़ी बात नहीं है, लेने को तो हम आपसे तीन भी ले लेते हैं, लेकिन हम आपको दे क्या रहे हैं, मैंने बात तो वो है। कोचिंग चलाने के लिए कई संसाधन की जरूरत पड़ती है। आपके पंखे चल रहे हैं, इसका भी बिल आता है, नहीं आता। और अगर अच्छी क्वालिटी के साथ इनको टीचर्स को बुलाने पड़ेंगे, मार्केट में बहुत कंपटीशन है, आप केवल एक अच्छे गुणों के साथ या उनके साथ नहीं टिक सकते, आपको अच्छी फैकल्टीज भी लानी होगी और अच्छी फैकल्टी के लिए पैसा भी चाहिए होता है। तो आप लोग एक तो ये फीस वगैरह और ये जो छोटे मोटे इश्यूज हैं इनको आप छोड़ दिया करें, क्योंकि मैंने देखा है उनचास रुपए की अभी एक टेस्ट सीरीज चलाई थी वनपाल की, उसमें भी बच्चों के उस वीडियो के नीचे कमेंट थे कि साहब फीस थोड़ी ज्यादा रखी। ऐसे होते हैं करम फूटे। तो इनकी मैं बात नहीं कर रहा, नौकरी क्यों जरूरी है हम इस पर बात कर रहे थे। देखो नौकरी इसलिए जरूरी है, ये पैंतालीस हजार की जॉब करके आए हैं, आपको नौकरी लगोगे, आप वनपाल या वनरक्षक में अगर लगे या ldc में भी लगे तो पैंतालीस हजार तक पहुंचने में आपको दस साल लग जाएंगे, लेकिन फिर भी ये गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं। ऐसा क्यों?
एक तो पहली बात सिक्योरिटी, कि साहब हमारी लाइफ सिक्योर हो जाएगी। जैसा हमने दौर देखा वैसे मेरा बच्चों को नहीं देखना पड़ेगा, मेरे परिवार को नहीं देखना पड़ेगा। और दूसरी बात, हाँ जी, रेस्पेक्ट, आपकी आओ भगत। अभी तो आपको जैसे मैं मेरी बताऊं, मेरा नाम अंबालाल चौधरी है और गांव में कोई भी ढंग से बुलाता नहीं है, कौन आया? अंबो। लेकिन अब ऐसी स्थितियां नहीं है नौकरी लगने के बाद। मेरा नाम जो है वो थोड़ा ओल्ड फैशन है, तो मैं कहता हूं आपको नाम में कुछ नहीं रखा, नाम में कुछ भी नहीं रखा, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरी दादी ने रखा नाम, लोगों ने कहा तो इसको चेंज कर लें। मैंने कहा साहब जी कहीं जिनका नाम जो है वो आकाश है वो भी धरती पे डोल रहे हैं, खाली पॉकेटी, कोई लेना देना नहीं है, नाम में कुछ नहीं रखा। तो पहली बात तो आपका नाम, सौंदर्य, ये कोई चीज मायने नहीं रखती, आपकी जो काबिलियत है वो मायने रखती है कि आप कितने काबिल हैं। देखो आदिवासियों के एरिया में अगर आप जाओ ना, आदिवासी नंगे रहते हैं, नग्न अवस्था में रहते हैं, वो कपड़े वगैरह नहीं है उनके पास। अगर उनके एरिया में कोई कपड़े पहनकर चला जाए तो उनको थोड़ा अजीब लगेगा, लगेगा क्या? यानी जैसा देश होना चाहिए वैसा ही भेष होना चाहिए, आप ये बात तो मानते हैं। अब अगर पांच दोस्त हैं, शराब पीने वाले हैं या सिगरेट पीने वाले हैं, अगर उनके बीच में एक नहीं पीता ना, तो पता है वो कैसे कैसे चिढ़ाते हैं उसको कि साला तू आया ही क्यों है तेरी जिंदगी में, क्या मतलब है, पैदा ही क्यों हुआ, ये हुआ वो हुआ, दुनिया भर के झंझट बता देते हैं। हुआ ऐसा कईयों के साथ, बहुतों के साथ हुआ होगा कि तू आया ही क्यों है इस दुनिया में। यानी जैसा देश वैसा भेष। इसका मतलब ये नहीं है आप सिगरेट पीने लग जाओ, नहीं। हमारा जो समाज है आज के दौर में, इसमें सबसे सिक्योर चीज जो मानी जाती है सैलरी को नहीं माना जाता। अभी भी हमारा समाज जो है वो धन को नहीं पूछता, कुछ केसेज में हो सकता है। हमें चाहिए सिक्योरिटी, हमें चाहिए मान सम्मान, और हमारा समाज सबसे ज्यादा मान सम्मान देता है सरकारी नौकरी वालों को। आज अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो मेरे, मेरी कोई काबिलियत नहीं है, बहुत से अंबालाल डोल रहे हैं, लेकिन मेरी खास बात यह है कि मैं सरकारी नौकरी में हूं, आप इसलिए मुझे सुन रहे हैं। और अगर आपको सरकारी नौकरी लेनी है तो इसके लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। और ये लोग जो कहते हैं कि तेरह तेरह चौदह चौदह घंटे पढ़ना है, इसकी जरूरत नहीं है। अगर आप एक स्मार्ट स्टडी करो तो आप बहुत कम समय में बहुत अच्छा रिकवर कर सकते हैं। तो आज से पहले आप क्या थे इसको तो आप भूल जाना, भूल जाओ इसको कि आज से पहले हम क्या थे। अब तो हमें एक नए सिरे से शुरुआत करनी है। रामायण में आपने कई पात्र सुने होंगे, बालाजी भी सुना आपने, राम जी भी सुना, लक्ष्मण भी सुना, लेकिन रामायण में एक पात्र और था। ऐसा नहीं है कि जो कहीं दूसरे संस्थानों में पढ़ रहे हैं वही ठीक है साहब, वही चल रहे हैं, कि नया संस्थान खुल गया तो पता नहीं उस पर भरोसा है कि नहीं है। अरे नया हमेशा बेहतर होता है, पुरानी मोटरसाइकिल से नई मोटरसाइकिल बेहतर है। और बच्चे जो होते हैं ना वो एक हाथ रखी हुई मोटरसाइकिल की तरह होते हैं। अभी आप एक रात रखी हुई मोटरसाइकिल देखिए आपने, जिसको कोई नहीं छेड़ता, केवल मम्मी पापा जो हैं, जैसे बताया बेटा ऐसे चलना है, ऐसे चलना है, ऐसे चलना है, आप भी एक हाथ रखी हुई मोटरसाइकिल की तरह हो। लेकिन अब यहाँ आ गए तो आपको दोस्तों को भी देनी पड़ेगी वो मोटरसाइकिल, वो अलग किक मारेगा, वो उठाएगा उसको। तो अभी कहीं बछीड़ खानी है अपने को, समझ गए ना आप बात को? आप उस दौर में आ गए अब। अब अगर आप चाहो कि पहले जो मेरी लाइफ थी मैं उसी तरीके से जीता रहूं तो बहुत बेईमानी करोगे आप अपने साथ। ये दौर जो है ये आएगा नहीं दोबारा। कुछ वक्त की खामोशी है, फिर दौर आएगा, फिर शोर आएगा, और उनका वक्त आया है, हमारा दौर आएगा। तालियां वालियां बजा लिया करो आप, अपने आप में एनर्जेटिक रह सकते हो। तो जैसा देश वैसा भेष। अब अगर अपने को नौकरी चाहिए, इस समाज में रहना है मान सम्मान के साथ, तो अपने को नौकरी बहुत जरूरी है। नौकरी लगने के बाद जो है आपके सारे पाप धुल जाएंगे। तो अब हमें जो मेहनत करनी है वो इस हिसाब से करनी है। हनुमान चालीसा में आपने एक चीज पढ़ी होगी, अहिरावण की भुजा उखारे, पढ़ी है आपने? ये अहिरावण कौन था कभी जानने की कोशिश की आपने? मैं ये बता रहा हूं कि आप कितने बलवान हैं, कितने ताकतवर हैं, आप अपनी शक्ति को नहीं पहचानते। कितने लोग जानते हैं अहिरावण के बारे में? हाँ जी बताएं आप, क्या था अहिरावण? हाँ जी, पाताल का राजा था, बस इतना ही जानते हैं। हाँ एक मिनट एक मिनट, हाँ बता दिया आपने, सही बताया। आप बताएं, यही है स्टोरी। रावण का पुत्र था, रावण का पुत्र था अहिरावण। हाँ हाँ, वो कुरूप था, मतलब दिखने में सुंदर नहीं था, तो रावण ने फेंक दिया उसको कि तू नहीं है मेरे काम का। तो वो अहिरावण पाताल का राजा बना, और उसने जब ये लड़ाई चल रही थी ना रावण की और राम की, उसमें शाम के समय इनका विश्राम दे दिया जाता था, युद्ध को, युद्ध को विराम दे दिया जाता था। तो जब राम लक्ष्मण पूरी सेना सो रही थी तो उसमें एक अलग तरीके की शक्ति थी, उसने सबको बेहोश करके, वो एनेस्थेसिया का मास्टर था, जानते हो एनेस्थेसिया? बेहोश, कहीं ऑपरेशन होता है तो पहले बेहोश करते हैं, वो एनेस्थेसिया का मास्टर था। तो उसने राम लक्ष्मण को बेहोश करके और उनको दोनों कंधों पर बिठाकर पाताल लोक ले गया था। अगर हनुमान जी टाइम पर नहीं पहुंचते ना तो वो फाइल निपटा देता। इसका मतलब रामायण में जो दिखता है, इस दुनिया में आपको जितनी कोचिंग्स दिख रही है ना, ये जरूरी नहीं है कि आपको वहां जाओ तो वही मिले, ये कतई जरूरी नहीं है। इसमें बहुत छुपे रुस्तम भी हैं, बहुत छुपे रुस्तम हैं, जिनसे अगर आप सीखो तो आपको और बेहतर मौका मिल सकता है। और जो नया आदमी होता है हमेशा बेहतर करने का प्रयास करता है, ठीक है। तो अब बहुत टाइम हो गया, बहुत ज्यादा टाइम हो गया, अब तो डेढ़ बज गया मेरे ख्याल से, एक डेढ़ घंटा हो गया। चलो ठीक है, एक शायरी के साथ अपना समापन करते हैं।
कि उसके साथ यारी कभी ना कीजिए जिसको अपने ऊपर गुरूर हो, जिसको अपने पे अहंकार हो ना, उसके साथ कभी यारी नहीं करनी। उसके साथ यारी कभी ना कीजिए जिसको अपने ऊपर गुरूर हो। माँ बाप को बुरा कभी ना आके चाहे लाख उनका कसूर हो। गलत रास्ते कभी ना जाइए चाहे मंजिल कितनी भी दूर हो। राह चलते को दिल ना दीजिए चाहे लाख उसके चेहरे पर नूर हो। और मोहब्बत उससे कीजिए जिसमें प्यार निभाने का दस्तूर हो। Thank you so much.
Thank you sir. इतना लंबा टाइम लिया लेकिन फिर भी हाँ एनर्जी दिख रही है, है ना। ये एनर्जी रहनी चाहिए। अभी तो क्लास चलेगी, जब क्लास चलेगी तो चार चार घंटे पाँच पाँच घंटे क्लास चलेगी, तो लास्ट टाइम तक एनर्जी, जो शुरुआत से लेकर लास्ट तक एनर्जी बना के रख लेगा वो समझो वो सक्सेस हो जाएगा। ठीक है, मैंने भी बहुत सारे, अब लास्ट में मैंने आपको बोला था कि जिसके लिए आप आए हैं कुछ बिंदु मुझसे सुनने, मुझसे जानने, मैं उस पर बात करूंगा ना। मैंने भी बहुत सारे पॉइंट्स लिखे हैं, लेकिन मैं बहुत शॉर्ट में अब लूँगा क्योंकि मुझे लग रहा है कि बहुत टाइम हो गया है। थकान हो गई है क्या? एनर्जेटिक है अभी? एनर्जी बची रहनी चाहिए, है ना। एनर्जी अगर अभी से लॉस हो जाएगी, अभी तो बहुत लंबा रास्ता तय करना है, है ना। अभी से एनर्जी अगर डाउन हो जाएगी तो रास्ते, अभी तो रास्ता लंबा है, है ना। लंबा रास्ता गुजरते गुजरते अभी तो बहुत बड़ा वो आने वाले हैं। मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, उस पॉइंट्स में मेरे ख्याल से आप में से बहुत सारी चीज़ बस वही सुनने आए। आप एग्ज़ाम की तैयारी करने आए हैं और ये ठान कर आए हैं कि हमें एग्ज़ाम में सेलेक्ट होना है, सरकारी नौकरी लगनी है, यही है सब, ज़्यादातर यही सोच कर आए हैं यहाँ पे। मैं उसकी बात करने वाला हूँ, ठीक है। यूट्यूब पर मेरे बहुत सारे वीडियो सुने होंगे, मैं सीधा टू द पॉइंट्स पे बात करूंगा कि आपको क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए। मैं पॉइंट्स यहाँ पर बताऊंगा। वैसे ये वीडियो रिकॉर्ड भी हो रहा है, आप चाहे तो बाद में सुन सकते हैं, अभी नोट करने की ज़रूरत नहीं है, बाद में उन चीज़ों को नोट कर लेना और अपनी पूरी तैयारी के दौरान उसको फॉलो करना, मानकर चलना कि बस यही छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं जो आपको सक्सेस दिलाएंगे, है ना। मैंने बहुत सारी चीज़ें लिखी है, मैंने एक मैसेज भी डाला था कि हम किस पे बात करेंगे, किस पर चर्चा करेंगे। मैंने बहुत सारे पॉइंट लिखे, उसमें से सबसे लिखी कि सफलता हासिल करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है, सबसे महत्वपूर्ण क्या है। ठीक है, मैं सवाल नहीं पूछूंगा, मैं सीधे सीधे बात करूंगा। सबसे महत्वपूर्ण क्या है। देखो, आप में से अगर कोई ये मानकर आया है कि मुझे सरकारी नौकरी लगी है, सबसे इंपॉर्टेंट वही है जब जो चीज़ आप यहाँ से आज लेकर जाएंगे, जब आप लेकर जा रहे हो तो एक चीज़ यहाँ से लेकर जाना है कि आज से ही आपको ये ठान कर जाना है, आज से ही आपको ठान कर जाना है कि मुझे सरकारी नौकरी हासिल करनी है। सरकारी नौकरी हासिल करने के लिए आए सभी? अगर आपके मन में जरा सा भी डाउट रहा, आपके मन में जरा सा भी डाउट रहा कि मेरी नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी, वहीं से आप कमजोर पड़ गए, तो आज से जो सबसे पहली जरूरी, सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है कि आपको ठान कर जाना है कि मुझे लगना है। बाकी सारी चीज़ें धीरे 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 आसान हो जाएगी। आपके मन में ये विश्वास आ गया है, ये एक गहरी धारणा है, एक परसेप्शन है हमारे दिमाग में। अगर ये धारणा बैठ जाए कि मैं इस बार सेलेक्ट हो जाऊंगा, तो मानकर चलिए कि आपने आधा रास्ता तय कर लिया। यानी कि अपनी धारणा कैसी बनानी है, अपनी धारणा यहाँ से जब आप जा रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही लेकर जानी है कि अपनी धारणा को ये बदल कर जाना है कि मुझ में इतनी काबिलियत है, उतनी सक्षमता है कि मैं नौकरी हासिल कर सकता हूँ। मैं कोचिंग की बात नहीं करूँगा अभी, ये आप कोचिंग ज्वाइन करें चाहे नहीं करें, लेकिन ये बात सबको लेकर जानी। कोचिंग के लिए भी आप आए हैं, कोचिंग के लिए भी जानना है, मैं उस पर लास्ट में बात करूंगा कि कोचिंग अगर आपको ज्वाइन करनी, यही ज्वाइन करनी तो क्यों करनी, उसमें मैं लास्ट में बात करूंगा। लेकिन आप ज्वाइन करें या चाहे नहीं करें, लेकिन ये बात आपको यहाँ से लेकर जानी है। पहली चीज़, अपने अंदर एक गहरी धारणा बना लेनी है कि मुझ में इतनी काबिलियत है, मुझ मुझ में इतनी सक्षमता है कि मैं इस बार सेलेक्ट हो सकता हूँ। ये ठान कर जाना है। ये चीज़ कर सकते हैं सभी? ये चीज़ जब आप मान लेंगे अपने अंदर, जब तक डाउट रहेगा तब तक बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर मान लिया और ठान लिया ना, तो उसके बाद बहुत सारी चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएगी। ठीक है, पहली चीज़, एक बात मैं हर बार कहता हूं सभी को, और ये हमारी कोचिंग में, हमारी टेस्ट सीरीज में झलकती भी है। आप यहाँ पर ldc की वनपाल वनरक्षक, हमने इसके लिए सेमिनार रखा है, ठीक है, सीईटी की आप तैयारी करने आए हैं। ldc के लिए कितने लोग फॉर्म भरते हैं? ldc के लिए लगभग कितने? आज राजस्थान में फॉर्म भरने वाले कोई सी भी वैकेंसी निकलती है, लगभग हर बार पंद्रह लाख प्लस फॉर्म होते हैं, पंद्रह लाख प्लस फॉर्म होते हैं, लगभग सभी लोग तैयारी करते हैं। और उसमें से मान के चलो कि पचास हजार से लेकर लाख लोग तो बड़े सीरियस हैं और वो तैयारी करते हैं। सिलेक्शन कितने का होना है? सिलेक्शन तो वही जितनी पोस्ट है, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, इतनी ही सिलेक्शन होने हैं, उससे ज़्यादा सिलेक्शन नहीं होना है। यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात, इसको भी आपको ध्यान में रखकर ले जाना है यहाँ से। देखो, आप ldc की तैयारी कर रहे हैं, ldc में आपको सेलेक्ट होना, तो ldc की तैयारी लाखों लोगों की संख्या, हजारों लोगों की संख्या में तैयारी कर रहे हैं, लाखों लोगों की तैयारी कर रहे हैं। मैं हर बार एक बात कहता हूं, और ये हमारी कोचिंग की खास विशेषता है, हमारे इस Quality Education की खास विशेषता है, जो हम इस बात पर जोर देते हैं, अगर आपको सेलेक्ट होना है, एक लेवल ऊपर की तैयारी करनी पड़ेगी। ldc की तैयारी हर कोई कर रहा है। मेरे ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे थे, आईएएस की तैयारी कर रहे थे, वो कुछ नंबरों से आईएएस में रह गए, लेकिन उन्होंने आरएस पहली बार में निकाल लिया। क्यों? उनकी तैयारी एक लेवल ऊपर की थी, है ना। ऐसे बहुत सारे साथियों को जानता हूं जो पिछले सात आठ सालों से थर्ड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं और वो अभी भी थर्ड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं। ऐसे भी बहुत सारे दोस्त हैं जो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन सेकंड ग्रेड का एग्जाम आया उसमें सेलेक्ट हो गए, थर्ड ग्रेड का एग्जाम आया उसमें सेलेक्ट हो गए। क्यों? तैयारी एक लेवल ऊपर की होनी चाहिए। समझ में आ रही है, है ना। यहाँ पर आपको बताया था, देखो ये एक बड़ा सा पहाड़ मैंने बनाया है, ठीक है, एक बड़ा सा पहाड़, माउंट एवरेस्ट पहाड़। किसी व्यक्ति में माउंट एवरेस्ट चढ़ने की योग्यता है तो मुझे बताओ उसके सामने छोटे छोटे पहाड़ आएंगे, चढ़ पाएगा क्या वो? जिसमें माउंट एवरेस्ट चढ़ने की योग्यता आएगी उसके लिए बाद में छोटे छोटे पहाड़ चढ़ने के लिए कोई मुश्किल नहीं है, है ना। एक बहुत मैं एग्जांपल भी देता हूँ, एक बहुत डेर लड़की थी, अरुणिमा सिन्हा का नाम सुना है किसी ने? क्या सुना उसके बारे में?
है ना, एक पैर कट गया था उसका, एक पैर कट गया था ट्रेन में, खिलाड़ी थी वो उसका, है ना, खिलाड़ी थी उसका बदमाशों से उसका सामना हुआ, उसको ट्रेन से फेंक दिया, ट्रेन ऊपर से गुजर गई और एक पैर कट गया, ठीक है। उसका गट्स देखना, उसके बाद उसने ये मन में ठाना कि मुझे माउंट एवरेस्ट चढ़ना है। एक पैर नहीं है, लोग दोनों पैर के बावजूद भी माउंट एवरेस्ट हर कोई नहीं जा सकता है, बहुत आसान नहीं है माउंट एवरेस्ट चढ़ना, लेकिन उसने क्या ठाना कि अब वो माउंट एवरेस्ट, ये एक एक खिलाड़ी की स्पिरिट होती है ये, है ना। उसने ये ठाना, लोगों ने कई शुरुआत में मजाक बनाया, उसके लिए बहुत मुश्किल था, लेकिन उसने वो माउंट एवरेस्ट चढ़ गई एक दिन, और उसके बाद माउंट एवरेस्ट चढ़ गई, उसके लिए कोई मुश्किल था। उसके बाद उसने सातों हमारे जो महाद्वीप थे उन सातों में जो भी पहाड़ी सबसे ऊंची पहाड़ी थी उस पर भी आसानी से चढ़ लिया। तो मतलब जिसने माउंट एवरेस्ट चढ़ लिया उसके लिए बाकी कोई चीज़ें मुश्किल नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपकी तैयारी का लेवल अगर एक लेवल ऊपर रहा तो आपके लिए बाकी कोई एग्जाम मुश्किल नहीं होने वाले हैं। हम सब आपको यही चीज़ करवाने वाले हैं। हमारी टेस्ट सीरीज में बहुत सारे लोग शिकायतें करते हैं, सर इतनी मुश्किल टेस्ट सीरीज क्यों बनाते हैं, लेकिन जब सेलेक्ट होते हैं बहुत सारे कैंडिडेट्स हमारे सामने हैं, है ना, सब ये शिकायतें रहती है इतनी मुश्किल टेस्ट सीरीज क्यों बनाते हैं। मैं आपको काबिल बना रहा हूँ। मुश्किल टेस्ट सीरीज क्यों है? मैं आपको उसके काबिल बना रहा हूँ कि अगर आप वो योग्यता हासिल कर लेंगे आपको एग्जाम बहुत आसान लगेगा। हम इस, मैं थोड़ी इस थ्योरी पर विश्वास रखता हूँ कि आपकी तैयारी कैसी होनी चाहिए, आपकी तैयारी कैसी होनी चाहिए, एक लेवल ऊपर की तैयारी रहनी चाहिए। अगर सिर्फ ldc के लिए आए और ldc के लेवल की तैयारी है ना, तो ldc के लेवल की तैयारी यहाँ पर हजारों लोग कर रहे हैं, वहां पर आपका नंबर नहीं आने वाला है। ये ठान कर चलना, मान कर चलना कि अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो कैसी होनी चाहिए, एक लेवल ऊपर की तैयारी करेंगे। एक लेवल ऊपर का कई लोग ऐसा है वो समझ नहीं पा रहे हूँ। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि अगर ldc है तो आप आरएस का सिलेबस पढ़िए, सिलेबस मत पढ़िए, उस लेवल पर पढ़िए। जैसा एक आरएस की स्टूडेंट तैयारी करते हैं, जिस तरह की समझ के साथ वो तैयारी करता है, जितना टाइम वो देता है, उस तरह से समझ के साथ और उस टाइम के साथ अगर आप तैयारी करेंगे तो ये एग्जाम आपके लिए मुश्किल रहेगा क्या? ये एग्जाम आपके लिए मुश्किल नहीं रहेगा, ठीक है। तो अगला पॉइंट क्या है मेरा, एक लेवल ऊपर से आपको तैयारी करनी है, ठीक है। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो शायद कोचिंग से जुड़ती है, वो है प्रॉपर गाइडेंस। अब प्रॉपर गाइडेंस ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पर कोचिंग ज्वाइन करेंगे, वो प्रॉपर गाइडेंस आपके कोई बड़े भाई जो सेलेक्ट हैं, आपके बड़े भाई जो जिन्होंने पहले से ही यात्रा शुरू कर चुके हैं, कोई भी आपके गुरुजी, आप उनसे भी ले सकते हैं। और आज तो बहुत बड़ी बात यह है कि आपके पास बहुत सारे संसाधन हैं। मैं जब अपनी तैयारी कर रहा था 2013, 14, 15 वो दौर था, उसमें बहुत सारी इतनी गाइडेंस उपलब्ध नहीं थी, लेकिन आज के दौर में इतने संसाधन हैं कि आपको बहुत सारी अच्छे इतने संसाधन आपके पास है। आज आप टेलीग्राम चैनल भी यूज़ करें तो आप टेलीग्राम चैनल पर इतना सारा कंटेंट मिल जाता है आपको कि आपको कहीं और दूसरी जगह देखने की जरूरत नहीं है। आज तो समस्या ओवर गाइडेंस की है। किसकी समस्या है? ज़्यादा गाइडेंस मिल रही है। पहले समस्या क्या होती थी? गाइडेंस देने वाला कोई नहीं था। अब क्या समस्या आ रही है? आपको बस थोड़ी सी समझदारी दिखानी है और ये चुनना है कि आपको विश्वास हो जाए कि ये व्यक्ति सबसे बढ़िया गाइडेंस देता है, बस उस एक को फॉलो कर लीजिए, वो अपना आप में बहुत है। अगर आप सही गाइडेंस को चुन लें, उसके बाद एक सिस्टम होता है, एक प्रोसेस होता है। अभी सर ने बताया कि दूध से मक्खन बनना और घी बनना, उसका एक प्रोसेस है।
अगर आप उस प्रोसेस को सही तरीके से फॉलो कर लें, है ना, अगर आपने दूध जमाया, दूध का गर्म कितना है ठंडा कितना, उसको देखना पड़ता है, यही होता है। उसमें आप जामन जमाएंगे, उसमें भी ज़्यादा हो जाए कम हो जाए, सिस्टम अगर प्रोसेस बराबर नहीं है तो भी समस्या आ सकती है। लेकिन जो एक सिस्टम बनाया है उस प्रोसेस को अगर आप फॉलो कर लें तो मान के चलो कि आप सफल हो जाएंगे। वो प्रोसेस हम आपको बताएंगे, वो प्रोसेस थोड़ा कठिन जरूर होगा, लेकिन उस कठिन प्रोसेस से आप गुजर गए तो मान के चलो कि आप यहाँ से सक्सेस लेकर जाएंगे। तैयार है ना उस सभी के लिए? कठिन देखो, आप सिलेक्शन के लिए आए तो बाकी चीज़ें थोड़े दिन के लिए भूल जाइए, छः महीना साल भर बाकी चीज़ें नहीं भी होगी तो उससे फर्क नहीं पड़ेगा। आप सिलेक्शन लेकर जाएंगे, उसके बाद देखना सारी की सारी चीज़ें आपके लिए काफ़ी बदल जाएगी। तो इसके लिए अपना आपको तैयार कर लीजिए कि छः महीना साल भर अपना आपको एक कठिन प्रोसेस से गुजारना है, उसके बाद जो आप बनकर निकलेंगे वो एक बहुत अलग होंगे, है ना। छाछ से आप यहाँ पर दूध से घी बनकर निकलेंगे, उसकी वैल्यू अलग होगी। तो एक प्रोसेस है, तैयारी सेलेक्ट हुए यहाँ पर कोई विशेष नहीं, तो तीनों साथ तैयारी करें तो तीनों कैसे सेलेक्ट हो गए? क्योंकि उन्होंने उस सिस्टम को समझ लिया, उस प्रोसेस को समझ लिया, उस प्रोसेस को फॉलो किया, बस उस प्रोसेस को फॉलो किया, उस सिस्टम को फॉलो किया और सफल हो गए। बस वही सिस्टम सीखना है, वो प्रोसेस सीखना है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको शॉर्टकट बताऊंगा और उससे नहीं, मेहनत तो करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, उसका कोई विकल्प नहीं है। मेहनत करने के लिए तैयार है सभी? मेहनत करने के लिए तैयार है। मेहनत भी बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन अगर सिस्टम को फॉलो नहीं किया, एक ऐसा प्रोसेस है उसको फॉलो नहीं किया, तो भी सफलता मुश्किल है। क्योंकि ऐसे भी बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो मेहनत बहुत करते हैं, उसके बाद भी कुछ नंबरों से रह जाते हैं। क्यों रह जाते हैं? वो सिस्टम में थोड़ी सी कमी रहेगी, सिस्टम प्रोसेस को पूरी तरह से फॉलो नहीं कर पाए। उसको अगर आप फॉलो करके जाएंगे, मेरे बहुत सारे वीडियोज़ है उसमें भी मैं बताता रहता हूँ, बाकी आगे बाद में भी और मैं बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा, उसको आप अच्छे से फॉलो कर लेंगे ना, मैं मानता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि वो प्रोसेस क्या है, मुझे वो सिस्टम पता चल गया। जो भी उस सिस्टम को फॉलो करता है, यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में, इस बार हमारे पटवारी में सैकड़ों की संख्या में सेलेक्ट हुए थे Quality Education से, बहुत सारे, क्योंकि ऑनलाइन थे, इतना सीधा सीधा ऑफलाइन में इतना कॉन्टैक्ट नहीं था। बहुत सारे कैंडिडेट्स अब आ रहे हैं, हमने पहले से ही सैकड़ों की हमारी लिस्ट हमारे पास है, लेकिन कुछ कैंडिडेट्स अब मुझसे मिलने आ रहे हैं, ये भी बूंदी से मिलना है, उनमें से कई हैं जिनको मैं पर्सनली नहीं जानता या फिर वो, लेकिन अब मिलने आ रहे हैं कि सर हम भी आपके पढ़े हुए हैं और यहाँ से सेलेक्ट हुए हैं। क्यों? हमने एक सिस्टम बनाया, एक प्रोसेस बनाया और बहुत ही पावरफुल प्रोसेस है, उससे अगर आप गुजर गए तो मानकर चलिए कि आप यहाँ से सक्सेस लेकर जाएंगे। एक मैंने सवाल आ, उसमें ये रखा था इस आज के सेमिनार का बिंदु कि अधिकांश अभ्यर्थी बार बार क्या गलती करते हैं, कई बार कुछ नंबरों से रह जाते हैं, थोड़े नंबरों से रह जाते हैं, क्या मिस्टेक्स करते हैं, इस बात को आप बाद में नोट कर लेना। ये चीज़ें आपको मिस्टेक नहीं करनी क्योंकि हर बार आप पीछे रह जाओगे। मैं जो प्रोसेस की बात कर रहा हूँ, सिस्टम की बात कर रहा हूँ, उस सिस्टम का एक हिस्सा है, पार्ट है टेस्ट सीरीज। आज के दौर में कंपटीशन बहुत टफ है। जब मैं सेलेक्ट हुआ 2013 में पहली बार पटवार एग्जाम में, तब से मैंने ये फॉलो करना शुरू किया और उसके पहले भी मैं ये बहुत सारी चीज़ें करता रहा। मेरी प्रैक्टिस बहुत मजबूत थी, मेरी प्रैक्टिस बहुत मजबूत थी और वहाँ से मैंने सीखा कि ये बहुत काम करता है।
आप में से बहुत सारे हैं जो पहली बार ही तैयारी कर रहे हैं, ऐसे हैं कितने हैं, एक बार वापस हाथ खड़े कीजिए जो पहली बार ही तैयारी कर रहे हैं। और ऐसे कितने हैं जिन्होंने एक एक, एक, एक दो एग्जाम दे चुके हैं पहले, एक बार वापस हाथ खड़े कीजिए। काफ़ी कैंडिडेट है। इस बात को नोट कर लेना, जो पहली बार कर रहे हैं वो भी नोट कर लेना, और जो पहले एग्जाम दे चुके हैं वो भी एक बार नोट कर लेना। इस सिस्टम का, इस प्रोसेस का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है टेस्ट प्रैक्टिस। आज कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि बिना टेस्ट प्रैक्टिस किए सिलेक्शन बहुत मुश्किल है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हो जाएगा, लेकिन बहुत मुश्किल है, इतना कंपटीशन है। बहुत सारे अधिकांश कैंडिडेट जो फेल हो जाते हैं उनमें से वो है जो कभी टेस्ट देते ही नहीं है, कभी टेस्ट देते ही नहीं है, या फिर वो इंतजार करते हैं कि एक बार कोर्स पूरा हो जाए लास्ट में टेस्ट देंगे। हमने उसका भी सिस्टम बनाया, हम टॉपिक वाइज टेस्ट लेते हैं। वो इसीलिए लेते हैं कि आप शुरुआत से ही टेस्ट प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि जब तक कोर्स पूरा नहीं होगा तब तक टेस्ट कैसे देंगे। हमने topic wise test series start कर दी। तो कई लोग लास्ट में टेस्ट देते हैं और लास्ट में फिर इतना टाइम नहीं बचता कि जब आपको कमियां पता चले उस पर आप एनालिसिस कर पाए, उस कमियों को पूरा कर सकें। या फिर कई लोग होते हैं जो बहुत कम टेस्ट देते हैं। मेरे ऐसे भी कि सर मैं कुछ नंबरों से रह गया, मैंने पूछा टेस्ट कितने दिए, कि सर मैंने चार टेस्ट दिए। मैंने कहा पहले जिसे जिसने चालीस टेस्ट दिए आपसे पहले वो डिजर्व करता है, उसको मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसने आपसे ज़्यादा मेहनत की है। अगर आप ये बहुत इंपॉर्टेंट इस बात को नोट कर लेना कि किसी भी एग्जाम में जा रहे हो, कम से कम अपना टारगेट बना लेना कि तीस चालीस टेस्ट तो मुझे देकर जाना है। अगर आप इतना भी कर लेंगे तो आप बाकी लोगों से ही गुना, कई गुना आगे निकल जाएंगे। चार नंबर पे भी कई मान के चलो चार नंबर भी आप दूसरों से ज़्यादा लेकर आओ तो चालीस हज़ार रैंक आके निकल जाओगे। ऐसा होता है, जब पंद्रह लाख फॉर्म भरे होते हैं चार नंबर से चालीस हज़ार रैंक आ जाते हैं, है ना। आप टेस्ट सीरीज के माध्यम से ही टेस्ट प्रैक्टिस करते करते आप कई नंबर दूसरों से आगे ला सकते हैं। एक, एक पॉइंट मैंने और यहाँ पर लिखा है, प्रॉपर तरीके से रिवीजन करना, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं सीधे सीधे टू द पॉइंट बातें कर रहा हूँ। एग्जाम के दौरान आपको क्या करना है, कई बार ये होता है कि हम प्रॉपर रिवीजन भी नहीं कर पाते हैं। अगर आपका रिवीजन प्रॉपर नहीं है, रिवीजन का भी एक सिस्टम है, अगर उस सिस्टम को अगर आपने फॉलो नहीं किया तो भी कुछ ना कुछ चीज़ें छूट जाएगी। मेरे साथ ऐसा हुआ था और मुझे उस बात का बड़ा दुख हुआ था पिछली बार में कि एक ऐसा सवाल आया था एग्जाम में, दस नंबर का सवाल आ गया था, वो मैंने छः महीने पहले पढ़ा था। वो वापस सवाल ऐसा था कि वापस सामने आया ही नहीं कभी। और वही सवाल, क्योंकि मैंने सोचा नहीं था, एकदम फैक्चुअल सवाल था, मेंस में इतने फैक्चुअल सवाल नहीं पूछते हैं, वो वापस सामने कभी आया ही नहीं, एकदम फैक्चुअल सवाल पूछ लिया, छः महीने पहले पढ़ा था और वो वापस सामने नहीं आया, वही सवाल दस नंबर का सवाल छप गया। बड़ा दुख हुआ कि दस नंबर का सवाल आया, मैं लिख नहीं पा रहा हूँ उसको। मुश्किल से दस में से उसमें जो दस पॉइंट लिखने से उसमें तीन पॉइंट लिख पाया। क्यों? जबकि वो पढ़ा हुआ था। क्यों नहीं आया? क्योंकि वो वापस मेरे सामने नहीं आया, प्रॉपर रिवीजन उसका नहीं हो पाया। अगर आप प्रॉपर रिवीजन का एक सिस्टम बना लें तो मान के चले आप दूसरों से कई नंबर, ये सिस्टम सारा खेल में दूसरों से आगे बढ़ने की बात इसलिए कह रहा हूँ, जो सिस्टम को फॉलो करेगा, जो अच्छे से मेहनत करेगा, और आप दूसरों से आगे निकल कर ही सेलेक्ट हो सकते हैं। आप दूसरों से कितना एक्स्ट्रा एफर्ट लगाते हैं उस पर सारा का सारा डिपेंड करता है। ठीक है, आप कितनी कीमत चुकाते हैं। आप दुकान पे जाएं, कोई भी सौ रुपये की चीज़ है, सौ रुपये की चीज़ आपको कब मिलेगी? जब आप सौ रुपये पे करेंगे। कई बार हम ऐसा क्या करते हैं, आप पचास रुपये पे करेंगे तो क्या वो सौ रुपये की चीज़ मिल जाएगी आपको?
जब सौ रुपए की चीज़ है तो सौ रुपए पे करने पड़ेंगे, जिसकी जो कीमत है। कई बार हम यही आशा करते हैं जितनी कीमत चाहिए होती है उतनी कीमत पे करते नहीं है और वो चीज़ की आशा करते हैं, नहीं मिलेगी, है ना। आपने उतनी कीमत अदा की ही नहीं है, कैसे वो चीज़ मिल जाएगी? तो वो उतनी कीमत अगर आपने अदा कर दें वो चीज़ आपको मिलने के लिए तैयार है। सिंपल सा उदाहरण है हमारे डेली लाइफ का है कि आप उतनी चीज़ों को पे, आप इतना जो कीमत है उसकी पे कर दीजिए, आपको वो चीज़ मिल जाएगी। हम आधी अधूरी कीमत अदा करते हैं और उसके बाद ये आशा करते हैं कि वो चीज़ मिल जाएगी, तो वो चीज़ आपको अदा करनी है। दूसरा, मैंने एक चीज़ और मैंने यहाँ पर लिखी है, तैयारी के दौरान कई बार ऐसा हो सकता है और आपको पता भी नहीं चले, आपका एक फ्रेंड सर्किल बनेगा और उसमें अगर गलत दोस्तों का समूह बन गया, मैंने कहा एक अच्छे दोस्त, आज फ्रेंडशिप डे है और आज काफ़ी यारी दोस्ती पे बात भी हुई है, ये तीन दोस्त आपके सामने यहाँ पर बैठे हैं, एक अच्छे दोस्त का समूह बना है। ध्यान रखना, एग्जाम में बहुत काम आने वाली चीज़ है ये। तैयारी के दौरान बहुत सारे, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया सभी यूज़ करते हैं, उस पर अगर आपको ऐसे दोस्त मिल गए जो हर बार आपको नेगेटिविटी में लेकर आएंगे, हर बार नेगेटिविटी में डालेंगे, गलत जगह भटकाएंगे, मान के चलो वो आपको पीछे खींच रहा है। इतनी समझदारी आपको दिखाना है, इतना विवेक आप में होना चाहिए कि आप सही दोस्त चुन चुके। देखो ये कॉम्बिनेशन बनेगा हर एक चीज़ का, जो मैं इतनी चीज़ें बना रहा हूँ उन सबका ये प्रोसेस यही है। मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ उसका एक अगर कॉम्बिनेशन बन जाएगा, वो डेडली कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन जब होगा कि सारी चीज़ें जैसे मैंने प्रॉपर बताई वैसे होगी ना, तो सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है, है ना। मैं, मैंने टेस्ट का बताया, आपने टेस्ट भी फॉलो किया, मैंने रिवीजन का बताया, आपने वो भी फॉलो किया, मैंने दोस्त के समूह का बनाया, वो भी आपने अच्छा बनाया, एक कॉम्बिनेशन बनेगा लास्ट में जाकर हर चीज़ का, और वो आपको सिलेक्शन दिलाएगी। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि आपके दोस्त का जो चुनाव करें वो कैसा होना चाहिए, है ना, एक सही दोस्त का ग्रुप होना चाहिए जो हमेशा आपको आगे बढ़ाए, पीछे ले जाने वाले दोस्त आपको ज़िंदगी छोड़ दीजिए। कई बार होता है कि यार ये दोस्त मुझे बहुत अच्छा लगता है, ऐसा हो सकता है, बहुत सारे उसकी चीज़ें हो सकती है, लेकिन अगर वो आपको पीछे ले जाता है तो कुछ टाइम के लिए उसको छोड़ दीजिए, वो आपके लिए घातक साबित हो सकता है। एक मैंने यहाँ पर शॉर्ट नोट्स का भी लिखा है। आ, कई कैंडिडेट इसको प्रीफर नहीं करते हैं, मतलब शॉर्ट नोट्स नहीं बनाते हैं। मैं इसकी आपको सजेस्ट करूंगा कि आप शॉर्ट नोट्स अभी से बनाना सीख लें और तैयार करना सीख लें। शॉर्ट नोट्स का मतलब है कि पूरी सौ पेज की किताब है, उसको आप पाँच पेज में दस पेज में समेट लें, लास्ट के टाइम में बहुत काम आता है। ये योग्यता आप में होनी चाहिए, ये क्वालिटी आप में होनी चाहिए कि आप शॉर्ट नोट्स बना सकें लास्ट टाइम पे। आज के टाइम क्योंकि इतना बड़ा सिलेबस पढ़ते हैं, उसमें शॉर्ट नोट्स अगर आपके पास हैं तो ये बहुत काम आने वाले हैं, इसको आप नोट कर लेना। ये सारी जो मैं बातें बता रहा हूँ, ये इसका कॉम्बिनेशन चाहिए होगा आपको सिलेक्शन के लिए। ये सारी चीज़ें एक बार आप वीडियो वापस देखना अगर भूल जाए तो, और नोट करना इसको। सिलेक्शन के लिए सारी की सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है, है ना। तो अभ्यर्थी यही गलती करते हैं, वो नोट्स नहीं बना रहे हैं, वो टेस्ट प्रॉपर तरीके से नहीं लिख रहे हैं। और दूसरा, कुछ कैंडिडेट्स के साथ आ, ऐसा भी होता है, और वो बोलते भी है, मुझसे कई कैंडिडेट मिलते हैं तो ये बोलते हैं कि सर बहुत आ, परिवार की कंडीशन या समाज में ऐसी स्थिति वो बहुत ख़राब है, है ना। तीन तरह की स्थितियाँ जो होती है, एक तो आपकी सामाजिक स्थिति कैसी है, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी है, और आपकी जनांग की स्थिति कैसी है, उस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। सामाजिक स्थिति का मतलब कि आप किस तरह के परिवार में पैदा हुए। एक कैंडिडेट वो है जिनके माँ बाप ऑलरेडी आर एस है, आई ए एस है, और एक कैंडिडेट वो है जिनके माँ बाप अनपढ़ है। दोनों में अंतर होगा क्या कुछ?
है ना। हमारे साथ ऐसा बहुत होता है। एक तो होता है कि माँ, माँ बाप ऑलरेडी खुद के टीचर हैं तो उन्होंने बच्चों को शुरू से अच्छा पढ़ाया। एक व्यक्ति की सामाजिक स्थिति है कि माँ बाप अनपढ़ है, उनको कुछ पता ही नहीं है, ये हो गई सामाजिक स्थिति। एक होती है आर्थिक स्थिति, एक बहुत गरीब घर में पैदा हुआ जिसमें बहुत बेसिक सुविधाएं भी नहीं है, और एक है जिनको सारी सुविधाएं मिल रही, दोनों में फर्क होगा, है ना। एक सरकारी स्कूल में जहां पर कोई सुविधा नहीं वहां पढ़ा, और एक बहुत अच्छे इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ा, दोनों में फर्क होता है। एक होता है डेमोग्राफिक कंडीशन, जनांकिक स्थिति कि आप किस जगह पर पैदा हुए। एक कैंडिडेट है जो जयपुर जैसे बड़े शहर में पैदा हुआ, हर तरह की उसको सुविधा है, और एक बिल्कुल बाड़मेर के धोरों में जैसे गांव में जहां कोई सुविधा ही नहीं है, उस चीज़ का भी फर्क पड़ता है, बहुत फर्क पड़ता है। इन तीनों चीज़ों का बहुत फर्क पड़ता है। उसके बावजूद भी हमने ऐसे बहुत सारे उदाहरण देखे हैं कि इतनी विपरीत परिस्थितियां होते हुए भी कई लोग अच्छी रैंक के साथ सेलेक्ट हुए। जैसे अभी सर ने बताया कि बहुत फेमस हुए थे, एक रिक्शे वाले के बेटा आईएएस बना, है ना। एक झुग्गी झोपड़ी का था, दिल्ली का एक थे, मैं उनसे काफ़ी प्रभावित था। झुग्गी झोपड़ियों में रहते हुए भी उन्होंने पढ़ाई की और वो आईएएस बने। विपरीत परिस्थितियां उनके भी थी। आप सबके, ऐसा कोई नहीं होता है कि उसके सबके अलग-अलग तरह की समस्या हो सकती है, सबके अलग-अलग तरह की परिस्थितियां हो सकती है, लड़कियों के लिए चाहे लड़कों के लिए भी, सभी के लिए भी। विपरीत परिस्थितियां सबके सामने किसी न किसी रूप में होती है, उसको अपनी कमजोरी नहीं बनाना है ना। एक मैं पढ़ रहा था, यही एक चीज़ का मैंने पढ़ा, विपरीत परिस्थितियों में कुछ लोग होते हैं जो टूट जाते हैं और कुछ लोग होते हैं जो रिकॉर्ड तोड़ देते हैं, है ना। आप किस कैटेगरी में आते हैं? कुछ लोग होते हैं जो विपरीत परिस्थिति आई उसको झेल नहीं पाए और टूट जाएंगे, और कुछ लोग होंगे जो उसी परिस्थितियों में रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। हमें रिकॉर्ड तोड़ने वाली कैटेगरी में आना है, टूटने वाली कैटेगरी में बहुत मुश्किलें आएंगी। विपरीत परिस्थितियां, बातें करना आसान होता है, उस परिस्थितियों में जीना अलग होता है, है ना। आज मैं एक सक्सेसफुल कैटेगरी में आ गया हूँ, इसका मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने वो दिन नहीं देखे हैं, हम सभी उसी परिवेश से आए हैं। जैसा अभी सर ने बताया, मैं भी कुछ गांव से आया हूँ, सरकारी स्कूलों में, सरकारी कॉलेज लास्ट तक पढ़ा और ऐसी तरह की बहुत सारी परिस्थितियों से गुजरा है, लेकिन लगातार डटे रहे। मेरे बहुत सारे साथी थे जो आठवीं क्लास में हम पढ़ते थे, बड़े इंटेलिजेंट थे, है ना। हमारा कंपटीशन होता था कि ये आगे या मैं आगे, लेकिन मैं उनको कईयों को देखता हूँ कि उन्होंने आठवीं पढ़कर छोड़ दिया, दसवीं पढ़कर छोड़ दिया, कईयों ने बारहवीं पढ़कर छोड़ दिया। अलग-अलग परिस्थितियां रही होगी, लेकिन क्या हुआ, वो परिस्थितियों के आगे टूट गए। मैं जुटा रहा, परिस्थितियां कैसी भी रही, लेकिन धीरे-धीरे सक्सेस मिलती गई और आज यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो यही बात है कि आपको परिस्थितियां जो मिलती है उसमें आप कितने देर तक डटे रहते हैं, ये तय करेगा ये चीज़ें। ठीक है, कुछ पॉइंट्स समझ में आ रही मेरी बातें? एक मैंने लिखा था कि कुछ कैंडिडेट्स होते हैं जो हर बार थोड़े-थोड़े नंबरों से रह जाते हैं, है ना, दो नंबर से रह गए या पॉइंट कुछ नंबर से रह गए, इस नंबर से रह जाते हैं। मैंने उनको एनालिसिस किया भाई ऐसा क्यों होता है। मेरी बातचीत भी होती रहती कई कैंडिडेट से। एक मैं, मेरी पोस्टिंग अभी डूंगरपुर में है, तो मैं वहाँ जा रहा था तो मुझे एक कैंडिडेट मिला था कि सर मैं कुछ नंबर से इस बार रह गया। अब रीज़न मैंने जाना तो उसने बोला कि सर टीएसपी में तो थोड़ी कट ऑफ कम जाती है, तो मैंने ये टारगेट रख के गया था। उसके दिमाग में पहले ही टारगेट क्या सेट कर लिया उसने, टीएसपी का टारगेट सेट कर लिया कि टीएसपी की कट ऑफ कम जाती है, अपने को तो इतना ही रखना है, इतना कर लेंगे तो हो जाएगा। एक चीज़ दिमाग में बैठा लेना, मैंने कहा कि अगर आपका टारगेट यहाँ पर बड़ा होगा तो छोटी चीज़ अचीव करने में मुश्किल आएगी क्या? कभी भी छोटे कट ऑफ का या छोटा टारगेट आपको नहीं रखना। अगर आपके दिमाग में टारगेट बड़ा होगा तो आपकी तैयारी का लेवल ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आपने तैयारी का जो आपने टारगेट सेट किया वही अगर छोटा है तो क्या होगा, आपकी सोच भी वहीं तक सीमित रहेगी, आपका एफर्ट्स भी वहीं तक सीमित रहेगा। इसलिए जो टारगेट सेट करना, हमेशा मैं कभी ये नहीं कहता हूँ कि आपके जो कट ऑफ है वहाँ तक, मैं हमेशा टारगेट बढ़ा ही देता हूँ। आप टॉपर के क्या मार्क्स रहते हैं उसको टारगेट लेकर चलिए, वो अचीव करना है तो टारगेट छोटे रखना। जो सिर्फ कट ऑफ का टारगेट रख रहा है, मान के चलो उसे पाँच नंबर कम ही आए और पता चला पाँच नंबर से रह गए, क्योंकि आपने टारगेट कितना सेट किया, कट ऑफ जितना है। टारगेट कौन सा सेट करना है, टॉप रैंक का ही सेलेक्ट करना। टॉप रैंक का अगर पाँच नंबर कम भी आए तो टॉप में नहीं आए तो टॉप फिफ्टी में तो आएंगे। तो टारगेट कैसा सेट होना चाहिए, टॉप रैंक वाला। यहाँ से जो आज जो चीज़ आपको लेकर जाने की, अगर मैं अभी तैयारी करूंगा तो तैयारी में कट ऑफ का टारगेट सेट नहीं करना, टारगेट कौन सा सेट करना, पहले ये देखना कि पिछली बार का टॉपर कौन रहा था और उसने कितने मार्क्स लेकर आए, मैं उसे दो नंबर पाँच नंबर ज़्यादा ही लेकर आऊँगा। इस टारगेट के साथ जैसे आप माइंड सेट बनाएंगे आपकी तैयारी का लेवल ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। अपने सामने जो टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए, उसके अनुसार आपको तैयारी करनी है। ये छोटी सी चीज़ है जो आपको पीछे रख लेती है। दूसरा, यहाँ पर कई कैंडिडेट होता है जो ऐसे भी होते हैं जो चलो एक एग्जाम दिया पास नहीं हो पाए, दूसरा एग्जाम दिया पास नहीं हो पाए। यहाँ आप बार बार गलतियाँ क्या कर रहे हैं, आप अपना एनालिसिस सही नहीं कर रहे हैं, आप अपना आकलन सही नहीं कर रहे हैं कि कहाँ आपसे कमियां रह रही है। कोई ऐसा तो नहीं जिसको नींद आ रही हो, नींद तो नहीं आ रही किसी को? ये भी एक कमियां है, है ना। हम प्रेजेंट नहीं रहते हैं। ये ये हमारा नेचर है, हमारा माइंड का नेचर है, ये हमारा माइंड का नेचर है, वो बार बार भटकेगा, बार बार भटकेगा। आपको करना क्या है, ये आप देखते हैं ना कुछ कैंडिडेट्स होते हैं वही चार घंटा पढ़ रहे हैं रोजाना, वो भी क्लास ले रहे हैं, कुछ टॉप कर रहा कुछ फेल हो जाते हैं। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि आपके माइंड का अभ्यास कितना है। कुछ कैंडिडेट यहाँ बैठे हुए भी यहाँ पर नहीं है, मेंटली कहाँ चल रहे हैं, बाहर चल रहे हैं, है ना। आपको करना क्या है, आपको बस अभ्यास, इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए होगी। प्रैक्टिस करके बार बार दिमाग को यहाँ लेकर आना है। कई बार आप खुद भी करते हैं, बाहर चला जाता है, प्रैक्टिस करके वापस यहाँ ला रहे हैं, प्रैक्टिस करके यहाँ ला रहे हैं। अगर आपने इतनी प्रैक्टिस कर ली कि आप चार घंटे क्लास में यहीं मौजूद हैं, ये ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पर पढ़ा रहे इसलिए हो रहा। जब आप बाहर जाएंगे, जब आप बाहर जाएंगे वहाँ कुछ काम कर रहे हो तो वहाँ का, वहाँ पर भी दिमाग दूसरी जगह चल रहा होगा। ऐसा होता है, ये हमारा माइंड का नेचर है, है ना। इसको अभ्यास से साधा जाता है। जैसे अभी सर योग की प्राणायाम की बात करें, उसका एक वो अहम पड़ाव है कि यहाँ से अगर आप योग प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो ये आपके माइंड को, आपके दिमाग को साध सकता है, उसको अभ्यास करके आपके कंट्रोल में ला सकता है। आपका दिमाग, आपका मस्तिष्क आपके कितने कंट्रोल में है उस पर डिपेंड करता है कि आपकी सक्सेस कितनी बड़ी होगी। अभ्यास करना पड़ेगा, इसके लिए अभ्यास की जरूरत होती है। अगर आप अभ्यास करके अपने माइंड को थोड़ा सा कंट्रोल कर लें, ये आपके कंट्रोल में आ गया, उसके बाद उससे चाहे जो वो करा सकते हैं। माइंड बहुत पावरफुल चीज़ है, ब्रह्मांड की सबसे शक्तिशाली चीज़ों में कोई जो है ना वो हमारा ह्यूमन माइंड भी है।
यहाँ पर धरती पे सबसे सबसे जो तेज मस्तिष्क वाला प्राणी कौन से, इतने सारे प्राणी रहते हैं, इतने तरह के जीव हैं, उसमें सबसे शक्तिशाली कौन है? मनुष्य है। किस वजह से हैं? हमारे हमारे पास शारीरिक शक्ति के रूप में हाथी जितनी ताकत नहीं है या शेर जितनी ताकत नहीं, लेकिन हमने उनको भी कंट्रोल किया किसके दम पर? अपने दिमाग के दम पर। हम दिमाग के दम पर चांद पे, मंगल पे सब जगह जा चुके हैं, उसके आगे भी जाने कर रहे हैं। हमारे दिमाग की क्षमता ब्रह्मांड में सबसे पावरफुल कोई चीज़ है तो वो क्या है? और वो माइंड सबके पास है, है ना। कौन कितना किसको साधता है उस पर सारी चीज़ें डिपेंड करता है। तो ये अगर आपने अभ्यास से अपने मस्तिष्क को साध लिया, साध लिया तो मान के चलो कि चीज़ें फिर आपके लिए बहुत मुश्किल नहीं रह जाएगी। कुछ एक दो पॉइंट और बात करूंगा मैं। कई बार क्या होता है कि एक कमज़ोर कड़ी होती है, एक कमज़ोर कड़ी होती है वो पीछे रख देती है। एक कमज़ोर कड़ी का मतलब है कि आपका एक सब्जेक्ट कमज़ोर है। हर बार गणित दो तीन सब्जेक्ट ही है, या तो किसी का गणित कमज़ोर होता है, या किसी की इंग्लिश कमज़ोर होती है, या फिर किसी की साइंस कमज़ोर होती है। ऐसा ही होता है। ये तीन चार सब्जेक्ट ही परेशान करते हैं। गणित की वजह से सिलेक्शन नहीं हुआ, या फिर इंग्लिश की वजह से, इंग्लिश आज तक समझ में नहीं है कि राजस्थान में बड़ी समस्या रहती है, इंग्लिश हो ही नहीं रही है, हर बार छोड़ कर आते हैं इंग्लिश वाला। ये दो तीन सब्जेक्ट हैं जो आपको हर बार पीछे रख रहे होंगे। कईयों की जीके बहुत अच्छी होगी लेकिन गणित की वजह से पीछे रह रहे हैं, या फिर इंग्लिश की वजह से पीछे रह रहे हैं, ठीक है। ये जो कमजोर कड़ी है, आपको इसका एनालिसिस करना कि आपकी कमजोर कड़ी कौन सी, उस कमजोर कड़ी पर वर्क करना है। कमजोर इसलिए है कि हमने उसको कमजोर में सर ने बताया कि हमने धारणा बना ली कि वो कमजोर है, हम बार बार डर रहे हैं, वो सब्जेक्ट हमारा कमजोर इसलिए रहे। देखो किसी के लिए गणित बहुत अच्छी होगी, है ना, मेरी गणित बहुत अच्छी थी, मैं पटवारी में जो टॉप किया था मैंने तो मेरे पचास में से उनचास मैंने सही कर लिए, ठीक है ना, गणित बहुत अच्छी थी। किसी की गणित बहुत अच्छी होती है, किसी की गणित बहुत खराब है, तो प्रॉब्लम गणित की है या हमारी है? हमारी प्रॉब्लम है। अगर गणित की प्रॉब्लम होती तो सबके लिए एक जैसी होती, लेकिन किसी के लिए वो अच्छी है, किसी के लिए खराब है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बचपन में हमें अच्छे टीचर नहीं मिले। जिसको देखो आपके अगर वो गणित का बहुत अच्छा टीचर मिल जाता बचपन में आपको, तो गणित आपकी सबसे अच्छी होती। इंग्लिश का अच्छा टीचर मिल जाता तो इंग्लिश सबसे अच्छी होती। लेकिन आपको, आप देखोगे जो सब्जेक्ट आपका कमजोर है बचपन में आपको अच्छा टीचर नहीं मिला, ये एक बड़ा रीज़न होता है। या फिर आप शुरू से उसमें आपको टीचर इंटरेस्ट पैदा ही नहीं कर पाए शुरू से। जिस टीचर ने एक अच्छे से पढ़ाया और अच्छा इंटरेस्ट पैदा कर दिया वो आपका फेवरेट सब्जेक्ट बन गया। यही सबके साथ होता है। अगर आज भी आपकी मैथ्स और इंग्लिश और साइंस कमज़ोर है तो इसका मतलब यह नहीं कि वो आगे भी कमज़ोर, इसको आज आप आज भी चेंज कर सकते हैं। आज भी मैं ये मानता हूं कि अगर आज भी आपको अच्छा टीचर मिल जाए, थोड़ा सा आप इंटरेस्ट बना लें, तो आपका वो भी सब्जेक्ट मजबूत हो सकता है। जैसे यहाँ पर गणित के लिए पदम सर बैठे हैं, मैं, मुझे इन पर इतना विश्वास है कि अगर यहाँ पर इनकी क्लास में जो कोई स्टूडेंट आता तो वो जीरो से भी, बेसिक से भी शुरू करता तो वो एडवांस लेवल तक जा सकता है, क्योंकि मैंने ऐसे कैंडिडेट्स देखे हैं इनके।
आपको अच्छे टीचर्स की जरूरत है। इन सब्जेक्ट पर आपको क्या करना है, अगर आपकी कोई कमजोर कड़ी है तो इन पर वर्क करना है, क्योंकि ये बार बार आपकी जो चेन होगी उस चेन को अगर वो कमजोर कड़ी रहेगी तो चेन क्या हो जाएगी, बार बार ब्रेक हो जाएगी। तो आप एनालिसिस कीजिए कि कौन से सब्जेक्ट की वजह से आप बार बार पीछे रह रहे हैं, उस सब्जेक्ट को आप मजबूत बनाइए, उस पर वर्क कीजिए, है ना। अभी जैसे एग्जाम के लिए बहुत टाइम है, है ना, जब एग्जाम के लिए बहुत, हम उसको शांति काल कहते हैं। एक होता है युद्ध काल, जहां पर आपको लड़ना है, वहां उस समय लास्ट टाइम पर इतना टाइम नहीं मिलता कि आप किसी कमजोर सब्जेक्ट को मजबूत करो। कमजोर सब्जेक्ट को मजबूत करने का टाइम कौन सा है, है ना। शांति काल में आप जितना पसीना बहाएंगे, युद्ध काल में उतना ही खून कम बहता है, है ना। तो इस समय पसीना बहाने की जरूरत है, उस समय आपके सवाल गलत नहीं होंगे, उस समय आपको लॉस नहीं होगा, उस समय आपको नुकसान नहीं होगा। तो ये जो कमजोर सब्जेक्ट जो आपको लगते हैं उसको अभी से मजबूत करना शुरू कीजिए। होता कुछ नहीं है, हमारे मन में डर बैठा रहता है, उस डर को निकाल कर अगर आप प्रैक्टिस करना शुरू करें, पढ़ना शुरू करें, तो आप थोड़े छः महीने बाद देखिए, मैं मानता हूं किसी भी सब्जेक्ट को मजबूत करने के लिए छः महीने बहुत होते हैं। आज आपका जो सब्जेक्ट कमज़ोर है, अगर छः महीने पहले अगर आप तैयारी शुरू करते तो आज वो सब्जेक्ट मजबूत हो गया होता। मानते हैं छः महीने बहुत होता है किसी भी सब्जेक्ट के लिए, लेकिन आज भी अगर कमज़ोर है तो आपने उस पर स्पेशल वर्क नहीं किया, इसलिए वो सब्जेक्ट अभी भी कमज़ोर है, ठीक है। तो रेगुलर आपको प्रैक्टिस करनी है। लास्ट में मैंने जो एक पॉइंट और लिखा भी, लास्ट में बस अपनी बात खत्म कर रहा हूं, उसके बाद मैं एक पॉइंट और रखूंगा अपना। लास्ट में आपको यहां से क्या क्या बातें जो लेकर जानी है, एक तो मैंने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताई, एक तो ठान कर जाना है आपको कि इस बार मुझे सिलेक्शन लेना है। जिसने अभी ठान लिया और ये धारणा बनाने की इस बार चाहे कुछ भी हो मैं सेलेक्ट होकर जाऊंगा, उसने अपनी आधी जर्नी पूरी कर ली है। तैयारी करेंगे तो तैयारी का एक लेवल ऊपर रखकर अगर आप तैयारी करेंगे तो मानकर चलेंगे आप दूसरों से उसी समय बहुत आगे निकल गए। तीसरा मैंने बताया टेस्ट प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। कोचिंग आप ज्वाइन करें नहीं करें, आपकी पहले से तैयारी है, आप खुद से पढ़ सकते हैं, आप खुद अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ज़रूरत नहीं है। अगर आप खुद से पढ़ सकते हैं, सेल्फ स्टडी मजबूत है, आपके सारे सब्जेक्ट अच्छे हैं, खुद से पढ़ने में आपको समझ में आता है आपकी, तो मुझे नहीं लगता कि आपको आपको कोचिंग की ज़रूरत है। आपको सिर्फ टेस्ट प्रैक्टिस कर लीजिए। टेस्ट प्रैक्टिस ना इतना महंगा होता है ना इतना टाइम कंज्यूमिंग होता है, खुद को पढ़ना है और मैक्सिमम आपको टेस्ट निकालना है। हर बार टेस्ट में अपनी कमियों को आंकना है कि कहाँ मैं पीछे रह रहा हूँ, उस सब्जेक्ट को वापस मजबूत करना है, वापस से टेस्ट देना है। हर टेस्ट में कुछ ना कुछ जब आप विश्लेषण करेंगे तो कुछ कमियां निकल कर आएगी कि इस टेस्ट में मैं ये सब्जेक्ट का ये टॉपिक नहीं कर पाया, उनको नोट कर लीजिए। उनको नोट करने के बाद अगली बार जब अगले हफ्ते जब वापस टेस्ट देंगे तो उसके बीच में उन सब्जेक्ट को पढ़िए, उन टॉपिक्स को पढ़िए और वापस से टेस्ट दीजिए। हर बार आपको ये टारगेट रखना है कि मुझे पाँच परसेंट दो परसेंट इंप्रूवमेंट करना है। हर टेस्ट में अगर आप दो परसेंट पाँच परसेंट भी इंप्रूवमेंट करके गए तो पचास टेस्ट देते देते आप कितना इंप्रूवमेंट कर लेंगे, है ना। अपने में हंड्रेड परसेंट इंप्रूवमेंट कर ले, जहाँ चालीस नंबर आ रहे थे अब अस्सी नंबर लेकर आ जाएंगे आप।
टेस्ट इज़ द मस्ट. बिना टेस्ट आज का कंपटीशन दौर में बिना टेस्ट प्रैक्टिस किया, और वो भी अच्छे लेवल के टेस्ट प्रैक्टिस करना है, ये Quality Education में मैं इंश्योर कर सकता हूँ आपको कि यहाँ से बेहतरीन टेस्ट आपको शायद ही बहुत मुश्किल मिले। ऐसे बहुत सारे और भी हैं हमारे साथी जो बहुत अच्छे टेस्ट बना रहे हैं, जहाँ से भी अच्छे टेस्ट मिले आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, आपको असली सफलता वही दिलाएगा। ठीक है, लास्ट में मुझे अब शेर व शायरी तो आती नहीं है, फिर भी मैंने कोशिश करी कि क्लास में बच्चों को अच्छा लगता है <laughs> तो मैं भी कोई लिख लेता हूँ, मैंने भी लिखा है, है ना। यहाँ पर देखो, आपको सिलेक्शन के लिए कोई दूसरा लोग काम नहीं करे। ये राहत इंदौरी साहब का शेर है कि ना हम सफ़र से ना हम नसी से निकलेगा, हमारे पाँव का कांटा हम ही से निकलेगा, कोई दूसरा निकालने नहीं आएगा, कोई दूसरा निकालने नहीं आएगा, वो हमें ही निकालना है, हमें ही निकालना है। हमारा सिलेक्शन लेने का किसके हाथ में है? हम आपको सिर्फ रास्ता दिखा सकते हैं। हमारा काम क्या है? हम आपको रास्ता दिखा सकते हैं। जब आपकी बैटरी डिस्चार्ज हो जाए तो हम चार्ज करके वापस दे सकते हैं, लेकिन काम किसको करना है? आपको ही करना है। मेहनत किसको करनी है? वो आपको ही करनी है। ठीक है, तो ये मेरे कुछ बिंदु थे। अब लास्ट में जिस पर्पज़ के लिए हम आए और जिस पर्पज़ के लिए आप आए, आप इसलिए जानना है कि अगर आप कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो आपको ये कोचिंग ज्वाइन क्यों करनी है। मेरी जिम्मेदारी जब मैं यहाँ पर आया तो मुझे बताना है कि भाई आपको ये कोचिंग ज्वाइन क्यों करनी चाहिए, इसके बारे में मैं बात करूंगा। इसी के लिए आए शायद जो लोग ज्वाइन करना है, हमारी विशेषता भी जानेंगे हमारी विशेषता क्या है। अगर आप यहाँ कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैं इस बारे में बात करूंगा भाई यहाँ क्यों ज्वाइन करना चाहिए। इस बात को मैं आपको इंश्योर करता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट कोचिंग में कोई चीज़ है, आपके लिए डिजिटल बोर्ड हो या नहीं हो, आपके लिए टेबल चेयर हो, पंखे हो नहीं हो, ये मायने नहीं रखता। जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है, आपके फैकल्टीज, टीचर्स कैसे हैं। अगर टीचर्स अच्छे नहीं है ना तो ये सारी चीज़ें, ये सब दिखावे की होगी, ये सारी चीज़ें केवल दिखावे की होगी, इससे सिलेक्शन नहीं होता है। ये मैं आपके लिए इंश्योर कर सकता हूँ कि यहाँ पर बाकी जो भी जगह पढ़ रहे हैं यहाँ पर बेस्ट फैकल्टीज मिलेगी आपको। हमारे यहाँ पर टीचर्स ऐसे नहीं आएंगे बस पढ़ाया उनको घंटे के पैसे मिले और चलेंगे। सारे टीचर हमने वो सेलेक्ट किए जो डेडिकेटेड है स्टूडेंट के प्रति। हमारे यहाँ पर ऐसा नहीं होगा कि आपने फीस दी और हम भूल गए भाई कौन आ रहा कौन नहीं जा रहा है। हम प्रॉपर इस बात का ध्यान रखते हैं भाई कौन स्टूडेंट किस तरह से यहाँ पर परफॉर्म कर रहा है। हम टेक्निकल चीज़ों पर भी वर्क कर रहे हैं, इस तरह का भी एक सिस्टम बना रहे हैं जहाँ पर मैं स्टूडेंट को ट्रैक कर सकता हूँ कि किसकी परफॉर्मेंस कैसी चलेगी। आजकल क्योंकि टेक्नोलॉजी का ज़माना, टेक्नोलॉजी में बहुत सारी चीज़ें संभव हो सकती है। हम रेगुलर टेस्ट प्रैक्टिस यहाँ पर कराएंगे। हमारी जो सबसे मेन स्ट्रेंथ है वो क्या है, वो टेस्ट सीरीज ही है। हम बड़े स्तर पर अजमेर में यहाँ पर टेस्ट सीरीज शुरू करने वाले हैं, कोचिंग ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए भी, और जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए भी स्पेशल हम टेस्ट सीरीज शुरू करने वाले हैं। बड़े स्तर पर हम टेस्ट सीरीज यहाँ पर प्लान कर रहे हैं। टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम आपको बहुत अलग-अलग लेवल पर टेस्ट कराने हैं, टेस्ट सीरीज आपके लिए करने वाले हैं। जब आप क्लास ज्वाइन करोगे तो एक तो सेल्फ असेसमेंट टेस्ट चलेगा। वो कैसे चलेगा? वो क्लास के स्टूडेंट के लिए, जैसे आपकी एक हफ्ते क्लास चली, अगले हफ्ते हर दिन एक सब्जेक्ट का आपका टेस्ट होगा। इससे क्या होगा, इससे आप हर टाइम स्टडी मोड में रहेंगे। हर दिन आपको कोई ना कोई सब्जेक्ट पढ़ना है यहाँ पर, है ना। वो 20 मिनट 10 मिनट का टेस्ट होगा और 50 मिनट 45 मिनट उस पर वापस उस पर डिस्कशन होगा। ये हर दिन हर एक सब्जेक्ट का यहाँ पर टेस्ट होता रहेगा। ठीक है, शुरू कर ज्वाइन करने के बाद एक दो हफ्ते बाद हम इस तरह के सिस्टम को शुरुआत करेंगे। इसके अलावा एक वीकली टेस्ट रहेगा आपको।
वीकली टेस्ट, आपने जो सब्जेक्ट पढ़ लिया उसके वीक में आपने क्या पढ़ा वो वीकली टेस्ट। और इसके अलावा हम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों अलग अलग टेस्ट शुरू करने वाले हैं। जो ज्वाइन कर रहा है उनके लिए वो दोनों फ्री रहेंगे। तो ऑनलाइन टेस्ट अलग रहेगा, ऑफलाइन टेस्ट भी अलग रहेगा, आप ये दोनों ही टेस्ट दे सकते हैं। मैं फिर कह रहा हूँ, जितनी ज़्यादा आप टेस्ट प्रैक्टिस करेंगे उतनी तैयारी आपकी मजबूत होगी। हर टेस्ट आपको थोड़ा ना थोड़ा मजबूत बनाता है। तो हम अलग अलग लेवल पे ये सारे के सारे टेस्ट आपके लिए चलाने वाले हैं। एक डाउट सॉल्विंग सेशन भी रहेगा। कई कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो क्लास में सवाल नहीं पूछ पाते, हम बहुत एनकरेज करते हैं सवाल पूछने के लिए, क्योंकि जितना आप पूछोगे उतना सीखोगे। उसके अलावा भी हम कोशिश करेंगे भी डाउट सॉल्विंग सेशन भी रखें ताकि आपके सारे जो भी डाउट्स हैं वो दूर हो जाएँ। और इसके अलावा फीस के बारे में मैं बता देता हूँ। फीस चाहे आर एस हो चाहे अदर हो, अभी हमने कोशिश की है कि बाकी अदर से हम शुरुआत कर रहे हैं तो बाकी अदर कोचिंग से हम फीस कम रखें, थोड़ी हमने कम रखी है। इसके अलावा स्पेशल कैटेगरीज के लिए हमने फीस में डिस्काउंट भी दिया। यहाँ पर आप देख रहे हैं, और मुझे हर बार लगता है और मुझे थोड़ा सा इस बात का अफसोस भी होता है और दुख भी होता है कि जब हम कहीं पर भी कोचिंग में जाते हैं तो 80% बॉयज़ होते हैं और गर्ल्स या तो 20% या 10%। यहाँ पर भी आपको फ़र्क दिख रहा है क्या? हमारे सोसाइटी में, हमारे समाज में 50% फीमेल्स हैं, महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, लेकिन आपको जहां पर इस तरह की बात आती है वहां पर 50% लड़कियां दिखती है क्या? नहीं दिख रही है। क्यों? इसका रीज़न क्या है? हमारी सोसाइटी, हमारा समाज अभी भी इतना परिपक्व नहीं हुआ है कि उनको बराबरी का दर्जा दे रहे हैं। लड़कों को ज़्यादा अहमियत अभी भी मिल रही है, लड़कियों को अभी भी इतनी अहमियत नहीं मिल रही। होना चाहिए ना उनको भी। जब 50% की संख्या समाज में है तो यहाँ पर बराबर क्यों नहीं है? ठीक है, ये मैं आज से नहीं देख रहा हूँ, ये मैं बहुत टाइम से मैं हमेशा इस चीज़ को फील करता हूँ कि एक अगर हमें बेहतर समाज बनाना है, एक बेहतर राष्ट्र बनाना है, तो उतना ही ज़रूरी है लड़कियों का पढ़ना, उनके एजुकेशन, उनका सिस्टम में शामिल होना भी उतना ही ज़रूरी है जितना लड़कों का है, है ना। इस बात को मैंने थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए हमने गर्ल्स के लिए स्पेशल डिस्काउंट दिया है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा उनके घर वाले, उनके परिवार वाले भी ज़्यादा प्रेरित हो कि उनको ज़्यादा भेजें। हमने गर्ल्स के लिए 20% डिस्काउंट दिया और जो अदर कैटेगरीज में आते हैं, जैसे चाहे वो दिव्यांग हो, चाहे विडो कैटेगरी से हो, अनाथ परिवार से भी कोई हो, चाहे शहीद आश्रित परिवार से, उनके लिए तो हमने सीधा 50% फीस वैसे ही कम रखी है। और इनके अलावा भी हमने इनको सीधा 50% डिस्काउंट दे दिया। बहुत ज़्यादा संख्या नहीं होती। देखो, हमें, मैं चाहता अदर के कोचिंग की तरह मैं भी पूरी फीस रखता, लोग अच्छे पढ़ाते हैं वहाँ पर फीस देंगे आपको, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से, अगर जहाँ अच्छा पढ़ा रहे हैं उनको पढ़ना है तो वो फीस देंगे। लेकिन हमने फिर भी उनको और ज़्यादा प्रेरित करने के लिए हमने उनको 50% डिस्काउंट दिया है। हो सकता है कि यहाँ बैठे लोगों में वो कैटेगरी में नहीं आते, लेकिन आपकी जिम्मेदारी बनती है कि उनको आपको बताना है, यहाँ पर लाना है, ठीक है। उनके हमने सीधा यहाँ पर डिस्काउंट किया। इसके अलावा ये चीज़ के लिए मैं इंश्योर कर सकता हूँ, अभी हमने शुरुआत की है, 2-3 साल हुए ऑनलाइन में थे, ऑनलाइन में हमारा रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन रहा है। मैं यह इंश्योर कर सकता हूं कि हाँ, हम यहाँ पर सबसे बेहतरीन रिजल्ट देंगे। बाकी ये चीज़ें तो आप देख ही रहे हो, नॉर्मली बहुत कम होता है। अजमेर में तो शायद आपके लिए बहुत मुश्किल है कि कोई डिजिटल पैनल पर आपको पढ़ा रहे हो ना। डिजिटल पैनल पर एक नॉर्मल बोर्ड से और डिजिटल पैनल पर पढ़ाना बहुत आसान होता है और बहुत बेहतर तरीके से आपको यहाँ पर ज्योग्राफी पूरी की पूरी मैप पर आपको गूगल अर्थ से पढ़ाई जा सकती है। आपको चीज़ें एक तो बोलकर बताना, एक पूरा विजुअल बताना, उसमें बहुत फ़र्क आ जाता है।
है ना। इसका एक रीज़न ये भी है कि जब हमने कैमरा लगाया तो उसकी सारी क्लासेस रिकॉर्ड भी हो रही है, और उसका फ़ायदा क्या होगा कि आप, हम आपको इस ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन कोर्स सबको फ्री दे रहे हैं। यहाँ पर किसी दिन आप क्लास में मान लो कि नहीं आ पाए तो भी वो, अगर आपके ये सिस्टम नहीं होता तो क्या होता, क्लास छूट जाती। लेकिन अब ये सिस्टम होने से फ़ायदा क्या होगा, वो क्लास आपकी छूटेगी नहीं। मान लो कि क्लास में आपको कोई समझ में नहीं आया तो भी क्या कर सकते हैं, वापस जाकर आप उस क्लास को देख सकते हैं। एक बार कोर्स पूरा हो गया, जब तक एग्जाम नहीं रहा होगा तब तक आपके लिए कोर्स पड़ा रहेगा ऑनलाइन में भी, आप कोर्स को वापस से रिवाइज कर सकते हो। ये फैसिलिटी मेरे ख्याल से बहुत कम कोचिंग जो ऑफलाइन में है वो कम प्रोवाइड करवा रही है, हम यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहे हैं, ठीक है। और इसका एक फ़ायदा और बता देता हूँ, बहुत सारे कैंडिडेट्स, हो सकता है कि घर में तीन चार भाई बहन हो, ठीक है, उनमें से एक ही पढ़ने आ रहा हो, हम आपको ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं, आप उनको क्या पढ़ा सकते हैं, ऑनलाइन आपको यहाँ पर फ्री तो दे रहे हैं, यानी कि एक फीस में दो से तीन चार लोग भी पढ़ सकते हैं। ये फैसिलिटी हम आपको दे रहे हैं, फीस एक बार ही ले रहे हैं कि आप तीन चार लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो हमारी तरफ से ये चीज़ें आपको दी जा रही है, आपको यहाँ पर डिसीजन लेना है, आपको कोचिंग ज्वाइन क्यों करनी चाहिए, मैंने इसके बारे में बताया कि Quality Education दूसरों से अलग कैसे है। बाकी आप आइए, हमारी जो सबसे, जो हमारी टैगलाइन है, education with motivation, that is quality education. मुझे, मैं इस बात को बहुत इंपॉर्टेंस देता हूँ कि इस जर्नी में ऐसे बहुत उतार चढ़ाव आएंगे, उसके लिए चार्ज होना, आपका मोटिवेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और वो हमारे हर टीचर्स के साथ जुड़ा है। ये आपको लगातार मिलता रहेगा, है ना। मैं भी कोशिश करूंगा कि लगातार हर संडे को एक ऐसी इस विषय पर बात करें जो आपके विषय है, है ना। मैं तो इस बात को भी मानता हूं कि यहाँ स्टूडेंट को स्ट्रेस में बैठा है, कोई भी यहाँ पर अलग अलग तरह के स्ट्रेस है, स्ट्रेस में बैठा है, वो भी आपकी तैयारी को प्रभावित करता है। हम इस पर भी सेशन लेंगे कि स्ट्रेस को हम कैसे दूर कर सकते हैं, है ना। इस बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं, वो मैंने बताया ना, ये छोटी छोटी चीज़ों पर हम वर्क करेंगे और इस पर आपने वर्क किया तो एक डेडली कॉम्बिनेशन बनेगा और वो कॉम्बिनेशन आपको सफलता दिलाएगा। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम अलग अलग करने वाले हैं। आ, बस मुझे इतनी ही बात रखनी थी। आपके कोई सवाल हो तो आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, उसके बाद हम इसको ख़त्म करेंगे। तो आपके कोई सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। कल से हम बैच भी शुरू कर रहे हैं। बैच में हम तीन दिन की हमने फ्री डेमो क्लास रखी है। वैसे तो डेमो की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम यूट्यूब पे भी आप वहाँ पर डेमो देख सकते हैं। इसके बावजूद भी हमने ऑफलाइन की भी तीन दिन की फ्री डेमो क्लास रखी है। आप तीन दिन बिल्कुल फ्री आ सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन टीचर किस तरीके से पढ़ा रहा है आपको, ठीक है। उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं। तो तीन दिन सभी के लिए फ्री हैं, आप भी आएँ और आपके कोई और साथी भी आना चाहते हैं, उनका भी मन है तो उनको भी आप साथ ला सकते हैं। आपके कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं, उसके बाद हम वाइंड अप करेंगे। किसी के भी एनी कोई कोई क्वेश्चन आपके? कल से हम इसको शुरुआत कर रहे हैं। कल से फिलहाल हम नौ बजे से शुरुआत करेंगे, ठीक है। नौ से अभी चार घंटे की हम क्लास रखेंगे, तो नौ से ये शुरू होगी, नौ से एक बजे तक क्लास रखेंगे, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को अलग अलग तरह की समस्या आ सकती है, लेकिन हम हर स्टूडेंट्स के हिसाब से चल नहीं पाएंगे, है ना। किसी को शाम का टाइम सूटेबल होगा, किसी को जल्दी का टाइम सूटेबल होगा, किसी को बारह बजे बाद का सूटेबल नहीं होगा, लेकिन सभी स्टूडेंट्स के कुछ ना कुछ समस्याएं। तो हमने अपना एक सिस्टम बनाया है। अभी हम नौ बजे का, बाद में थोड़ा इसको एडजस्ट करके थोड़ा जल्दी भी लाया जा सकता है, आठ बजे से भी किया जा सकता है। अभी हमारा प्लान नौ बजे का है, तो नौ से एक बजे का टाइम रहेगा।
कोई और सवाल? हाँ, अभी लाइब्रेरी हमने हमारी तरफ से विकसित नहीं की है, भविष्य में इस पर विचार कर सकते हैं, लेकिन अभी सिर्फ आपको कोचिंग के लिए कोचिंग की व्यवस्था हमारे पास है, लाइब्रेरी की व्यवस्था भी नहीं है। हाँ देखो, एक तो होगा क्लास नोट्स, जो क्लास में टीचर आपको यहाँ पर सारी चीज़ें लिखवाएंगे, वो आपको ऑनलाइन मिलेगा, उसकी पीडीएफ भी मिलेगी, डाउनलोड का सिस्टम नहीं होगा, लेकिन आपको लिखना है, ऐसा नहीं कि आप वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा वहीं से देख लेंगे, लिखना ज़्यादा ज़रूरी है, उससे आप ज़्यादा सीख पाएंगे। पीडीएफ मिल जाएगी लेकिन आपको लिखना भी है। इसके अलावा प्रिंटेड नोट्स भी मिलेंगे, हर सब्जेक्ट के आपको प्रिंटेड नोट्स में मिलेंगे। देखो टीचर क्या है कि टीचर बहुत जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होता है उसी पर फोकस करता है और उसको पढ़ाता है, क्योंकि सिलेबस तो अच्छा है, लेकिन नोट्स में कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा भी हम आपको देंगे, वो अगर आप एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं तो वो नोट्स में आपको मिल जाएगी। तो प्रिंटेड नोट्स में मिलेंगे, क्लास नोट्स में मिलेंगे। कोई और हो गया? वाइंड अप करें हम इसको। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी यहाँ पर आए। अभी स्टूडेंट्स के लिए टेस्ट सीरीज के लिए चलो एक आ, एक ये अरविंद जी हैं, ग्यारहवीं रैंक के साथ, ऑल राजस्थान ग्यारहवीं रैंक के साथ सेलेक्ट हुए हैं। और ख़त्म होने के बाद आप थोड़ी देर यहाँ बैठना, हमने कुछ नाश्ते की व्यवस्था भी की है, हमने आपसे पचास पचास रुपये भी लिए थे, है ना। वो पचास रुपये की व्यवस्था इसलिए रखी ताकि हमारी व्यवस्था नहीं बिगड़े। अगर हम फ्री रख देते तो ऑल राजस्थान से कॉल आता, सर हम भी सेमिनार में, हम भी सेमिनार में, हमें पता चला हमने हज़ार की व्यवस्था करी और आए थे दो सौ। तो हमने इसलिए थोड़ा सा ये व्यवस्था रखी थी, और हमने ये पचास रुपये कमाने के लिए नहीं थे, इसलिए हमने उसके लिए नाश्ते की जितने था उसने नाश्ते की व्यवस्था भी हमने की है। हालांकि हिसाब मत लगाना कि ये तो पंद्रह रुपये की थी और बीस रुपये का है ना। आप आए, हमें बहुत अच्छा लगा, और आप जो सीख कर जा रहे हैं वो उसकी कीमत आंकी नहीं जा सकती है। यहाँ से जो, जो आप चीज़ लेकर जा रहे हैं उसकी कीमत है ना पचास रुपये पाँच सौ रुपये उसमें आंकी नहीं जा सकती है। ठीक है, तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, इतने धैर्य से आपने इतना सुना। और अब अरविंद जी कुछ बताना चाह रहे हैं आपको।
नमस्कार सबको। अ, सबसे पहले तो मैं Quality Education की पूरी टीम को और, अ, Narendra Sir को धन्यवाद देना चाहता हूँ। मैं बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ के टेस्ट सीरीज में क्या क्वालिटी, क्यों Quality Education ही चूज़ करें आप लोग। मैं जब यहाँ के टेस्ट देता था ना तो मेरे 300 में से दो सौ, दो सौ दस मार्क्स आते थे, लेकिन जब मैंने वो फाइनल में, अ, दिया ना तो मेरे 261 मार्क्स आए। तो आप इस चीज़ से कंपैरिजन कर सकते हैं कि <clears throat> यहाँ की जो टेस्ट सीरीज है ना, मैंने, अ, बहुत टेस्ट दिए हैं, बहुत, अ, मॉडल पेपर सोल्व किए हैं, लेकिन जो यहाँ की टेस्ट सीरीज का जो लेवल है ना, लेवल है ना, वो एक अलग ही लेवल है, मतलब एक, एक स्टेप आगे मिलेगा आपको। बस इतना ही कहना चाहूँगा। Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद, ये बिल्कुल सही बात है। हाँ, आप कुछ बोलना चाहते हैं यहाँ के? आ जाइए। चलो एक इनके लिए भी एक बार तालियां बजा दीजिए।
अपना परिचय दे दीजिए एक बार और उसके बाद।
मेरा नाम धर्मपाल है और अभी मैं लेक्चरर, हिस्ट्री लेक्चरर हूँ। और मुझे आज पता चला था कि यहाँ अजमेर में Quality Education के नाम से कोई इंस्टीट्यूट ओपन हुआ है, तो मुझे भी खुशी हुई कि मैं लगातार दस साल से यहाँ जुड़ा हुआ हूँ, बारह साल हो गए दो हज़ार दस से। वैसे मैं नीमका थाना सीकर से हूँ। तो सर के बारे में आज पहली बार नाम सुना था, तो मैंने तुरंत यूट्यूब पे सुबह एक बच्चा आ रहा था कि मैं वहाँ जाऊँगा सेमिनार में, मैं कौन से सर हैं, तो सर का नाम बताया, मैंने सर्च किया, एक वीडियो सुना था, तो मैंने सोचा कि यार अपन चलेंगे और सुन के तो आएंगे, क्यों आज संडे है, छुट्टी है, आराम से पीछे बैठेंगे, पचास रुपये जो भी होगा अपन देंगे। सुबह मैं आया, यहाँ पर जो प्रोसीजर था, हो सकता था मैं बताता कि चार पांच बच्चे लेके आऊँगा, मैं लेक्चरर हूँ तो मेरे को बिठा देते। फिर मैंने कहा सर क्या प्रोसीजर है, कि सर पचास रुपये लगी। मैंने पचास रुपये की रसीद कटाई जो मेरे पास है, और आराम से बहुत इत्मीनान के साथ में ये जो समय तीन घंटे का मुझे ज़िंदगी में जो फ़ायदा मिला है, हालांकि मैंने पूरी तपस्या मेरे जीवन में की है, पर इसका भी बहुत बड़ा योगदान है। मैं सभी से यही आग्रह करूंगा, निवेदन है, विनती है कि आप इस बहुत संघर्ष के दौर से गुजरो तो धैर्य रखना और इतना पेशेंस रखना कि आप अपने, चाहे कोई भी हो अपने सामने, उसको भी सुनने का प्रयास करना, ईगो कभी भी मत बरतो आप। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, मुझे पता भी नहीं था कि यहाँ पर लेक्चरर भी बैठे हैं। <laughs> और ये स्पेशली देखो कितनी बड़ी बात है, इन्होंने मुझे यूट्यूब पर सुना और ये यहाँ सिर्फ इनको कोई नौकरी लगने के लिए नहीं आए, ऑलरेडी गैजेटेड ऑफिसर है, फर्स्ट ग्रेड लेक्चरर है तो गैजेटेड हैं ऑलरेडी। ये सिर्फ किस लिए आए हैं यहाँ पर? ये क्या है, ये देखो सीखने की ललक, सुनने की ललक जो है ना, ये इस लेवल का जब आपके अंदर ललक आ जाएगी ना तो समझो फिर सक्सेस दूर नहीं है। ये सीखने की ललक इनमें हमेशा से थी, उनको लगा कि आज संडे है, फ्री है, तो यूट्यूब पे देखा, अच्छा लगा, कुछ नया सीख कर आएंगे, है ना। तो ये सीखने वाली जो ललक है ना, जब आपके भीतर भी आ जाएगी ना, तब उसके बाद सक्सेस ज़्यादा दूर नहीं है। हमें लगता है चीज़ें मुश्किल है, चीज़ें मुश्किल नहीं है। मैंने कहा एक प्रोसेस है, एक सिस्टम है, उसको फॉलो करना है, उसको फॉलो कर लिया तो सक्सेस मिल जाएगी। और बहुत बहुत धन्यवाद। कल से अपनी क्लास है, नौ बजे से पहली क्लास है, आप तीन दिन का फ्री डेमो है, बिल्कुल खुलकर यहाँ पर आप आए, बैठे, सवाल पूछे, सब कुछ अपने सारे दोस्तों को भी लेकर आए। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.
एक धर्माराम जी इतनी दूर से आए, उनके लिए मैं एक शेर कहना चाहूँगा, आप लोगों के लिए भी है वो सबके लिए, कि मंजिल मिल ही जाएगी यूं भटकते भटकते ही सही, मंजिल मिल ही जाएगी यूं भटकते भटकते ही सही, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। Thank you.